नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल JOB ALERT में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, MONTHLY CURRENT AFFAIRS के अंदर अपन आज लेके आए आपके लिए APRIL 2020, जो अप्रैल का महीना, उसमें जो पूरे महीने का CURRENT AFFAIRS का अध्ययन अपन यहाँ पे करने वाले हैं। और ये जो CURRENT AFFAIRS है वो सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों, पूरे अप्रैल महीने का CURRENT AFFAIRS का अध्ययन अपन यहाँ पे करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का अपना ये सेशन। दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जाकर इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। सबसे पहले है दोस्तों समरी, कौन-कौन से टॉपिक के अंदर अपन अध्ययन करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, राज्य, बैठक एवं सम्मेलन, नियुक्तियाँ, बैंकिंग से संबंधित CURRENT AFFAIRS होंगे अपने, समझौते जो व्यापार है उनसे संबंधित CURRENT AFFAIRS अपने शामिल की है, विज्ञान और तकनीक, खेल, पुरस्कार, निधन, रक्षा, रैंक और रिपोर्ट, महत्वपूर्ण जो दिवस होते हैं अपने, पुस्तकें एवं लेखक और विविध। तो इन टॉपिक्स के अंदर अपन दोस्तों यहाँ पर अध्ययन करने वाले हैं। अप्रैल महीने के पूरे मंथ के CURRENT AFFAIRS का अध्ययन अपन यहाँ पे करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के देरी करते हुए आज का अपना ये सेशन शुरू करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बे, बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि आपको प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो सबसे पहले देखेंगे दोस्तों अपन अंतर्राष्ट्रीय CURRENT AFFAIRS, अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल जो CURRENT AFFAIRS है उनका अपन यहाँ पे अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले अपना दोस्तों नाटो प्रमुख ने विशेषज्ञों के एक समूह की नियुक्ति की हाल ही में घोषणा की थी। नाटो प्रमुख जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने 31 मार्च 2020 को विशेषज्ञों के एक समूह की नियुक्ति की घोषणा की। इस समूह की नियुक्ति नाटो के राजनीतिक आयामों और संगठन को मजबूत बनाने के लिए एक प्रक्रिया के तहत की गई है। तो दोस्तों अपन अब बात करेंगे नाटो की, क्योंकि एग्जाम में क्या होता है दोस्तों, जो CURRENT AFFAIRS होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी बहुत बार पूछे जाते हैं। तो अपन बात करेंगे नाटो की। नाटो क्या है? नाटो एक उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। यह एक सैन्य गठबंधन है। इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को की गई थी। 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नाटो की स्थापना की गई थी। इसका जो मुख्यालय स्थित है वो बेल्जियम के ब्रुसेल्स में क्या इसका मुख्यालय स्थित है और इसके महासचिव है वर्तमान में वह जेंस स्टोल्टेनबर्ग। जेंस स्टोल्टेनबर्ग इसके महासचिव है और 30 देश इसके सदस्य देश है। 30वां जो सदस्य देश बना था वो मेसिडोनिया बना था 6 फरवरी 2019 को। तो मेसिडोनिया 6 फरवरी 2019 को नाटो का सदस्य बना था, 30वां देश के रूप में उसने सदस्यता ली थी।
इसके बाद में दोस्तों वर्ल्ड बैंक ने भारत को कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए एक बिलियन देने की पेशकश की है। तो वर्ल्ड बैंक ने भारत को, भारत सरकार को कोविड नाइन्टीन आपातकाल से निपटने और स्वास्थ्य प्रणाली को दुरुस्त करने की परियोजनाओं के लिए एक बिलियन डॉलर रुपए देने की घोषणा की थी। तो अब बात करेंगे विश्व बैंक की। तो विश्व बैंक के अध्यक्ष वर्तमान में डेविड रॉबर्ट मालपास और इसका मुख्यालय जो है विश्व बैंक का वो वाशिंगटन डीसी में स्थित है और प्रबंध निर्देशक और मुख्य वित्तीय अधिकारी है अंशुला कांत। अंशुला कांत विश्व बैंक के प्रबंध निर्देशक और मुख्य वित्तीय अधिकारी है। नेक्स्ट है दोस्तों यूएसएआईडी ने भारत को कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए 2.9 मिलियन डॉलर की वित्तीय सहायता देने की घोषणा की थी। अमेरिका ने US agency for international development के माध्यम से भारत को 2.9 मिलियन डॉलर की सहायता देने की घोषणा की है। तो दोस्तों ये जो US agency for international development है ये अमेरिका की एजेंसी है, इसके थ्रू अमेरिका ने भारत को 2.9 मिलियन डॉलर की राशि की सहायता की है कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए। तो यूएसएआईडी की बात करें तो US agency for international development, US agency for international development इसका मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के वाशिंगटन डीसी शहर में इसका मुख्यालय स्थित है और 3 नवंबर 1961 को इसकी स्थापना की गई थी। 3 नवंबर 1961 को इसकी स्थापना की गई थी और इसके प्रशासक है वर्तमान में मार्क ग्रीन। मार्क ग्रीन वर्तमान में इसके प्रशासक है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन बनता है दोस्तों, सार्क ने सदस्य देशों को कोविड नाइन्टीन परियोजनाओं के लिए आवंटित किए 5 मिलियन डॉलर। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन जो सार्क है इसकी विकास कोष डेवलपमेंट फंड ने अपने सदस्य देशों को कोविड नाइन्टीन संबंधी परियोजनाओं के लिए 5 मिलियन डॉलर आवंटित की है। तो राशि ध्यान में रखनी है दोस्तों, सार्क देशों के लिए है 5 मिलियन डॉलर। तो बात करेंगे दोस्तों अपन सार्क की। तो सार्क क्या है? South Asian association for regional cooperation, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन है और इसका जो मुख्यालय है वह नेपाल के काठमांडू में इसका मुख्यालय स्थित है और इसके महासचिव है वो है एसाला रुवान वेराकुन। एसाला रुवान वेराकुन इसके महासचिव है और सदस्य देश दोस्तों कौन कौन से सार्क के, तो आपको ध्यान रखना दोस्तों 8 देश है वो सार्क में सदस्य देश है, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। तो ये जो 8 देश है वो सार्क के सदस्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन को आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह में शामिल किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की प्रबंध निर्देशक क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ने भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन सहित कई अन्य प्रमुख व्यक्तियों को अपने नए बाहरी सलाहकार के रूप में शामिल हाल ही में किया है।
आईएमएफ ने राजन तथा अन्य अर्थशास्त्रियों को बाहरी सलाहकार समूह में शामिल कोरोना वायरस महामारी के कारण उत्पन्न संकट को, को लेकर उठाए जाने वाले कदमों समेत दुनिया भर में हो रहे बदलाव तथा नीतिगत मुद्दों पर अपनी राय प्रमुख को देने के लिए किया है। आईएमएफ की बात करें तो दोस्तों इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसका मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के वाशिंगटन डीसी शहर में स्थित है और इसकी स्थापना 27 दिसंबर 1945 में की गई थी। 27 दिसंबर 1945 में इसकी स्थापना की गई और इसके प्रबंध निर्देशक कौन है वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की? क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। क्रिस्टिना क्रिस्टालिना जॉर्जीवा प्रबंध निर्देशक है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना, लेबनान ने औषधीय उपयोग के लिए भांग की खेती को हाल ही में वैध किया। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि वह कौन सा देश है जिसने भांग की खेती को मंजूरी दी है, तो वह है लेबनान। तो लेबनान की संसद ने चिकित्सा और औद्योगिक उपयोग के लिए भांग की खेती को वैध करने का कानून पास किया। पहले वह कानूनी अपराध था भांग की खेती करना। तो लेबनान की बात करें तो लेबनान के प्रधानमंत्री वर्तमान में हसन दीप और लेबनान की राजधानी है बेरूत और मुद्रा वहाँ पे जो प्रचलन में आती है वह है लेबनानी पाउंड। लेबनानी पाउंड वहाँ की मुद्रा है। नेक्स्ट अपना टीसीएस बैंक्स द्वारा बैंकस द्वारा संचालित सॉरी संचालित किया जाएगा इजराइल का पहला डिजिटल बैंक। ये क्या है दोस्तों, भारत के आईटी क्षेत्र की दिग्गज company Tata consultancy services TCS Israel, जो टीसीएस है वो इजराइल का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंक लॉन्च करने जा रही है। इस डिजिटल बैंक का नाम अभी तय नहीं किया गया है। इसे 2021 में लॉन्च करने की योजना है। यह digital banking operations platform TCS banks global banking platform द्वारा संचालित इसको किया जाएगा। तो ध्यान रखना दोस्तों, इजराइल में पहला डिजिटल बैंक खोलने जा रहा है वो है टीसीएस। इजराइल की बात करें तो इजराइल की राजधानी है यरूशलेम और मुद्रा वहाँ पे इजरायली न्यू सेकेल मुद्रा प्रचलन में है और प्रधानमंत्री है वर्तमान में वहाँ पे बेंजामिन नेतन्याहू। बेंजामिन नेतन्याहू इजराइल के प्रधानमंत्री है। फेसबुक ने बांग्लादेश में third party fact check system शुरू किया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक जो का जिस जो जो आप सभी जानते हो कि फेसबुक क्या है, बहुत लोकप्रिय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। तो फेसबुक ने बांग्लादेश में third party fact checking system शुरू करने की घोषणा की है। फेसबुक ने बांग्लादेश में third party fact checking system के लिए भारतीय फैक्ट चेकिंग वेबसाइट बूम के साथ इन्होंने साझेदारी की है। तो ध्यान रखना दोस्तों, बांग्लादेश में third party fact check system शुरू किया जा रहा है फेसबुक के द्वारा और फेसबुक ने इसमें भारतीय फैक्ट चेकिंग वेबसाइट बूम के साथ समझौता किया है। यह फैक्ट चेकिंग सिस्टम तस्वीरों और वीडियो सहित स्टोरी की समीक्षा और रेटिंग करके देश में फैलने वाली फर्जी खबरों, जो फेक न्यूज़ होती है, उनको रोकने पर ये काम करेंगे।
बात करें फेसबुक की तो फेसबुक की स्थापना दोस्तों 4 फरवरी 2004 ईस्वी में की गई थी। 4 फरवरी 2004 में फेसबुक की स्थापना की गई। काफ़ी बार एग्जाम में यह पूछा पूछा भी गया है कि फेसबुक की स्थापना कब की गई थी, तो 4 फरवरी 2004 को फेसबुक की स्थापना की गई। और इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी है Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg Facebook के मुख्य कार्यकारी अधिकारी है और इसका जो मुख्यालय है वो अमेरिका के कैलिफोर्निया में इसका मुख्यालय स्थित है। वही बात करें दोस्तों अपन बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश में वर्तमान में प्रधानमंत्री है शेख हसीना जी। और बांग्लादेश की राजधानी दोस्तों आपको पता होगी, बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और मुद्रा वहाँ पे जो प्रचलन में वो है टका। और बांग्लादेश में वर्तमान में भारत की जो उच्चायुक्त है वो है रीवा गांगुली दास। बांग्लादेश में भारत के उच्चायुक्त कौन है? रीवा गांगुली दास। नेक्स्ट है अपना सैन्य उपग्रह नूर। नूर जो सैन्य उपग्रह है, ईरान ने अपने पहले सैन्य उपग्रह नूर को सफलतापूर्वक ऑर्बिट में स्थापित कर दिया है। नूर उपग्रह अपनी कक्षा में पहुंच चुका है और पृथ्वी की सतह से लगभग 425 किलोमीटर ऊपर यह परिक्रमा कर रहा है। तो दोस्तों ईरान ने अपना, ईरान का यह पहला सैन्य उपग्रह है नूर जो ऑर्बिट में स्थापित हो चुका है। इस उपग्रह को ईरान के सशस्त्र बलों की शाखा इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स द्वारा लॉन्च किया गया। नूर उपग्रह को तीन चरण के ठोस तरल ईंधन के संयोजन द्वारा संचालित रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया था। तो बात करें दोस्तों अपन ईरान की, तो ईरान की राजधानी है तेहरान और ईरान में जो मुद्रा प्रचलन में वो है रियाल। और ईरान के राष्ट्रपति है हसन रूहानी। हसन रूहानी ईरान के, सॉरी, ईरान के राष्ट्रपति है। सऊदी अरब में अब नाबालिगों को नहीं मिलेगी सजाए मौत। नए आदेश में कहा गया कि कोई भी व्यक्ति जिससे अपराध के लिए मौत की सज़ा मिली है और वह नाबालिग है तो उसे फांसी की सज़ा नहीं दी जाएगी। सऊदी अरब सरकार ने यह फैसला लिया है कि वापस जो नाबालिग है, यदि उम्र आपकी 18 साल से कम है तो उसको फांसी की सज़ा नहीं दी जाएगी। सऊदी अरब की बात करें तो सऊदी अरब की राजधानी है वह है रियाद और मुद्रा वहाँ पे सऊदी रियाल वहाँ पे मुद्रा प्रचलन में है और वहाँ के राजा है सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद। राजा कौन है सऊदी अरब के? सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद वहाँ के राजा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना access to COVID nineteen tools accelerator पहल। जी ट्वेंटी समूह ने सऊदी अरब की अध्यक्षता में एक नई पहल access to COVID nineteen tools accelerator हाल ही में लॉन्च किया है। यह नई पहल कार्रवाई के लिए तालमेल को बेहतर बनाने सहित सामूहिक भागीदारी के लिए अंतर्निर्भरता समस्या को सुलझाने के लिए सबको एकजुट करने और सबको एकजुट करने और नए कोविड नाइन्टीन उपचार एवं वैक्सीन तैयार करने के लिए निवेश का मार्गदर्शन करने के लिए एक वैश्विक मंच के रूप में कार्य करेगी। साथ ही इसका जो उद्देश्य है वह सभी सदस्यों को सभी संसाधनों की न्याय संगत पहुंच प्रदान करना है।
इसके बाद में आता है दोस्तों अपना राष्ट्रीय से संबंधित CURRENT AFFAIRS. जो भी राष्ट्रीय से संबंधित अपने CURRENT AFFAIRS होंगे उसका अध्ययन अपन यहाँ पे करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जो वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। ये बिल्कुल फ्री होता है, इसका कोई चार्ज आपसे नहीं लिया जाता है। दोस्तों इस आप इसमें पहला क्वेश्चन अपन ने रखा है राष्ट्रीय न्यूज़ में कि स्ट्रैंडेड इन इंडिया पोर्टल। पर्यटन मंत्रालय ने देश के विभिन्न हिस्सों में फंसे विदेशी पर्यटकों की मदद के लिए stranded in India portal launch किया है। इस पर स्ट्रैंडेड इंडिया डॉट कॉम के जरिए पहुंचा जा सकता है। तो ये एक वेबसाइट बनाई गई, एक पोर्टल बनाया गया ताकि विदेशी पर्यटकों को मदद मिल सके, इसकी सहायता से वो हेल्प ले सके। नेक्स्ट है अपना परिवहन मंत्रालय ने परिवहन संबंधित दस्तावेज की वैधता बढ़ाने की एडवाइजरी जारी की है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए एक एडवाइजरी जारी की है, जिसके अंतर्गत 1 फरवरी 2020 से समाप्त होने वाले सभी दस्तावेजों की वैधता को बढ़ा दिया गया है। इन सभी दस्तावेजों की वैधता 30 जून 2020 तक बढ़ा दी गई है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना India fights corona. India fights corona सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन के बारे में नवीनतम जानकारी साझा करने के लिए ट्विटर हैंडल लॉन्च किया है। यह समर्पित Twitter handle novel corona virus से संबंधित ताज़ा समाचार और अपडेट डेटा साझा करने के लिए इसको शुरू किया गया। तो ध्यान रखना दोस्तों, इंडिया फाइट्स कोरोना सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने इसको जारी किया है। विदेश व्यापार नीति, दोस्तों इसका आपको ध्यान ये रखना है कि जो भारत सरकार की जो विदेश व्यापार नीति है, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, ये, ये इस भारत सरकार ने विदेश व्यापार नीति को एक साल यानी 31 मार्च 2021 तक के लिए इसका विस्तार देने का फैसला किया है। मौजूदा विदेश व्यापार नीति 1 अप्रैल 2015 से 5 साल के लिए लागू की गई थी, जो 31 मार्च 2020 को ख़त्म होने वाली थी ये, लेकिन इसको बढ़ाकर अब 31 मार्च 2021 तक के लिए इसको बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट है अपना राष्ट्रीय निगरानी डेस्क बोर्ड। प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग द्वारा कोविड नाइन्टीन से जुड़ी शिकायतों पर निगरानी रखने के लिए राष्ट्रीय निगरानी डेस्क बोर्ड का शुभारंभ किया गया है। एक्सरसाइज एनसीसी योगदान, राष्ट्रीय कैडेट कॉर्प्स एनसीसी ने एक्सरसाइज, एक्सरसाइज एनसीसी योगदान के तहत कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए चलाए जा रहे देशव्यापी अभियान में मदद की पेशकश की, पेशकश की है। इसके तहत अस्थायी रोजगार की व्यवस्था के तहत केवल 18 वर्ष से अधिक आयु के वरिष्ठ मंडल कैडेट ही इसके अंदर कार्यरत होंगे। एनसीसी की बात करें दोस्तों तो राष्ट्रीय कैडेट कॉर्प्स, इसके महानिदेशक है लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चोपड़ा। एनसीसी के महानिदेशक कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चोपड़ा। और इसका जो एनसीसी का आदर्श वाक्य होता है दोस्तों वो है unity and discipline. Unity and discipline आदर्श वाक्य होता है एनसीसी का। और एनसीसी का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और इसकी स्थापना 16 अप्रैल 1948 में की गई थी। एनसीसी की स्थापना कब की गई दोस्तों? 16 अप्रैल 1948 में इसकी स्थापना की गई। नेक्स्ट है अपना आरोग्य सेतु ऐप। आरोग्य सेतु ऐप दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए बहुत ऐप भी फायदेमंद है और ये एग्जाम में क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आरोग्य सेतु भारत सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन को ट्रैकिंग करने के लिए लॉन्च की गई एक आधिकारिक ऐप है। आरोग्य सेतु ऐप को स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के सहयोग से इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन द्वारा इसको विकसित किया गया। तो कोरोना वायरस की ट्रैकिंग के लिए इसको भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। इसके बाद में दोस्तों कवच। कवच क्या है? भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए एक प्रतिक्रिया के रूप में कवच की स्थापना को मंजूरी दी। कवच से तात्पर्य centre for augmenting war with COVID nineteen health crisis अर्थात कोविड नाइन्टीन स्वास्थ्य संकट से युद्ध परिवर्धन के लिए केंद्र से है। कवच केंद्र का लक्ष्य संभावित स्टार्टअप्स को समयबद्ध सहायता उपलब्ध कराने का होगा, जो अगले छः महीने की अवधि के दौरान बा-, बाजार में प्रयोजन योग्य है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना राष्ट्रपति और सांसदों के वेतन में तीस परसेंट की कटौती को मंजूरी दी गई है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने संसद सदस्य को एक अप्रैल 2020 से मिलने वाले भत्तों और पेंशन में एक वर्ष के लिए एक वर्ष के लिए तीस परसेंट की कटौती करने वाले संसद सदस्य वेतन भत्ते और पेंशन अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में संशोधन के अध्यादेश को मंजूरी दे दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी मंत्रिपरिषद सहित संसद के सभी सदस्य जो सांसद है के वेतन में नोवल कोरोना वायरस के प्रभाव के कारण तीस परसेंट की कटौती की जाएगी। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और सभी राज्य के जो राज्यपाल है उन्होंने स्वेच्छा से कोरोना वायरस महामारी और अर्थव्यवस्था में अपेक्षित गिरावट के मद्देनजर तीस प्रतिशत वेतन कटौती का फैसला हाल ही में लिया है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों प्राणवायु पोर्टेबल वेंटिलेटर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। प्राणवायु पोर्टेबल वेंटिलेटर आईआईटी रुड़की ने एआईआईएमएस ऋषिकेश के सहयोग से प्राणवायु नामक एक कम लागत वाला पोर्टेबल वेंटिलेटर विकसित किया। तो किसने विकसित किया दोस्तों? आईआईटी रुड़की ने। आईआईटी रुड़की और आईआईएमएस ऋषिकेश ने आपस में मदद करके प्राणवायु पोर्टेबल वेंटिलेटर विकसित किया, जो कम लागत वाला है, जिसे केवल पच्चीस हज़ार रुपये में बनाया जा सकता है। वेंटिलेटर सांस में दिक्कत में वाइड डिग्री के लिए उपयोगी होगा और यह सभी आयु वर्ग के रोगियों, विशेष रूप से बुजुर्गों के लिए इसको प्रयोग किया जा सकता है। करुणा पहल, इसके बाद में दोस्तों करुणा पहल सिविल सेवा अधिकारियों के एसोसिएशन ने कोरोना वायरस से लड़ने में सरकार के प्रयासों में सहयोग करने और उन्हें पूरा करने के लिए करुणा पहल शुरू की है। इस पहल में भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस, भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस और भारतीय विदेश सेवा आईएफएस और भारतीय राजस्व सेवा आईआरएस और अन्य राज्य सेवाओं में लगे अधिकारी इसके अंदर शामिल है।
नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं अपन लाइफ लाइन उड़ान पहल। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने कोविड 19 से निपटने में सहयोग देने के लिए लाइफ लाइन उड़ान नामक पहल शुरू की है। नागरिक उड्डयन मंत्रालय की लाइफ लाइन उड़ान पहल के तहत दूरदराज एवं पहाड़ी क्षेत्रों समेत देश के विभिन्न हिस्सों में चिकित्सा सामग्री की ढुलाई के लिए अब तक 132 मालवाहक उड़ानों का परिचालन किया गया है। Watson assistant for citizens, Watson assistant for citizens IBM ने कोविड 19 से संबंधित सवालों का जवाब फ्री में देने के लिए artificial intelligence platform Watson assistant for citizens launch किया है। वाटसन असिस्टेंट फॉर सिटीजन्स वर्तमान में उपलब्ध बाहरी स्रोतों के डेटा का इस्तेमाल कर जानकारी प्रदान करेगा। इन स्रोतों में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और अन्य सरकारी स्रोत, देश की नागरिक कल्याण योजनाएं जैसे विश्व संसाधन और विश्व स्वास्थ्य संगठन और अमेरिकी रोग नियंत्रण केंद्र इसके अंदर शामिल है। M H R D एक्टी COVID M H R D A I C T E COVID nineteen student helpline portal, ये क्या है दोस्तों? ए आई सी टी ई क्या है? अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने विद्यार्थियों की सहायता के लिए M H R D A I C T E COVID nineteen student helpline portal launch किया है। इसके बाद मैं दोस्तों अपना online hackathon hack the crisis India, hack the crisis India ये ऑनलाइन हैकथॉन है। कोविड नाइन्टीन महामारी का समाधान खोजने के लिए online hackathon hack the crisis India launch किया गया। हैकथॉन को एक वैश्विक पहल के तहत इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी संचार और मानव संसाधन विकास मंत्रालय संजय विकास मंत्री संजय धोत्रे द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। हैकथॉन का आयोजन भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के सहयोग से हैक एक कॉज इंडिया और फीकी लेडीज ऑर्गेनाइजेशन पुणे द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों अपना स्वास्थ्य के सिपाही। क्या है दोस्तों ये? प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र। प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र के स्वास्थ्य के सिपाही नाम से लोकप्रिय फार्मासिस्ट कोविड नाइन्टीन के कारण लगे देशव्यापी लॉकडाउन के दौरान मरीजों एवं बुजुर्गों के दरवाजों तक अनिवार्य सेवाएं तथा दवाएं पहुंचाने में लगे हुए हैं, इसलिए उनको स्वास्थ्य का सिपाही बताया गया है। स्वास्थ्य के सिपाही भारत सरकार की प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना के तहत रोगियों के दरवाजे तक जरूरी दवाएं उपलब्ध करा रहे हैं। नेक्स्ट है अपना चैलेंज समाधान। चैलेंज समाधान क्या है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय के इनोवेशन सेल एवं अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए एक मेगा ऑनलाइन चैलेंज समाधान की शुरुआत हाल ही में की है। इस चैलेंज में भाग लेने वाले छात्र छात्राएं ऐसे उपायों की खोज और विकसित करेंगे ताकि सरकारी एजेंसियों, स्वास्थ्य सेवाओं, अस्पतालों एवं अन्य सेवाओं को कोरोना वायरस महामारी और ऐसी अन्य आपदाओं के त्वरित समाधान उपलब्ध करवाया जा सके।
एमएचआरडी ने डिजी लॉकर को राष्ट्रीय शैक्षणिक डिपॉजिटरी घोषित किया है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने डिजी लॉकर को एकमात्र राष्ट्रीय शैक्षणिक डिपॉजिटरी घोषित करने की घोषणा की है। साथ ही मंत्रालय ने विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी को डिजी लॉकर के तहत स्थायी योजना के रूप में एनएडी को लागू करने का निर्देश भी दिया है। डिजी लॉकर क्लाउड आधारित डिजी लॉकर क्लाउड आधारित एक प्रमुख सुरक्षित प्लेटफॉर्म है जो उपयोगकर्ताओं को आधार कार्ड, जन्म प्रमाण पत्र, मतदाता पहचान पत्र, पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, संपत्ति दस्तावेज जैसे महत्वपूर्ण दस्तावेजों, इलेक्ट्रॉनिक संस्करणों को संग्रहित करने की अनुमति देता है। इसके बाद में दोस्तों अपना e learning platform I G O T I G O T Bharat सरकार ने सभी फ्रंट लाइन कार्यकर्ताओं के लिए कोविड 19 से लड़ने के लिए एक e learning platform I G O T launch किया, जो उन्हें महामारी से निपटने में प्रशिक्षण एवं अपडेटों से लैस करेगा। इस प्लेटफॉर्म को H T T P S dot I G O T dot G O V dot in पर एक्सेस किया जा सकता है। तो ये लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, इस, इसके ज़रिए आप उस पर पहुँच सकते हो। नेक्स्ट है अपना भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए के पैकेज की शुरुआत में घोषणा की थी। तो केंद्र सरकार ने भारत कोविड नाइन्टीन आपातकालीन प्रतिक्रिया और स्वास्थ्य प्रणाली तत्परता पैकेज के तहत पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए की महत्वपूर्ण राशि देने का ऐलान किया था। तो इसके अंदर क्या किया गया दोस्तों, मिशन मोड के तहत इस स्वीकृत धनराशि का उपयोग तत्काल कोविड नाइन्टीन आपातकालीन प्रतिक्रिया के लिए सात हज़ार सात सौ चौहत्तर करोड़ रुपए और बाकी मध्यम अवधि एक से चार साल में सहयोग के लिए दिया जाएगा। इन कदमों और पहलों को स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत लागू किया जाएगा। एडीबी जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है ने भारत को कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए दो पॉइंट दो बिलियन डॉलर की सहायता देने का वादा किया है। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी ने भारत को कोविड नाइन्टीन महामारी के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए दो पॉइंट दो बिलियन डॉलर, जो कि लगभग सोलह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए होते हैं, का सहायता पैकेज देने की घोषणा की है। तो बात करते हैं दोस्तों एशियन डेवलपमेंट बैंक की। एडीबी एशियाई डेवलपमेंट बैंक या एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसके अध्यक्ष है वर्तमान में मात्सुगु अस्कावा। मात्सुगु अस्कावा वर्तमान में इसके अध्यक्ष है और इसका गठन उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में किया गया था। उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में इसका गठन किया गया था और इसका जो मुख्यालय है वो फिलीपींस के शहर मनीला में इसका मुख्यालय स्थित है। फिलीपींस के शहर मनीला में इसका मुख्यालय स्थित है। और ये ध्यान रखना दोस्तों आपको कि अड़सठ देश है जो एशियन डेवलपमेंट बैंक के सदस्य है। तो अड़सठ देश इसके सदस्य है। उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में इसका स्थापना की गई और वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष है उनका नाम है मात्सुगु अस्कावा। नेक्स्ट है दोस्तों अपना वेब पोर्टल है युक्ति। युक्ति क्या है? Young India combating Covid with knowledge, technology and innovation. Young India combating Covid with knowledge, technology and innovation. मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने नई दिल्ली में वेब पोर्टल युक्ति लॉन्च किया है। इस वेब पोर्टल और डैशबोर्ड पर मानव संसाधन विकास मंत्रालय के प्रयासों और पहलों की निगरानी की जा सकेगी।
केवीआईसी ने तैयार किए double layered khadi mask. Khadi और ग्रामोद्योग आयोग केवीआईसी ने कोविड 19 को फैलने से रोकने के लिए एक डबल लेयर खादी मास्क तैयार किए है। ये मास्क आसानी से दोबारा इस्तेमाल किए जा सकते हैं, धोए जा सकते हैं और बायोडिग्रेडेबल भी है क्योंकि वे हाथ से बने हैं। हाथ से बुने हुए खादी कपड़े से ये बने होते हैं। नेक्स्ट है अपना दोस्तों सैनिटाइजर टनल स्थापित करने वाला रेलवे का पहला स्टेशन बना है अहमदाबाद। तो गुजरात के कालूपुर का Ahmedabad railway station sanitising tunnel walk through mass sanitising tunnel स्थापित करने वाला भारतीय रेलवे का पहला स्टेशन बन गया। तो ध्यान रखना है, Ahmedabad railway station sanitiser tunnel स्थापित करने वाला रेलवे का पहला स्टेशन बना है। नेक्स्ट है अपना दोस्तों ऋषिकेश कैंप्स में स्थापित की गई भारत की पहली दूरस्थ स्वास्थ्य निगरानी प्रणाली। ऋषिकेश के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान ए आई I am S ने B H E L BHEL Bharat heavy electric electronics limited Bharat heavy electronics limited के साथ मिलकर भारत का पहला दूरस्थ हेल्थ मॉनिटरिंग सिस्टम स्थापित किया है। उत्तराखंड राज्य में कोविड नाइन्टीन रोगियों की निगरानी के लिए इस प्रणाली का इस्तेमाल किया जाना है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना देखो अपना देश वेबिनार श्रृंखला देखो अपना देश। पर्यटन मंत्रालय द्वारा देखो अपना देश नामक एक वेबिनार श्रृंखला का शुभारंभ किया गया है। यह अनूठी श्रृंखला पर्यटन मंत्रालय द्वारा अतुल्य अतुल्य भारत के कई स्थलों की संस्कृति और विरासत के बारे में गहरी और विस्तृत जानकारी प्रदान करने के लिए शुरू की गई है। Free to air free to air क्या है दोस्तों? राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान national institute of national institute of open schooling N I O S देश में राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के दौरान माध्यमिक और वरिष्ठ माध्यमिक स्तर के छात्रों के हो रहे शैक्षणिक नुकसान की भरपाई को पूरा करने के लिए फ्री टू एयर डीटीएच चैनलों पर लाइव काउंसलिंग सेशन का प्रसारण करने जा रहा है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना सहयोग। सहयोग क्या है? भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने एक एकीकृत भूस्थानिक प्लेटफॉर्म बनाया है जिसे सहयोग नाम दिया गया है। इस एकीकृत भूस्थानिक मंच का उद्देश्य क्या है दोस्तों? कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान निर्णय लेने में मदद करना और रिकवरी चरण में सामाजिक आर्थिक प्रभाव को संभालने के लिए क्षेत्र विशिष्ट रणनीतियों का सहयोग करना है। खरीफ फसलें 2020 पर राष्ट्रीय सम्मेलन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से खरीफ फसलें 2020 पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। तो ये ध्यान रखना दोस्तों कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खरीफ फसल 2020 पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। सम्मेलन का जो मुख्य उद्देश्य था वो था कि लॉकडाउन की स्थिति को ध्यान में रखते हुए खरीफ की खेती की तैयारियों के बारे में राज्यों के परामर्श से विभिन्न मुद्दों पर चर्चा करना और जरूरी कदम उठाना।
नेक्स्ट है दोस्तों अपना यूके स्थित भारतीय उच्चायोग ने वर्चुअल गोलमेज कोविड 19 बैठक का आयोजन किया है। ब्रिटेन स्थित भारतीय उच्चायोग ने Covid 19 issues, challenges and way forward चुनौतियों पर आगे का रास्ता तैयार करना के विषय पर एक वर्चुअल गोलमेज कोविड 19 बैठक आयोजित की है। यह सम्मेलन भारतीय वाणिज्यिक और उद्योग महासंघ फिक्की के साथ साझेदारी में आयोजित किया गया था, जिसमें ब्रिटेन सरकार द्वारा शुरू किए गए विभिन्न प्रोत्साहन कदमों की व्यापक समझ प्रदान करने के लिए इसका उपयोग किया गया है। नेक्स्ट है अपना Kisan Rath mobile application. Kisan Rath mobile application क्या है दोस्तों? कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने मोबाइल एप्लीकेशन किसान रथ लॉन्च की है। यह ऐप लॉकडाउन के दौरान किसान को राहत देने के मकसद से खाद्य पदार्थों और जल्द खराब होने वाली वस्तुओं के परिवहन की सुविधा के लिए इसको लॉन्च किया गया है। कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने के लिए सरकार ने लॉन्च किया है एक ऑनलाइन पोर्टल। तो क्या है दोस्तों, देखते हैं। ये भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने और रखने करने के लिए, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है यहाँ पे, करने के लिए मानव संसाधनों की जानकारी युक्त एक डैशबोर्ड लॉन्च किया है। यह डैशबोर्ड जो वेबसाइट है वह है Covid warriors dot G O V dot in. Covid warriors dot G O V dot in पर एक ऑनलाइन पोर्टल के रूप में इसको बनाया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना बॉम्बे, मेघालय और उड़ीसा उच्च न्यायालयों में होगी नए मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति। तो भारत के मुख्य न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े के नेतृत्व वाले सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने बॉम्बे, उड़ीसा और मेघालय उच्च न्यायालयों में नए मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की सिफारिश की है। नियुक्ति किए जाने वाले न्यायाधीशों का नाम यहाँ पे इस स्लाइड में दोस्तों दिया हुआ है। बॉम्बे उच्च न्यायालय उच्च बॉम्बे उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश होंगे दीप करण दत्त और मेघालय उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश होंगे विश्वनाथ सोमदर और उड़ीसा उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश होंगे मोहम्मद रफ़ीक। तो बात करें करते हैं दोस्तों अपन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की। भारत का जो सबसे बड़ा कोर्ट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना 28 जनवरी 1950 में की गई थी। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना की गई थी। लेकिन थोड़ा सा ध्यान आपको दोस्तों ये रखना है कि जब आज़ादी से पहले क्या हुआ था कि 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस को फेड, फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस को, तो उसी को फिर सुप्रीम कोर्ट बनाया गया। तो ये सुप लेकिन अपन मानेंगे कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 28 जनवरी 1950 में की गई। पहले क्या था, पहले फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया चलता था, उसकी स्थापना 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस में की गई थी। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जो आदर्श वाक्य है वह है यतो धर्मस्ततो जय, यतो धर्मस्ततो जय इसका आदर्श वाक्य है। और इसके वर्तमान में जो मुख्य न्यायाधीश है वो सैंतालीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश है और उनका नाम है जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े। जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े सैंतालीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश है।
कोविड नाइन्टीन सेवा platform, Covid nine sorry Covid India सेवा प्लेटफॉर्म, कोविड इंडिया सेवा प्लेटफॉर्म केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोरोना वायरस से संबंधित लोगों के सवालों का जवाब देने के लिए एक बातचीत प्लेटफॉर्म कोविड इंडिया सेवा शुरू किया है। इस पहल का मुख्य उद्देश्य वास्तविक समय में पारदर्शी ई गवर्नेंस डिलीवरी को सक्षम बनाना और नागरिकों के प्रश्नों का उत्तर देना है। राष्ट्रीय कार्यक्रम विद्यादान 2.0 केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा ई लर्निंग राष्ट्रीय कार्यक्रम विद्यादान 2.0 लॉन्च किया गया। ई लर्निंग सामग्री में योगदान के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम विद्यादान 2.0 शुरू किया गया है, क्योंकि कोविड 19 महामारी से उत्पन्न स्थिति में छात्रों के लिए ई लर्निंग सामग्री की भूमिका काफ़ी अहम हो गई है। इसके बाद में दोस्तों अपने पास में भारत फड़े ऑनलाइन अभियान, भारत फड़े ऑनलाइन अभियान शुरू किया गया है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने भारत फड़े ऑनलाइन शीर्षक से एक अभियान शुरू किया है। यह अभियान क्राउड सोर्सिंग ऑफ आइडियाज़ के जरिए देश के ऑनलाइन शिक्षा पारिस्थितिक तंत्र में सुधार के लिए इसको शुरू किया गया है। नेक्स्ट है अपना Sanyam mobile app. Pune Pune municipal corporation ने संयम नामक एक नई मोबाइल एप्लीकेशन विकसित की है। यह एप्लीकेशन होम क्वारंटाइन किए नागरिकों को प्रभावी ढंग से ट्रैक करने और उन्हें घर में रखने को सुनिश्चित करने के लिए विकसित की गई है। पुणे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने स्मार्ट सिटीज़ मिशन के तहत संयम मोबाइल एप्लीकेशन को विकसित किया है। वास करो ऐप, वास करो ऐप है दोस्तों इंद्रप्रस्थ सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान आई आई I T Delhi ने वास्करो नामक एक नई मोबाइल एप्लीकेशन विकसित की है। इंद्रप्रस्थ सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान ने इसको विकसित किया गया। इस ऐप को Indraprastha institute of information technology I I I T Delhi के प्रोफेसर पोनुरंगम कुमार गुरु और डॉक्टर तवप्रीतेश सेठी द्वारा पाँच छात्रों के साथ मिलकर इसको विकसित किया गया है। नेक्स्ट है अपना लॉकडाउन लर्नर सीरीज। संयुक्त राष्ट्र मादक पदार्थ एवं अपराध कार्यालय United Nations Office on Drugs and Crimes ने अपनी प्रमुख पहल एजुकेशन फॉर जस्टिस के अंतर्गत भारत में लॉकडाउन लर्नर्स सीरीज का शुभारंभ किया है। लॉकडाउन लर्नर्स सीरीज भारत में शिक्षकों और छात्रों के साथ ऑनलाइन संवादों के लिए इसको शुरू किया गया है। Covid nineteen test kit Feluda. Feluda क्या दोस्तों? कोविड नाइन्टीन की टेस्ट किट है। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R और institute of genomics and integrative biology biology ने मिलकर कम लागत में कोविड नाइन्टीन टेस्ट करने वाली फेलुदा किट विकसित की है। यह टेस्टिंग किट दो वैज्ञानिकों डॉक्टर सोविक मेती और डॉक्टर देवज्योति चक्रवर्ती द्वारा इसको विकसित किया गया है। इस टेस्टिंग किट से प्राइवेट लैब में R T P C R test के किट के लिए खर्च होने वाले चार हज़ार पाँच सौ रुपये की तुलना में मात्र पाँच सौ रुपये के खर्च में खर्च होने की उम्मीद है।
नेक्स्ट अपना एनटीपीसी ने लेह और नई दिल्ली में हाइड्रोजन कार और बस लाने के लिए एक परियोजना का शुभारंभ किया है। भारत के सबसे बड़े बिजली उत्पादक national thermal power corporation NTPC limited ने लेह और दिल्ली में 10 हाइड्रोजन हाइड्रोजन सेल एफसी आधारित इलेक्ट्रॉनिक बसें और कार की बराबर संख्या प्रदान करने के लिए global expression of interest EOL की घोषणा हाल ही में की है। एनटीपीसी की बात करें, national thermal power corporation limited, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और इसके अध्यक्ष और एमडी है गुरदीप सिंह जी और 7 नवंबर उन्नीस में इसकी स्थापना की गई थी। एनटीपीसी की स्थापना कब की गई थी? 7 नवंबर उन्नीस में। कोविड नाइन्टीन डैशबोर्ड प्रकृति प्रकृति क्या है दोस्तों? Prediction and assessment of corona infections and transmission in India. Prediction and assessment of corona infections and transmission in India. IIT Delhi की टीम ने वेब आधारित कोविड नाइन्टीन डैशबोर्ड प्रकृति को नाम दिया है, इसको एक प्रकृति नाम दिया गया, तो आईआईटी दिल्ली की टीम ने इसको विकसित किया है। अब दोस्तों कुछ अब यहाँ पे अपन देखते हैं जो अपने करंट अफेयर अभी तक पढ़ा है उससे रिलेटेड कुछ ध्यान रखने वाली बातें हैं जो अपन को ध्यान रखनी है दोस्तों। तो पहली बात ये ध्यान रखनी है कि केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री है। वही पर्यटन राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभाव किसके पास, स्वतंत्र प्रभार किसके पास है? प्रहलाद सिंह पटेल के पास है। और केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन है दोस्तों? हर्षवर्धन जी केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री है। वही बात करते हैं दोस्तों अपन केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री की, तो नितिन जयराम गडकरी, नितिन जयराम गडकरी केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री है। और केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री की बात करें दोस्तों तो प्रकाश जावड़ेकर केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री है। वही केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री की बात करें तो पीयूष गोयल केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री है। इसके बाद में दोस्तों राज्यों से संबंधित करंट अफेयर, तो राज्यों से संबंधित जो स्टेट से संबंधित करंट अफेयर है उनका अध्ययन अपन यहाँ पे करेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही दोस्तों ये जो वीडियो अपना इसके अंदर अप्रैल महीने का पूरे महीने का करंट अफेयर अपन ने शामिल किया है। तो वीडियो दोस्तों थोड़ा सा बड़ा है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, पूरे महीने के करंट अफेयर को इसके अंदर कवर करने की पूरी कोशिश की गई है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं राज्यों से संबंधित करंट अफेयर। तो सबसे पहले है corona watch mobile app. Corona watch mobile app दोस्तों कर्नाटक सरकार का यह ऐप है, यह आपको ध्यान रखना है, कोरोना वॉच ऐप कर्नाटक सरकार। तो कोरोना वॉच नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की गई। इस मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च करने का जो उद्देश्य है वो संक्रमित व्यक्तियों की मूवमेंट को ट्रैक करना और कोरोना वायरस के फैलने से पहले ही सावधानी बरतना है।
नेक्स्ट है दोस्तों अब थे मित्रा ऐप। अब थे मित्रा ऐप यह भी कर्नाटक सरकार का ऐप है। तो कर्नाटक सरकार ने यह ऐप लॉन्च किया और एक टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर भी लॉन्च किया वन फोर फोर वन ज़ीरो। यह सुविधा कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई लड़ने में राज्य के लोगों को सशक्त बनाने के लिए शुरू की गई है। कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री वर्तमान में बी एस येदियुरप्पा और राज्यपाल है के वजुभाई वाला। वजुभाई वाला कर्नाटक के राज्यपाल है और राजधानी कर्नाटक की वो है Bengaluru. Active case finding campaign. Active case finding campaign Himachal Pradesh सरकार ने राज्य में संक्रमित लोगों का पता लगाने के लिए एक्टिव केस फाइंडिंग कैंपेन शुरू किया है। यह अभियान राज्य के नागरिकों को उनके दस्तावेज पर कोविड नाइन्टीन के लक्षणों के बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए आरंभ किया गया। तो ध्यान रखना है, active case finding campaign Himachal Pradesh सरकार ने शुरू किया है। नेक्स्ट है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये ई संजीवनी ओपीडी। हिमाचल प्रदेश सरकार ने इसको लॉन्च किया है। क्या है ये ई संजीवनी ओपीडी? हिमाचल प्रदेश सरकार ने बीमार लोगों को घर पर ही निःशुल्क ऑनलाइन चिकित्सा परामर्श उपलब्ध कराने के लिए ई संजीवनी ओपीडी की शुरुआत की है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री है जयराम ठाकुर जी और राज्यपाल है बंडारू दत्तात्रेय जी। बंडारू दत्तात्रेय जी राज्यपाल है हिमाचल प्रदेश के। और राजधानी की बात करें तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला, जो कि बहुत खूबसूरत शहर है। और हिमाचल दिवस की बात करें दोस्तों तो 15 अप्रैल को हिमाचल दिवस मनाया जाता है। 15 अप्रैल को हिमाचल दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 15 अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हिमाचल का गठन किया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों अपना मोदी किचन। मोदी किचन पहल क्या है? तमिलनाडु से रिलेटेड है दोस्तों। तो सबसे पहले ये तो अपन को ध्यान रखना ही है कि कहाँ का ये ऐप है या जो अभियान है या जो योजना है वो कहाँ से रिलेटेड है। तो तमिलनाडु से संबंधित है ये। तो तमिलनाडु के कोवई को कोयम्बटूर में मोदी किचन की स्थापना की गई। इस रसोई में प्रतिदिन 500 लोगों को भोजन परोसने की क्षमता है। मोदी किचन का उद्देश्य 10 किलोमीटर के दायरे में खाना पहुंचाना और इसे शहर के मुख्य शॉपिंग इलाकों में स्थापित किया गया है। तो बात करेंगे अपन तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई और राज्यपाल है बनवारी लाल जी पुरोहित और मुख्यमंत्री है तमिलनाडु के के पलानीस्वामी जी। के पलानीस्वामी जी तमिलनाडु के मुख्यमंत्री है। नेक्स्ट है अपना आंध्रा सरकार पेंशन सुविधा नागरिक, आंध्रा सरकार जो है वो पेंशन सुविधा नागरिकों के घर तक पहुंचाना शुरू किया है। तो दोस्तों आपको ध्यान ये रखना है कि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि वह कौन सा स्टेट है, वह कौन सी सरकार है जिसने हाल ही में पेंशन, जो पेंशन मिलने वाले नागरिक है उनको पेंशन उनके घरों तक पहुंचाने की सुविधा प्रोवाइड करवाई है, तो वह है दोस्तों आंध्र प्रदेश।
नेक्स्ट है अपना जगन्ना विद्या दीवेना योजना। जगन्ना विद्या दीवेना योजना आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने राज्य में जगन्ना विद्या दीवेना योजना का शुभारंभ किया है। इस योजना के तहत आगामी शैक्षणिक सत्र 2020-21 में शुल्क प्रतिपूर्ति रीइंबर्समेंट महाविद्यालयों के खातों के बजाय विद्यार्थियों के अभिभावकों के खातों में ये राशि डाली जाएगी। नेक्स्ट अपना portable multifeed oxygen manifold Andhra Pradesh के विशाखापट्टनम नौसेना डॉकयार्ड ने portable multifeed oxygen manifold MOM विकसित किया है। इस ऑक्सीजन मैनिफोल्ड को एक समय में एक साथ कई रोगियों को ऑक्सीजन की आपूर्ति करने के लिए इसको डिजाइन किया गया है, जो कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण पैदा हुए हालात में मददगार साबित हो सकता है। पूर्वी नौसेना कमान के नौसेना कर्मियों ने एक सिलेंडर में लगे छह तरफा रेडियल हेडर का उपयोग करते हुए पोर्टेबल मल्टीफील्ड ऑक्सीजन मैनिफोल्ड विकसित किया है। अब दोस्तों इतनी देर अपन ने बात की आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश की अब अपन बात करते हैं। आंध्र प्रदेश से रिलेटेड अपन ने क्वेश्चंस देखे थे, तो अब आंध्र प्रदेश की बात करेंगे अपन। तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री है वाई एस जगनमोहन रेड्डी जी और राज्यपाल है विश्वभूषण हरिचंदन जी। और आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती और श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसके बाद में दोस्तों मो प्रतिभा प्रतियोगिता, मो प्रतिभा प्रतियोगिता ओडिशा सरकार से संबंधित है। ओडिशा सरकार ने यूनिसेफ के सहयोग से राज्य में ऑनलाइन सांस्कृतिक प्रतियोगिता मो प्रतिभा आरंभ की। सांस्कृतिक प्रतियोगिता मो प्रतिभा लॉकडाउन के दौरान बच्चों को घर पर व्यस्त रखने के लिए शुरू की गई है। इस प्रतियोगिता में विभिन्न गतिविधियों जैसे पेंटिंग, नारे लिखने, लघु कथाएँ, कविताएं आदि में भाग लिया जा सकेगा। ओडिशा 30 अप्रैल तक लॉकडाउन बढ़ाने वाला बना देश का पहला राज्य। तो दोस्तों जो पहला लॉकडाउन था अपना, जब पहला लॉकडाउन लगाया गया उसको जब सेकंड टाइम के लिए बढ़ाया गया था, तो सबसे पहले दोस्तों ओडिशा ओडिशा ने उसको बढ़ाया था। तो उस समय लॉकडाउन को बढ़ाने वाला जो ओडिशा है वो पहला राज्य बना था देश का। लॉकडाउन को उसने 30 अप्रैल तक बढ़ाया था। जब शुरू में लॉकडाउन लगा लगा था दोस्तों तो 25 मार्च से 25 मार्च से ये 14 अप्रैल तक लगा था। तो उस समय लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक सबसे पहले ओडिशा राज्य ने बढ़ाया था। बात करें ओडिशा की, तो ओडिशा के मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक जी और राज्यपाल है गणेशी लाल जी। मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक जी और राज्यपाल है गणेशी लाल जी। और ओडिशा की राजधानी क्या है दोस्तों? भुवनेश्वर। ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है। वी शेप टनल, नेक्स्ट अपना वी शेप टनल तेलंगाना से संबंधित है। यह तेलंगाना में लोगों को सैनिटाइज करने के लिए वी शेप टनल स्थापित की गई है। इस सैनिटाइजिंग टनल को राज्य के पुलिस महानिदेशक कार्यालय में इसको स्थापित किया गया है।
Covid nineteen monitoring system app, Covid nineteen monitoring system app ये भी तेलंगाना सरकार से संबंधित है। तेलंगाना सरकार ने वेरा स्मार्ट हेल्थ केयर द्वारा भारत की पहली automated Covid nineteen monitoring system app को विकसित करने के लिए हाल ही में निवेश किया है। तेलंगाना की बात करें दोस्तों तो तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव जी और राज्यपाल है तमिल सॉरी राज्यपाल है तेलंगाना के तमिलिसाई सौंदरराजन जी और तेलंगाना की राजधानी है दोस्तों हैदराबाद। आंध्र प्रदेश से अलग होकर के तेलंगाना को नए राज्य का दर्जा 2 जून 2014 को दिया गया था और तेलंगाना को उनतीसवां राज्य बनाया गया था। तो 2 जून 2014 को उनतीसवें राज्य के रूप में तेलंगाना को बनाया गया था। आंध्र प्रदेश से इसको अलग किया गया था। तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद। दिल्ली सरकार का फाइव टी प्लान, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में फाइव टी प्लान लागू किया। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने देश की राजधानी में कोविड नाइन्टीन महामारी को रोकने के लिए फाइव टी योजना का ऐलान किया। दिल्ली सरकार की फाइव टी योजना क्या है दोस्तों? फाइव टी योजना में पाँच बिंदुओं को रखा गया है। फाइव टी यानी पाँच बिंदु है जो टी से शुरू होते हैं, testing, tracing, treatment, team work और tracking. Testing, tracing, treatment, team work और ट्रैकिंग। ऑपरेशन शील्ड, इसके बाद में दोस्तों ऑपरेशन शील्ड दिल्ली सरकार ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में कोविड नाइन्टीन के प्रसार पर अंकुश लगाने के लिए ऑपरेशन शील्ड शुरू किया है। तो ऑपरेशन शील्ड दोस्तों दिल्ली सरकार का ऑपरेशन है। S S corona mobile application, S S corona mobile application भी दिल्ली सरकार ने एस एस कोरोना नामक एक नई मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। तो बात करते हैं दोस्तों दिल्ली की, तो दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है वर्तमान में? अरविंद केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री है। और उपराज्यपाल कौन है दिल्ली के? अनिल बैजल। अनिल बैजल दिल्ली के उपराज्यपाल है। रक्षा सर्वे ऐप, रक्षा सर्वे ऐप दोस्तों छत्तीसगढ़ सरकार से संबंधित है। छत्तीसगढ़ पुलिस ने गूगल मैप के माध्यम से गूगल मैप के माध्यम से क्वारंटाइन लोगों को ट्रैक करने के लिए नोएडा स्थित स्टार्टअप मोब कोडर की सहायता से रक्षा सर्वे ऐप को विकसित किया है। इसके बाद में दोस्तों सीजी हट सीजी हट वेबसाइट, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने लॉकडाउन के दौरान लोगों को फलों और सब्जियों की होम डिलीवरी की सुविधा देने के लिए सीजी हट को लॉन्च किया। इस वेबसाइट को छत्तीसगढ़ सरकार की एजेंसी चिप्स चिप्स द्वारा डिजाइन एवं विकसित किया गया है। तो बात करें दोस्तों छत्तीसगढ़ की, तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी और राज्यपाल है छत्तीसगढ़ के अनुसुईया उइके जी। अनुसुईया उइके जी छत्तीसगढ़ के राज्यपाल है और राजधानी है दोस्तों रायपुर। राजधानी क्या है? रायपुर छत्तीसगढ़ की राजधानी है। वही दोस्तों बात करें तो ये जो छत्तीसगढ़ है वो मध्य प्रदेश से अलग होकर एक नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ को छब्बीसवें राज्य के रूप में बनाया गया था। छब्बीसवें राज्य के रूप में छत्तीसगढ़ का गठन किया गया था एक नवंबर 2000 को और मध्य प्रदेश से इसको अलग किया गया था।
नेक्स्ट है दोस्तों अपना Covid care app. Arunachal Pradesh सरकार ने क्वारंटाइन लोगों, संक्रमित या कोविड 19 रोगियों के लिए कोविड केयर नामक एक नया ऐप लॉन्च किया। यह ऐप उपयोगकर्ताओं को स्वास्थ्य की जानकारी जैसे शरीर के तापमान के साथ साथ कोरोना के लक्षणों की स्वयं जांच करने में सक्षम यह बनाता है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना देपोरिजो ब्रिज। देपोरिजो ब्रिज क्या है दोस्तों? सीमा सड़क संगठन B R O border roads organisation ने अरुणाचल प्रदेश के ऊपरी सुबनसिरी जिले में सुबनसिरी नदी पर 430 फीट ऊंचे लंबे 430 फीट लंबे बेली दोपरजिलो ब्रिज का निर्माण किया है। इस पुल का उद्घाटन अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए की है। तो बात करें दोस्तों अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री है पेमा खांडू जी और राज्यपाल है बी डी मिश्रा जी और राजधानी है दोस्तों ईटानगर। तो ध्यान रखना दोस्तों अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। नेक्स्ट है दोस्तों अपना फूड बैंक पहल। फूड बैंक पहल क्या है? मणिपुर सरकार से संबंधित है ये। फूड बैंक मणिपुर सरकार ने कोरोना वायरस महामारी के खतरे को देखते हुए फूड बैंक नामक एक नई पहल आरंभ की है। यह पहल गरीबों और ज़रूरतमंदों को मुफ्त भोजन जैसी तत्काल सहायता प्रदान करने के लिए इसको शुरू किया गया है, जिन्हें लंबे समय तक राज्य में लॉकडाउन के कारण जरूरी वस्तुओं की कमी का सामना करना पड़ रहा है। कॉमिक पाठ्य पुस्तकों का इलेक्ट्रॉनिक संस्करण मणिपुर सरकार ने कॉमिक पाठ्य पुस्तकों का इलेक्ट्रॉनिक संस्करण लॉन्च किया है। शिक्षा विभाग द्वारा कक्षा तीन, चार, पाँच के लिए इलेक्ट्रॉनिक प्रारूप कॉमिक पाठ्य पुस्तकों का शुभारंभ किया गया, जो विशेष रूप से स्कूलों की बच, स्कूल के बच्चों के शैक्षणिक अंतराल में संतुलन बनाने के लिए किया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना खोंगजोम दिवस। खोंगजोम दिवस मणिपुर सरकार का दिवस है। यह है मणिपुर सरकार द्वारा थौबल जिले में स्थित खोंगजोम वार मेमोरियल कॉम्प्लेक्स में खोंगजोम दिवस मनाया गया। यह दिन अठारह सौ इक्यानवे के एंग्लो मणिपुरी युद्ध ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ मणिपुर के लोगों द्वारा लड़ी गई लड़ाई में बहादुरी से लड़ने वाले सैनिकों की स्मृति में मनाया जाता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, खोंगजोम दिवस मणिपुर सरकार का दिवस है। तो बात करेंगे अपन मणिपुर की। मणिपुर के मुख्यमंत्री वर्तमान में एन वीरेंद्र सिंह जी। एन वीरेंद्र सिंह जी मणिपुर के मुख्यमंत्री है और राज्यपाल है नजमा हेपतुल्ला जी और राजधानी है दोस्तों इम्फाल। मणिपुर की राजधानी क्या है दोस्तों? मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। और विश्व का इकलौता तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान, विश्व का इकलौता तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान जो मणिपुर में स्थित है। एग्जाम में बहुत बार पूछा गया दोस्तों, केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है? मणिपुर में स्थित है।
कोविड नाइन्टीन उपचार के लिए प्लाज्मा थेरेपी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केरल कोविड नाइन्टीन उपचार के लिए प्लाज्मा थेरेपी का क्लिनिकल ट्रायल शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया। एग्जाम में पूछा जा सकता है दोस्तों, कोविड नाइन्टीन उपचार के लिए प्लाज्मा थेरेपी का उपयोग करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो सबसे पहले इसका उपयोग दोस्तों केरल राज्य ने किया है। इसके बाद में दोस्तों तिरंगा पहल। तिरंगा पहल क्या है? केरल के पतनमतिट्टा जिले के प्रशासन ने कोविड नाइन्टीन लक्षणों की तेजी से जांच करने के लिए तिरंगा नामक एक वाहन लॉन्च की है। तिरंगा क्या है? टोटल इंडिया रिमोट एनालिसिस निरोग्य अभियान। तो एक वाहन का नाम है, एक वाहन को नाम दिया गया है, एक वाहन लॉन्च किया गया है केरल राज्य के द्वारा। नेक्स्ट है दोस्तों अपना कर्मी बोट रोबोट। केरल के एर्नाकुलम में स्थित सरकारी अस्पताल ने कोविड नाइन्टीन मरीजों की सेवा के लिए कर्मी बोट नामक एक रोबोट को तैनात किया है। इस रोबोट का इस्तेमाल मेडिकल कॉलेज के कोविड नाइन्टीन आइसोलेशन वार्ड में रखे गए मरीजों की सहायता के लिए किया जाएगा। बात करें केरल राज्य की, तो केरल के मुख्यमंत्री वर्तमान में पिनाराई विजयन जी। पिनाराई विजयन जी केरल के मुख्यमंत्री है और राज्यपाल है आरिफ मोहम्मद खान जी। आरिफ मोहम्मद खान जी केरल के राज्यपाल है और राजधानी है दोस्तों केरल की वो है तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम केरल की राजधानी है। कोविड नाइन्टीन नमूनों की पुल टेस्टिंग, यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। Indian Council of Medical Research ICMR ने उत्तर प्रदेश को कोविड नाइन्टीन नमूनों की फुल टेस्टिंग शुरू करने की अनुमति दे दी है, जिसके साथ ही उत्तर प्रदेश फुल टेस्टिंग शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कोविड नाइन्टीन नमूनों की फुल टेस्टिंग करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है, तो पहला राज्य दोस्तों उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने जियो टेक कम्युनिटी किचन के लिए गूगल से साझेदारी की है। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में जियो टेक कम्युनिटी किचन बनाने के लिए तकनीकी दिग्गज गूगल के साथ हाथ मिलाया, साझेदारी की है। इस किचन में दैनिक आधार पर 12 लाख फूड पैकेट का उत्पादन होता है। अब Uttar Pradesh geo tech community kitchen वाला पहला राज्य बन गया। तो ध्यान रखना, जियो टेक कम्युनिटी किचन वाला पहला राज्य कौन बना है? उत्तर प्रदेश बना है। उत्तर प्रदेश जो है वो वर्चुअल कोर्ट के जरिए अदालतों में सुनवाई करने वाला देश का पहला राज्य बना है। उत्तर प्रदेश अब आवासीय अदालतों में सॉफ्टवेयर के जरिए मुकदमों की सुनवाई शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, जिसके साथ ही अब इलाहाबाद हाई कोर्ट और इसके अन्य अदालतों में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से मुकदमों की सुनवाई की जा सकेगी। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में लोगों के इकट्ठा होने पर 30 जून 2020 तक प्रतिबंध लगा दिया गया है। यह निर्णय राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन परिस्थिति को पारिस्थिति को लेकर राज्य की 11 समितियों के अध्यक्ष को अध्यक्षों के साथ हुई मुख्यमंत्री की बैठक के दौरान लिया है।
नेक्स्ट है दोस्तों plasma therapy. Plasma therapy Lucknow का किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय के G M U Covid nineteen इलाज के लिए प्लाज्मा थेरेपी सफलतापूर्वक शुरू करने वाला देश का पहला सरकारी अस्पताल बन गया है। कॉन्विजेंट प्लाज्मा थेरेपी रोगियों पर की जा रही एक प्रायोगिक प्रक्रिया है। तो इतनी देर दोस्तों अपने बात की उत्तर प्रदेश से रिलेटेड क्वेश्चंस की, तो अब बात करेंगे अपन उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी है दोस्तों लखनऊ और राज्यपाल है वहाँ पे आनंदीबेन पटेल जी और मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ जी। अब बात करेंगे दोस्तों अपन गोवा कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए आयुर्वेद का उपयोग करने वाला पहला राज्य बन गया। तो दोस्तों याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कोविड नाइन्टीन का इलाज करने के लिए, कोविड नाइन्टीन मरीजों का इलाज करने के लिए आयुर्वेद का उपयोग करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो कौन सा है दोस्तों? गोवा है। गोवा ने कोविड नाइन्टीन मरीजों और क्वारंटाइन लोगों को की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए एलोपैथी और आयुर्वेद का प्रयोग करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। बात करें गोवा की तो गोवा की राजधानी है दोस्तों पणजी और मुख्यमंत्री है वहाँ पे के प्रमोद सावंत जी और राज्यपाल है वहाँ पे सत्यपाल मलिक जी। सत्यपाल मलिक जी वहाँ के राज्यपाल है। नेक्स्ट अपना आयु एम सेहत साथी ऐप। आयु एम सेहत साथी ऐप राजस्थान सरकार का यह ऐप है। राजस्थान सरकार ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए हेल्थ केयर स्टार्टअप मेडकोर्स के साथ मिलकर आयु एम सेहत साथी ऐप लॉन्च किया है। यह ऐप कोविड नाइन्टीन के कारण लगे लॉकडाउन में राज्य के लोगों को ऑनलाइन डॉक्टरों से परामर्श लेने और ज़रूरी दवाओं की आपूर्ति के लिए ऑर्डर देने में सक्षम बनाएगी। ऐप पर उपलब्ध helpline number seven eight one six seven eight one six eight one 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 के माध्यम से सेवा प्रदान की जाएगी, जो हिंदी और अंग्रेजी भाषा में उपलब्ध होगी। तो राजस्थान की बात करें दोस्तों, राजस्थान जो है वो भारत का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है और जो कि राजस्थान का क्षेत्रफल है वह है तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। और यहाँ के मुख्यमंत्री है दोस्तों अशोक गहलोत जी और राजस्थान के राज्यपाल है कलराज मिश्र जी और राजस्थान की राजधानी है जयपुर, जिसको पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट अपना सुज सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान। सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान गुजरात सरकार का यह अभियान है। गुजरात सरकार ने कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान अपने सरकारी अभियान सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान के तीसरे संस्करण को मंजूरी दे दी है। इस योजना में गाद बाँध का निरीक्षण और नदियों की गाद हटाकर गहरीकरण का आकलन किया जाएगा। यह मानसून से पहले राज्य में जल निकायों को गहरा करके जल संरक्षण करने की एक योजना है। बात करें दोस्तों गुजरात की, तो गुजरात के मुख्यमंत्री है विजय रूपानी जी और राज्यपाल है आचार्य देवव्रत जी। गुजरात के मुख्यमंत्री है विजय रूपानी जी, राज्यपाल आचार्य देवव्रत जी और राजधानी है दोस्तों गांधीनगर। गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। और एक गिर वन्य जीव अभ्यारण्य है जो गुजरात में स्थित है, जो एशिया में सिंहों का एकमात्र निवास स्थान माना जाता है। गिर वन्य जीव अभ्यारण्य जो गुजरात में स्थित है।
बीआरओ ने कासोवाल एनक्लेव को शेष भारत से जोड़ने वाले नए पुल का निर्माण किया है। सीमा सड़क सीमा सड़क संगठन बीआरओ द्वारा देश के बाकी हिस्सों से पंजाब के कासोवाल एनक्लेव को जोड़ने वाले एक नए स्थायी पुल का निर्माण किया गया है। इस नए स्थायी पुल का निर्माण रावी नदी पर किया गया। तो ध्यान रखना दोस्तों, शेष भारत से जोड़ने वाले कासो कासोवाल एनक्लेव को शेष भारत से जोड़ने वाला नया पुल है वो रावी नदी पर बनाया गया है। तो ये बात है दोस्तों पंजाब की। तो पंजाब की बात करेंगे अपन तो पंजाब की राजधानी है दोस्तों चंडीगढ़ और पंजाब के राज्यपाल है वीपी सिंह वीपी सिंह बदनौर जी और पंजाब के मुख्यमंत्री है दोस्तों कैप्टन अमरिंदर सिंह। कैप्टन अमरिंदर सिंह पंजाब के मुख्यमंत्री है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपना सर्वदा सीनियर्स इनिशिएटिव हेल्पलाइन सेवा। जम्मू और कश्मीर राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण ने सर्व द सीनियर्स इनिशिएटिव के तहत एक हेल्पलाइन सेवा शुरू की है। इस हेल्पलाइन को शुरू करने का उद्देश्य अकेले रहने वाले वरिष्ठ नागरिकों की मदद करना, जो इस संकट की इस घड़ी में दवा, किराने का सामान और अन्य ज़रूरी वस्तुएँ लाने में असमर्थ है। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर है गिरीश चंद्र मुर्मू और लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर है राधा कृष्णन माथुर। तो दोस्तों यह क्वेश्चन SSC सीजीएल का जो प्री एग्जाम हुआ था मार्च के अंदर, उसके अंदर पूछा भी गया था कि जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, तो गिरीश चंद्र मुर्मू जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर है और लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर है दोस्तों राधा कृष्णन माथुर। नेक्स्ट है दोस्तों अपना धन्वंतरी योजना। धन्वंतरी योजना दोस्तों असम सरकार से संबंधित है। तो असम सरकार ने दवाओं की होम डिलीवरी देने के लिए धन्वंतरी नामक एक नई योजना शुरू की है। इस योजना के तहत दोस्तों जो दवाइयाँ है वो असम सरकार के द्वारा मरीजों के घरों तक दवाइयों को पहुंचाया जाता है, उनकी होम डिलीवरी की जाती है। असम की बात करें तो असम की राजधानी है दोस्तों दिसपुर और मुख्यमंत्री असम के सर्बानंद सोनोवाल जी और राज्यपाल है जगदीश मुखी जी। असम के राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी जी असम के राज्यपाल है। नेक्स्ट है अपना जीवन शक्ति योजना। जीवन शक्ति योजना क्या है? पहली बात तो ये मध्य प्रदेश सरकार की योजना है, यह अपन को ध्यान में रखना है। फिर अब ये देखना है कि जीवन शक्ति योजना है क्या। तो मध्य प्रदेश सरकार ने महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना को शुरू किया है। इस योजना के तहत शहरी क्षेत्रों की महिलाएं घर पर मास्क बनाकर पैसे कमा सकती है। सरकार उन्हें प्रति मास्क के ग्यारह रुपये भुगतान करेगी। नेक्स्ट है दोस्तों अपना जीवन अमृत योजना। जीवन अमृत योजना भी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। तो मध्य प्रदेश सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी से मुकाबला करने के लिए जरूरी इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने के लिए जीवन अमृत योजना की शुरुआत की है। जीवन अमृत योजना के तहत राज्य सरकार लघु वनोपज संघ के उपयोग सहयोग से राज्य के आयुष राज्य का जो आयुष विभाग है जिसके अंदर आयुर्वेद, योग और प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी, सिद्ध और होम्योपैथी सभी आते हैं। तो राज्य का जो आयुष विभाग है उसके द्वारा तैयार की गई विशेष त्रिकुट चूर्ण, पीपल, अदरक और काली मिर्च के पैकेट कोरोना संक्रमण वाले क्षेत्रों में नागरिकों को निःशुल्क वितरित करेगी। तो मध्य प्रदेश की बात करें तो, तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री वर्तमान में शिवराज सिंह जी चौहान और राज्यपाल है लालजी टंडन जी। लालजी टंडन वहाँ के राज्यपाल है और राजधानी है दोस्तों भोपाल। मध्य प्रदेश की राजधानी कौन सी है? भोपाल है। और एक बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित है जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। यह बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, यह बायोडाइवर्सिटी पार्क रॉयल बंगाल बाघों की बड़ी आबादी के लिए इसको जाना जाता है। नेक्स्ट अपना एडीबी ने महाराष्ट्र को ऊर्जा क्षेत्र में सहयोग करने के लिए 346 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। जो तो दोस्तों एशियन डेवलपमेंट बैंक है एडीबी, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने महाराष्ट्र के ग्रामीण क्षेत्रों में भरोसेमंद बिजली मंद भरोसेमंद बिजली कनेक्शन प्रदान करने के लिए महाराष्ट्र राज्य सरकार को 346 मिलियन अमेरिकी डॉलर यानी जो लगभग 2616 करोड़ रुपए होते हैं का ऋण देने की सहमति हाल ही में जताई है। यह ऋण महाराष्ट्र में नए ग्रिड से जुड़े ग्रामीण कृषि उपभोक्ताओं के लिए राज्य सरकार के उच्च वोल्टेज वितरण प्रणाली एचवीडीएस कार्यक्रम का समर्थन करेगा। तो बात करेंगे दोस्तों अपन महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री वर्तमान में उद्धव बाल ठाकरे जी और राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी जी। मुख्यमंत्री है उद्धव बाल ठाकरे जी और राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी जी। और राजधानी दोस्तों आपको पता ही है महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। और दोस्तों वहाँ पे उप मुख्यमंत्री भी है, तो उप मुख्यमंत्री कौन है महाराष्ट्र के? अजीत अनंत राव पवार। अजीत अनंत राव पवार महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री है। वही बात बात करें दोस्तों अपन एडीबी की। एडीबी क्या है? एशियन डेवलपमेंट बैंक है एडीबी। इसके अध्यक्ष है वर्तमान में Masatsugu Asakawa. Masatsugu Asakawa Asian development bank के अध्यक्ष है। इसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 में की गई थी। 19 दिसंबर 1966 को एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की गई और इसका जो मुख्यालय है वो फिलीपींस के शहर मनीला में इसका मुख्यालय स्थित है और अड़सठ देश वर्तमान में इसके सदस्य, अड़सठ देश एशियन डेवलपमेंट बैंक के वर्तमान में सदस्य है। इसके बाद में आता है दोस्तों अपना बैठक एवं सम्मेलन। बैठक व सम्मेलन से जो भी संबंधित अपने CURRENT AFFAIRS है अप्रैल महीने के, उसको अपन यहाँ पे शामिल करेंगे। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और अपने साथियों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए आपके दोस्तों को भी इसका लाभ हो, इसलिए सभी के साथ अपने फ्रेंड सभी दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। और दोस्तों यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में टाइप करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है, हमारा कंटेंट आपको कैसा लग रहा है। दोस्तों पहला इसमें पहला क्वेश्चन रखा गया है कोप 26 जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन 2021 ग्लासगो में नवंबर में आयोजित होने वाले संयुक्त राष्ट्र के कोप 26 जलवायु परिवर्तन सम्मेलन को कोविड 19 महामारी के कारण अगले साल तक के लिए इसको स्थगित कर दिया गया है।
नेक्स्ट है दोस्तों अपना निर्मला सीतारमन जी जो वित्त मंत्री है, तो निर्मला सीतारमन ने जी ट्वेंटी देशों के एफ एम सी बी जी की दूसरी बैठक में भाग लिया। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कोविड नाइन्टीन महामारी के गहराते संकट के बीच वैश्विक आर्थिक दृष्टिकोण पर चर्चा करने के लिए सऊदी अरब की अध्यक्षता में आयोजित की गई जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंकों के गवर्नरों की दूसरी बैठक के वर्चुअल सत्र में भारत का प्रतिनिधित्व किया। तो दोस्तों जो इसकी अध्यक्षता किसने किया दोस्तों, सऊदी अरब ने इसकी अध्यक्षता की है। जी ट्वेंटी के दोस्तों जो बीस देश है वो आपको पता है, जी ट्वेंटी के अंदर बीस देश है, वो है अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, कोरिया गणराज्य, तुर्की, ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोपीय संघ। नेक्स्ट है दोस्तों अपना यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र दुनिया भर में फैली कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभाव के कारण यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र स्थगित कर दिया गया है। इस सत्र को चीन की सरकार द्वारा उनतीस जून से 9 जुलाई 2020 तक पूर्वी चीन के फुजियान प्रांत के फुंझो में आयोजित किया जाना था। नेक्स्ट है दोस्तों अपना न्यू डेवलपमेंट बैंक के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस की पांचवी वार्षिक बैठक केंद्रीय वित्त एवं कॉरपोरेट कार्य मंत्री निर्मला सीतारमन ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी के संचालक मंडल बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की पांचवी वार्षिक बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। एनडीबी का गठन ब्रिक्स देशों एनडीबी का जो गठन है वो ब्रिक्स देशों यानी ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के लिए सतत विकास परियोजनाओं के लिए व्यापक संसाधन जुटाने के लिए 2014 में किया गया था। तो ध्यान रखना दोस्तों, एनडीबी का गठन कब किया गया था? 2014 में किया गया था। ब्रिक्स देश है उनके लिए किया गया था। ब्रिक्स देश कौन कौन से इसमें? ब्रिक्स देश है ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट अपना सऊदी अरब ने जी ट्वेंटी देशों के कृषि मंत्रियों की असाधारण बैठक आयोजित की। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से यह बैठक की गई थी। इक्कीस अप्रैल जी ट्वेंटी देशों के कृषि मंत्रालय की असाधारण बैठक का आयोजन किया गया था। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इक्कीस अप्रैल को इसका आयोजन किया गया था। भारत की ओर से केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने इसमें हिस्सा लिया था और सऊदी अरब ने इसकी अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना दोस्तों, बांग्लादेश में व्यापार संवर्धन पर वेबिनार का आयोजन किया गया। बांग्लादेश में स्थित भारतीय उच्चायोग और भारतीय बंग, भारतीय Bangladesh chambers of commerce and industry IBCCI ने संयुक्त रूप से व्यापार संवर्धन पर एक वेबिनार का आयोजन वहाँ पर किया है। बांग्लादेश में भारत की उच्चायुक्त रीवा गांगुली दास ने भारत और बांग्लादेश के कारोबार जगत के प्रतिनिधियों से दुनिया में कोरोना महामारी के चलते उत्पन्न हुए आर्थिक परिदृश्य के लिए नए विचारों को साझा करने का आह्वान किया है। वही बात करें दोस्तों बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री वर्तमान में शेख हसीना जी और बांग्लादेश की राजधानी है दोस्तों ढाका और मुद्रा जो है वो बांग्लादेश की वो है टका। और बांग्लादेश में भारत की उच्चायुक्त कौन है? रीवा गांगुली दास। रीवा गांगुली दास बांग्लादेश में भारत की उच्चायुक्त है।
नेक्स्ट है अपना पीटरबर्ग जल, जलवायु संवाद। भारत ने पीटरबर्ग जलवायु संवाद के ग्यारहवें सत्र में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भाग लिया। केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने पहले वर्चुअल पीटरबर्ग जलवायु संवाद में भारत का प्रतिनिधित्व किया। इस संवाद की मेजबानी जर्मनी ने की थी और इसकी सह अध्यक्षता दोस्तों ब्रिटेन ने की थी। तो ध्यान ये रखना है दोस्तों, जो पीटरबर्ग जलवायु संवाद हुआ था उसमें भारत का प्रतिनिधित्व है, भारत का प्रतिनिधित्व उसमें केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने किया था और इसकी अध्यक्षता जर्मनी ने की थी और सह अध्यक्षता ब्रिटेन ने की थी। इसके बाद में दोस्तों जो करंट अफेयर अपना आता है वो नियुक्तियों से संबंधित करंट अफेयर आता है। जो भी नियुक्तियां हुई थी या इस्तीफे दिए गए अप्रैल महीने के अंदर, उसका अपन यहाँ पे अध्ययन करेंगे। दोस्तों ये जो वीडियो अपना चल रहा है वो अप्रैल महीने के पूरे मंथ का करंट अफेयर यहाँ पे शामिल किया गया है। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबा है, ज़रूर देखिएगा। पूरे अप्रैल महीने के करंट अफेयर को इसके अंदर रखा गया है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों इस टॉपिक के अंदर अपना पहला क्वेश्चन है, आरबीआई के डिप्टी गवर्नर वीपी कानूनगो का कार्यकाल बढ़ा दिया गया था अप्रैल महीने के अंदर। केंद्र केंद्र सरकार ने रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर वीपी कानूनगो के कार्यकाल को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया, जो 3 अप्रैल 2020 से लागू होगा। तो यानी 3 अप्रैल 2021 तक के लिए इनके कार्यकाल को बढ़ा दिया गया है। आरबीआई में दोस्तों चार डिप्टी डिप्टी गवर्नर होते हैं। अन्य तीन गवर्नर कौन से हैं? एस विश्वनाथन, एम के जैन और माइकल देवव्रत पात्रा, ये तीन गवर्नर हो गए और चौथे हो गए दोस्तों वीपी कानूनगो। बात करें दोस्तों अपन आरबीआई की, भारतीय रिजर्व बैंक, इसके 25वें गवर्नर है वर्तमान में शक्तिकांत दास जी। जो वर्तमान में गवर्नर है शक्तिकांत दास जी, वो 25वें नंबर के गवर्नर है। मुख्यालय है इसका मुंबई में। और आरबीआई की स्थापना दोस्तों 1 अप्रैल 1935 में की गई थी और स्थापना इसके कलकत्ता में की गई थी, लेकिन जो मुख्यालय है वो उन्नीस सौ सैंतीस में इसको कलकत्ता, कलकत्ता से मुंबई शिफ्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना एल दुरई स्वामी बने सुंदरम होम फाइनेंस के नए प्रबंध निर्देशक। सुंदरम होम फाइनेंस ने लक्ष्मी नारायण दुरई स्वामी को कंपनी का नया प्रबंध निर्देशक नियुक्त किया है। Sundaram home finance Sundaram finance limited की पूर्व पूर्ण स्वामित्व वाली होम फाइनेंस सहयोगी कंपनी है। एनटीपीसी ने दिलीप कुमार पटेल को बनाया दोस्तों एचआर निर्देशक। National thermal power corporation limited, national thermal power corporation limited NTPC ने 1 अप्रैल से दिलीप कुमार को 1 अप्रैल से दिलीप कुमार पटेल को अपना मानव संसाधन निर्देशक नियुक्त किया है। बात करें दोस्तों एनटीपीसी की, national thermal power corporation limited Bharat की सबसे बड़ी ये विद्युत कंपनी है। भारत की सबसे बड़ी विद्युत कंपनी है एनटीपीसी। इसकी स्थापना 7 नवंबर उन्नीस सौ पिचहत्तर में की गई थी और इसका मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में स्थित है और इसके अध्यक्ष और एमडी है गुरदीप सिंह। अध्यक्ष और एमडी कौन है? गुरदीप सिंह इसके अध्यक्ष और एमडी है।
नेक्स्ट है अपना माधवी पुरी बुच सेबी में पूर्णकालिक सदस्य के तौर पर कार्य करते हैं। इनके कार्यकाल को दोस्तों छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। तो भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड सेबी में पूर्णकालिक सदस्य के रूप में शामिल माधवी पुरी बुच के कार्यकाल छः महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। माधवी पुरी बुच सेबी की पूर्णकालिक सदस्य बनने वाली पहली महिला और सेबी में बोर्ड सदस्य के रूप में शामिल होने वाली निजी क्षेत्र की पहली महिला है। सुप्रीम कोर्ट ने टीडीएसएटी के अध्यक्ष के कार्यकाल में तीन महीने का विस्तार किया है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा दूरसंचार विवाद समाधान एवं अपील अधिकरण telecom dispute settlement and appellate tribunal के अध्यक्ष न्यायमूर्ति शिवा कीर्ति सिंह का कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। यूबी प्रवीण राव बने नेस्कॉम के नए चेयरपर्सन। इन्फोसिस के chief operating officer UB Praveen Rao को साल 2020-21 के लिए national association of software and services company NASSCOM का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। बात करें दोस्तों नेस्कॉम की, तो नेस्कॉम क्या है? National association of software and service companies. National association of software and service companies इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और इसकी स्थापना एक मार्च उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी। एक मार्च उन्नीस सौ अट्ठासी में नेस्कॉम की स्थापना की गई थी और इसके वर्तमान में जो चेयरपर्सन है वो कौन है? यूबी प्रवीण राव। नेक्स्ट है दोस्तों अपना भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के नए एमडी और सीईओ पराग राज को नियुक्त किया गया है। जीवन बीमा कंपनी भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने पराग राज को कंपनी के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के पद पर नियुक्त किया है। नेक्स्ट है अपना इफ्को टोक्यो की नई एमडी और CEO Anamika Rai Rashtrawar. IFFCO Tokio general insurance companies ने अनामिका राय राष्ट्रवर को अपना नया प्रबंध निर्देशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी हाल ही में नियुक्त किया है। विरूपाक्ष मिश्रा बने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के नए कार्यकारी अधिकारी। कॉरपोरेशन बैंक और आंध्रा बैंक का यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में विलय होने के बाद तो दोस्तों ये आपको याद होगा, यदि आपको नहीं पता तो अपने जो मार्च महीने का वीडियो था उसके अंदर भी मैंने शामिल किया था और करंट जो Daily CURRENT AFFAIRS के वीडियो उसमें भी मैंने बताया था कि जो दस बैंकों का विलय किया गया था उसके अंदर एक ये भी था दोस्तों कि कॉरपोरेशन बैंक और आंध्रा बैंक का विलयन यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में किया गया था। तो ये विलय होने के बाद विरूपाक्षा मिश्रा को वीरू विरूपाक्ष मिश्रा को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का नया कार्यकारी निर्देशक बनाया गया। इससे से पहले विरूपाक्ष मिश्रा कॉरपोरेशन बैंक में कार्यकारी निर्देशक थे। तो बात करें दोस्तों यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की, इसका गठन 11 नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस में किया गया था। 11 नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का गठन किया गया था। मुख्यालय इसका मुंबई में स्थित है और एमडी और सीईओ इसके राज किरण राय जी। राज किरण राय जी एमडी और सीईओ है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के। कार्यकारी निर्देशक है विरूपाक्ष मिश्रा।
नेक्स्ट है दोस्तों अपना पेटीएम जनरल इंश्योरेंस लिमिटेड के नए एमडी और सीईओ विनीत अरोड़ा। विनीत अरोड़ा, पेटीएम ने विनीत अरोड़ा को पेटीएम जनरल इंश्योरेंस लिमिटेड का नया प्रबंध निर्देशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड की बात करें दोस्तों, प्रबंध निर्देशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी है सतीश कुमार गुप्ता और संस्थापक इसके विजय शेखर शर्मा। पेटीएम के संस्थापक कौन है दोस्तों? विजय शेखर शर्मा। तो पेटीएम के संस्थापक है दोस्तों विजय शेखर शर्मा और इसका मुख्यालय पेटीएम का उत्तर प्रदेश के नोएडा में स्थित है और इसकी स्थापना 1 जनवरी 2010 को की गई थी। पेटीएम की स्थापना 1 जनवरी 2010 को की गई थी। नेक्स्ट अपना दोस्तों केयर रेटिंग के प्रबंध निर्देशक एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी अजय महाजन। अजय महाजन को credit rating agency CARE ratings का नया प्रबंध निर्देशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों अपना बीएसएनएल के प्रमुख है पी के पुरवार। पी के पुरवार बीएसएनएल के प्रमुख है, उनको दोस्तों एमटीएनएल का अतिरिक्त प्रभार भी सौंपा गया है। तो भारत संचार नगर, भारत संचार निगम लिमिटेड बीएसएनएल के अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक पी के पुरवार को महानगर टेलीकॉम निगम लिमिटेड एमटीएनएल के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। बात करें दोस्तों अपन बीएसएनएल की, तो बीएसएनएल क्या है? भारत संचार निगम लिमिटेड, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और इसकी स्थापना दोस्तों 15 सितंबर 2000 को की गई थी। 15 सितंबर 2000 को इसकी स्थापना की गई थी और इसके अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक है दोस्तों पी के पुरवार। पी के पुरवार अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक है बीएसएनएल के। नेक्स्ट दोस्तों अपन बात करें डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया ने विश्वनाथन आनंद को बनाया अपने कार्यक्रम का ambassador. World wide world wide fund W W F India ने विश्व शतरंज चैंपियन विश्वनाथ आनंद को अपने पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का एम्बेसडर बनाया है। तो आनंद पर्यावरण संरक्षण और सुरक्षा करने में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का सहयोग करेंगे। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की बात करें दोस्तों, वर्ल्ड वाइड फंड, इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में स्थित है और इसकी स्थापना उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ में की गई थी। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की स्थापना उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ में की गई थी। निर्देशक इसके मार्को लैम्बर्टिनी है। I W F प्रमुख तमस अजान ने हाल ही में इस्तीफा दिया है। अंतर्राष्ट्रीय वेटलिफ्टिंग महासंघ I W F क्या है दोस्तों? इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन। अंतर्राष्ट्रीय वेट लिफ्टिंग महासंघ के अध्यक्ष थॉमस अजान ने अपने ऊपर लगे भ्रष्टाचार और डोपिंग उल्लंघन आरोपों के मद्देनजर अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अब अमेरिकी उर्सुला पाम्पंडिया कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में संस्था का नेतृत्व करेंगी। तो बात करते हैं दोस्तों I W F की, अंतर्राष्ट्रीय वेट लिफ्टिंग महासंघ, इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन, इसका मुख्यालय हंगरी के बुडापेस्ट में स्थित है और इसकी स्थापना दोस्तों 1905 में की गई थी। कब की गई थी स्थापना? 1905 में।
नेक्स्ट है दोस्तों, कपिल देव त्रिपाठी होंगे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के नए सचिव। तो कपिल देव त्रिपाठी जी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के नए सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। वह संजय कोठारी का स्थान लेंगे। संजय कोठारी क्या है, जिन्होंने फरवरी में मुख्य सतर्कता आयुक्त के रूप में चुना गया था। संजय कोठारी को मुख्य सतर्कता आयुक्त के रूप में चुना गया था। आरबीआई ने एन कमाकोदी की सिटी यूनियन बैंक लिमिटेड में पुनर्नियुक्ति को मंजूरी दी है। सिटी यूनियन बैंक लिमिटेड ने एन कमाकोदी को पुनः अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया। उनकी नियुक्ति अगले तीन साल के लिए की गई है, जो एक मई 2020 से प्रभावी होगी और अगले एक मई दो हज़ार दो, सॉरी, एक मई 2020 से अगले तीन साल के लिए उनको नियुक्त किया गया। तो बात करें दोस्तों सिटी यूनियन बैंक की, इसके एमडी और सीईओ हो गए एन कमाकोदी और इसकी स्थापना इकतीस अक्टूबर 1904 में की गई थी। इकतीस अक्टूबर 1904 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय जो है वो तमिलनाडु के कुंभकोणम में स्थित है। मुख्यालय का इसका तमिलनाडु के कुंभकोणम में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट है अपना हवा हुआवेई इंडिया के नए सीईओ दोस्तों डेविड ली है। डेविड ली को भारत में हुआवेई टेलीकॉम का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट बनता है अपना क्वेश्चन, I M M A के नए अध्यक्ष Rakesh Sharma. I M M A क्या है दोस्तों? International motorcycling manufacturers association. I international M motorcycle, फिर से एम मैन्युफैक्चरर्स ए एसोसिएशन ने बजाज ऑटो के कार्यकारी निर्देशक राकेश शर्मा को दो साल के लिए, दो साल के कार्यकाल के लिए अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, अभी अपने पढ़ा था संजय कोठारी जी। तो संजय कोठारी जी ने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ले ली है। इससे पहले वह राष्ट्रपति जी के सचिव थे। नेक्स्ट है दोस्तों अपना हुडको के नए सीएमडी शिवदास मीणा। शिवदास मीणा आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के अतिरिक्त सचिव शिवदास मीणा को तत्काल प्रभाव से छह छह महीने की अवधि के लिए आवास और शहरी विकास निगम हुडको का अध्यक्ष एवं प्रबंध निर्देशक नियुक्त किया गया है। तो बात करें दोस्तों हुडको की, तो ये तो हो गया दोस्तों शिवदास मीणा को अध्यक्ष एवं प्रबंध निर्देशक बनाया गया है। हुडको है दोस्तों आवास और शहरी विकास निगम, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और इसकी स्थापना दोस्तों 1970 में की गई थी। हुडको की स्थापना साल 1970 में की गई थी। नेक्स्ट है दोस्तों अपना भारत ने कतर और बहरीन में नए राजदूत नियुक्त किए। आपको ध्यान रखने हैं दोनों कि कतर में किसको नियुक्त किया है और बहरीन में किसको भारत ने नया राजदूत नियुक्त किया। तो दोस्तों दीपक मित्तल को इन्होंने कतर में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। वही पीयूष श्रीवास्तव को बहरीन में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। तो ध्यान रखना है दीपक मित्तल को कतर में और पीयूष श्रीवास्तव को बहरीन में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है।
बात कर लेते हैं दोस्तों कतर की, तो कतर की राजधानी है दोस्तों दोहा और मुद्रा वहाँ पे वहाँ की है कतरी रियाल और प्रधानमंत्री है शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ अल थानी। और वही बात करते हैं दोस्तों बहरीन की, तो बहरीन की राजधानी है मनामा और मुद्रा वहाँ की है बहरीन दिनार और वहाँ के राजा है दोस्तों हमद बिन ईसा अल खलीफा। हमद बिन ईसा अल खलीफा वहाँ के राजा है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना पूर्व वित्त सचिव राजीव कुमार बने पीईएसबी के नए अध्यक्ष। पीईएसबी क्या है? पब्लिक एंटरप्राइजेज सिलेक्शन बोर्ड। तो पूर्व वित्त सचिव राजीव कुमार को तीन साल के कार्यकाल के लिए लोक उद्यम चयन बोर्ड, लोक उद्यम चयन board, public enterprises selection board का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वह कपिल देव त्रिपाठी का स्थान लेंगे, जिन्होंने हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के सचिव का पदभार संभाला है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना टी एस त्रिमूर्ति होंगे संयुक्त राष्ट्र में भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि। तो केंद्र सरकार ने टी एस त्रिमूर्ति को संयुक्त राष्ट्र में भारत का अगला प्रतिनिधि यानी राजदूत यानी स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है। वह सैयद अकबरुद्दीन का स्थान लेंगे। तो ध्यान रखना दोस्तों, टी एस त्रिमूर्ति को, टी एस त्रिमूर्ति को स्थायी प्रतिनिधि के रूप में संयुक्त राष्ट्र में भारत के प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है। बात कर लेते हैं दोस्तों संयुक्त राष्ट्र की। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में की गई थी और इसके महासचिव एंटोनिया गुटरेस जो पुर्तगाल से संबंधित है, सॉरी जो पुर्तगाल के है। और संयुक्त राष्ट्र दिवस दोस्तों 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसकी स्थापना दोस्तों 1945 में हुई थी, लेकिन इसका जो दिवस है वो 1948 से मनाया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना पीएनबी हाउसिंग के अंतरिम एमडी और सीईओ नीरज व्यास। नीरज व्यास को आठ महीने की अवधि के लिए पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड के अंतरिम प्रबंध निर्देशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के पद पर नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो अपना वीडियो चल रहा है दोस्तों, इसके अंदर अप्रैल महीने के पूरे महीने के करंट अफेयर को इसके अंदर शामिल किया गया है। और यदि दोस्तों आपने आपको जनवरी महीने का, फरवरी महीने का और मार्च महीने का करंट अफेयर चाहिए और उसका एक ही वीडियो है दोस्तों, जनवरी महीने का एक वीडियो है, फरवरी महीने का एक वीडियो है और मार्च महीने का एक वीडियो है, तो आप इस चैनल की प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको ये सारे जो जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल का ये सारे वीडियो आपको एक साथ वहाँ पर मिल जाएंगे। तो आपको एक साथ तैयारी करने में आपको कंटेंट ढूंढने में आपको दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों आप ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लग रहा है, कमेंट बॉक्स में टाइप करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लग रहा है, कंटेंट कैसा लग रहा है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और एक, एक लाइक ज़रूर दोस्तों इस वीडियो को कीजिए।
इसके बाद में दोस्तों बैंकिंग और अर्थव्यवस्था से संबंधित जो भी अपने CURRENT AFFAIRS है अपन उसका अध्ययन अपन यहाँ पे करने वाले हैं। तो बैंकिंग और अर्थव्यवस्था की बात करें दोस्तों तो सबसे पहले एसबीआई ने इंडिया इनेक्स पर 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ग्रीन बॉन्ड को सूचीबद्ध किया है। तो भारतीय स्टेट बैंक ने बीएसई के India international exchange India INX पर 100 मिलियन डॉलर जो लगभग 750 करोड़ रुपए होते हैं के ग्रीन बॉन्ड हाल ही में सूचीबद्ध की है। तो एसबीआई की बात करें दोस्तों, भारतीय state bank SBI state bank of India, इसके अध्यक्ष वर्तमान में रजनीश कुमार जी और इसका मुख्यालय जो है वो मुंबई में स्थित है और इसकी स्थापना 1 जुलाई 1955 में की गई थी। 1 जुलाई 1955 में एसबीआई की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है दोस्तों अपना संयुक्त राष्ट्र ने वित्त वर्ष 2021 में साल 2021 में भारत की जीडीपी को घटाकर 4.8% रहने का हाल ही में अनुमान लगाया है। तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा एशिया और प्रशांत पर आर्थिक और सामाजिक सर्वेक्षण UN economic and social survey of Asia and the Pacific ESCAP report में वित्त वर्ष 2021 के लिए भारत की जीडीपी का अनुमान 4.8% रखा है। संयुक्त राष्ट्र की इस रिपोर्ट का जो शीर्षक है वह है economic and social survey of Asia and the Pacific 2020 towards sustainable economies. वही बात करें दोस्तों अपन संयुक्त राष्ट्र की, तो संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित है और इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में की गई थी। स्थापना इसकी 24 अक्टूबर 1945 में की गई थी और इसके महासचिव है दोस्तों एंटोनिया गुटेरेस। एंटोनिया गुटेरेस इसके महासचिव है जो पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं और 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है, जो संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाने की शुरुआत 1948 से की गई थी। आरबीआई का ट्विटर अभियान। आरबीआई ने ग्राहकों को सुविधाजनक और सुरक्षित भुगतान विकल्प डिजिटल पेमेंट सुविधा को अपनाने का आग्रह करने के लिए एक ट्विटर अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान के माध्यम से आरबीआई ने ग्राहकों से नेफ्ट, आईएमपीएस, यूपीआई और बीबीपीएस जैसे कई डिजिटल भुगतान विकल्प को अपनाने के लिए कहा है, जो चौबीस गुणा सात उपलब्ध है, यानी यानी twenty four into seven hours ये सुविधा उपलब्ध रहेगी। नेक्स्ट है दोस्तों, आरबीआई ने Mapusa urban cooperative bank of Goa limited का लाइसेंस रद्द कर दिया है। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा Mapusa urban cooperative bank of Goa limited का लाइसेंस रद्द कर दिया गया। केंद्रीय बैंक द्वारा आदेश जारी किया गया जिसमें बैंक के 16 अप्रैल 2020 से प्रभावी रूप से बैंकिंग व्यवसाय करने पर रोक लगाई गई है। इस प्रकार अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के बैंकिंग व्यवसाय पर पाबंदी लगा दी गई है, जिसमें बैंकिंग अनुमति अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा छप्पन के तहत तत्काल प्रभाव से जमा की गई धनराशि पुनर्भुगतान के साथ साथ धारा फाइव बी में बताई गई जमा राशि भी शामिल है।
म्यूचुअल फंड कंपनियों को आरबीआई पचास हज़ार करोड़ रुपए देगा। पचास हज़ार करोड़ रुपए दिए जाएंगे म्यूचुअल फंड कंपनियों को आरबीआई के द्वारा। हाल ही में पूंजी बाजार में कोरोना वायरस के कारण अस्थिरता के कारण म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में लिक्विडिटी का संकट मंडरा रहा है, जिसके चलते देश की अग्रणी mutual fund house Franklin Templeton India द्वारा सिक्स डेट फंड स्कीम बंद कर दी गई है, जिससे म्यूचुअल फंड निवेशकों में घबराहट का माहौल था। इस संकट को कम करने के लिए आरबीआई ने, ये सोमवार टाइप हो गया पे, आरबीआई ने भारतीय रिजर्व बैंक ने म्यूचुअल फंड कंपनियों को पचास हज़ार करोड़ रुपए दिए जाने की घोषणा की है। यह सहयोग तरलता को बनाए रखने के लिए दिया जा रहा है। वही बात करते हैं दोस्तों आरबीआई की। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक, इसके गवर्नर है वर्तमान में शक्तिकांत दास जी, जो 25वें नंबर के गवर्नर है और इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 में कलकत्ता में की गई थी। कलकत्ता में इसकी स्थापना की गई थी 1 अप्रैल 1935 को और कलकत्ता से फिर इसको उन्नीस सौ सैंतीस में इसके हेडक्वार्टर को मुंबई में शिफ्ट किया गया था। एसीसी ने बैंक बोर्ड ब्यूरो के सदस्यों को कार्यकाल दो साल के लिए बढ़ाने को मंजूरी दी है। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति एसीसी ने 11 अप्रैल 2020 को समाप्त होने वाले सभी सदस्यों के कार्यकाल और बैंक बोर्ड ब्यूरो बीबीबी के वर्तमान अंशकालिक पार्ट टाइम अध्यक्ष के कार्यकाल को दो साल के लिए आगे बढ़ाने को मंजूरी दी है। बैंक बोर्ड ब्यूरो क्या है दोस्तों? इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है और इसका गठन फरवरी 2016 में किया गया था। बैंक बोर्ड ब्यूरो का गठन कब किया गया दोस्तों? फरवरी 2016 में इसका गठन किया गया था। Bank board bank board bureau को सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों और वित्तीय संस्थानों में शीर्ष पदों के लिए उम्मीदवार तय करने की जिम्मेदारी सौंपी गई है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना बैंकिंग प्लेटफॉर्म है डीजी गेन। डीजी गेन एक बैंकिंग प्लेटफॉर्म है। क्या है ये? जन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने एक digital banking platform DigiGen launch किया है, जहां ग्राहक डिजिटल रूप से कभी भी कहीं भी बचत या सावधि जमा खोलने में सक्षम होंगे। नेक्स्ट है अपना महाबलेश्वर एमएस कर्नाटक बैंक के दोबारा एमडी और सीईओ नियुक्त किए गए हैं। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने कर्नाटक बैंक को अगले तीन वर्षों के लिए महाबलेश्वर एमएस को एमडी और सीईओ के रूप में पुनः नियुक्त किया है। नेक्स्ट है अपना पीबीओसी ने एचडीएफसी में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है। तो People's Bank of China PBOC, People's Bank of China ने Housing Development Finance Corporation Limited HDFC में अपनी हिस्सेदारी पॉइंट आठ परसेंट से बढ़ाकर एक पॉइंट जीरो एक परसेंट कर दी है। हिस्सेदारी बढ़ाने की प्रक्रिया सेकेंडरी मार्केट लेन देन के रूप में की गई। इस लेन देन के बाद एच एच डी एफ सी में पीपल्स बैंक ऑफ चाइना की हिस्सेदारी की कीमत दो हज़ार नौ सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की हो गई है। एडीबी ने अपने कोविड नाइन्टीन रिस्पांस पैकेज को बढ़ाकर 20 बिलियन डॉलर का किया है। एडीबी ने जारी किए अपने कोविड नाइन्टीन रिस्पांस पैकेज की राशि को बढ़ाकर 20 बिलियन डॉलर 20 बिलियन डॉलर करने का ऐलान किया। इससे पहले एडीबी ने कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए मार्च 2020 में 6.5 बिलियन डॉलर के कोविड नाइन्टीन रिस्पांस पैकेज की घोषणा की थी। एडीबी की बात करें, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसके अध्यक्ष वर्तमान में मात्सुगु असकावा। इसका गठन 19 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में किया गया था और इसका मुख्यालय फिलीपींस के मनीला शहर में स्थित है और इसके अड़सठ देश इसके वर्तमान में सदस्य देश है। आरबीआई ने कोविड नाइन्टीन के प्रभाव को कम करने के लिए नए उपायों का घोषणा की है। भारतीय रिजर्व बैंक ने प्रमुख घोषणाओं में तत्काल प्रभाव से चल निधि समायोजन सुविधा एलएएफ के तहत रिवर्स रेपो दर में 25 बेसिस अंकों की कटौती की, चार इसे चार परसेंट से घटाकर तीन पॉइंट सात पाँच परसेंट करने का निर्णय आरबीआई द्वारा लिया गया है। तो वर्तमान में दोस्तों ये जो दरें है वो इस प्रकार से रहेगी। अब रेपो दर है वो चार पॉइंट चार जीरो परसेंट है। रिवर्स रेपो दर को चार से पहले चार थी लेकिन उसको घटाकर तीन पॉइंट सात पाँच परसेंट कर दिया गया है। बैंक दर चार पॉइंट छः पाँच परसेंट है और सीमांत स्थायी सुविधा एम एस एफ दर छः पॉइंट सॉरी चार पॉइंट छः पाँच परसेंट है। H D F C bank safety grid अभियान, H D F C bank safety grid अभियान H D F C bank ने सार्वजनिक स्थानों पर सोशल डिस्टेंसिंग को बढ़ावा देने के लिए H D F C bank safety grid अभियान आरंभ किया है। बैंक ने लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए अपने लोगों के बाहरी ग्रिड का उपयोग करते हुए जो कि जो विश्वास का पर्याय है एक निशान बनाया है। वॉइस बैंकिंग सेवा, industrial credit and investment corporation of India bank ने अपने ग्राहकों के लिए अमेजन एलेक्सा और गूगल असिस्टेंट पर वॉइस बैंकिंग सेवाओं की एक नई सुविधा शुरू की है। यह सेवा ग्राहकों को बैंक विद their voice अपनी आवाज़ के माध्यम से बैंकिंग संबंधित प्रश्नों के जवाब, खातों में मौजूद राशि एवं लेन देन की जानकारी और क्रेडिट कार्ड देय तिथि जैसी कई अन्य जानकारी हासिल करने में सक्षम बनाएगी। नेक्स्ट है दोस्तों अपना सिंगापुर के कैलेडियम इन्वेस्टमेंट ने बंधन बैंक में अपनी हिस्सेदारी को बढ़ाकर चार पॉइंट चार नौ परसेंट कर दिया गया है। सिंगापुर के कैलेडियम इन्वेस्टमेंट ने बंधन बैंक की अपनी हिस्सेदारी को एक प्रतिशत बढ़ाकर, सॉरी एक ये थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पे, उसको बढ़ाकर चार पॉइंट चार नौ परसेंट कर दिया है। इसके साथ अब Caladium investment P T E P T E limited के पास अब बंधन बैंक के सात पॉइंट दो करोड़ शेयर हो गए हैं। नेक्स्ट है दोस्तों बैंकिंग उद्योग को जन उपयोगी सेवा घोषित किया गया भारत सरकार के द्वारा। बैंकिंग उद्योग को जन सेवा, जन उपयोगी सेवा घोषित किया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत सरकार ने औद्योगिक विवाद कानून के प्रावधानों के अंतर्गत बैंकिंग उद्योग को जन उपयोगी सेवा के रूप में घोषित किया है। श्रम मंत्रालय द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार बैंकिंग उद्योग को छः महीने की अवधि यानी 21 अक्टूबर 2020 तक के लिए जन उपयोगी सेवा घोषित किया गया है।
India ratings and research agency ने भारत की जीडीपी ग्रोथ को घटाकर 1.9 परसेंट किया है। Credit rating agency India ratings and research INRA ने अपना, अपनी ताज़ा रिपोर्ट में वित्तीय वर्ष 2020-21 2021 के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी ग्रोथ को घटाकर 1.9 परसेंट कर दिया गया है। इससे पहले रेटिंग एजेंसी ने मार्च 2020 में भारत वित्तीय वर्ष 2021 की जीडीपी ग्रोथ जीडीपी ग्रोथ 3.6 परसेंट रहने का अनुमान लगाया था। तो दोस्तों ये ध्यान रखना आपको, इसने 3.6 परसेंट से घटाकर इसको 1.9 परसेंट कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना इंडियन ओवरसीज बैंक ने एसएसजी के लिए एक विशेष ऋण सेवा शुरू की है। इंडियन ओवरसीज बैंक आईओबी द्वारा स्वयं सहायता समूह के लिए एक विशेष ऋण योजना शुरू की गई। आईओबी ने कोविड 19 द्वारा उत्पन्न कठिनाइयों का समाधान करने के लिए स्वयं सहायता समूह की सहायता के लिए यह पहल की है। क्रिसिल ने वित्त वर्ष 21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ को 3.5 परसेंट से घटाकर 1.8 परसेंट कर दिया गया है। रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी विकास दर के अपने पहले लगाए गए पूर्वानुमान 3.5 परसेंट को अब कम करके 1.8 परसेंट कर दिया है। तो क्रिसिल की बात करें दोस्तों तो क्रिसिल के सीईओ है वर्तमान में आशु सुयस और मुख्य अर्थशास्त्री इसके धर्मकीर्ति जोशी और मुख्यालय इसका महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है अपना दोस्तों मूडीज। मूडीज ने भारत के जीडीपी पूर्वानुमान को 2.5 परसेंट से घटाकर 0.2 परसेंट कर दिया गया है। मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने मार्च में कैलेंडर वर्ष 2020 के लिए लगाए भारत के अनुमान जीडीपी ग्रोथ अनुमान 2.5 परसेंट को घटाकर 0.2 परसेंट कर दिया गया है। साथ ही मूडीज ने 2021 में भारत की जीडीपी विकास दर 6.2 परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। मूडीज द्वारा केवल चीन, भारत और इंडोनेशिया के लिए 2020 का आर्थिक विकास अनुमान लगाया गया। मूडीज ने यह कटौती कोरोना वायरस महामारी के कारण लगे देशव्यापी लॉकडाउन से भारत में पड़ने वाले आर्थिक प्रभाव के चलते की है। बात करें दोस्तों अपन मूडीज की, तो मूडीज अमेरिका की रेटिंग एजेंसी है जिसकी स्थापना जॉन मूडी ने 1909 में की थी। तो ध्यान रखना दोस्तों, मूडीज के संस्थापक कौन है? जॉन मूडी है। मूडीज के संस्थापक जॉन मूडी है और इसकी स्थापना 1909 में की गई थी और इसका मुख्यालय है वो संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में इसका मुख्यालय स्थित है और इसके सीईओ है दोस्तों Raymond W McDaniel junior. Raymond W McDaniel junior इसके सीईओ है। इसके बाद में आता है दोस्तों अपना समझौता और व्यापार। समझौता और व्यापार से संबंधित जो भी अपने CURRENT AFFAIRS है उनका अध्ययन अपन इन स्लाइडों में आगे करेंगे। दोस्तों यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों सबसे पहले अपना भारत पे और आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने साझेदारी की है। भारत में ने कोविड 19 को कवर करने वाली करने वाले बीमा की सुविधा देने के लिए ICICI Lombard general insurance company limited के साथ साझेदारी की। यह बीमा सुविधा दुकानदारों के लिए शुरू की गई है जो कोरोना वायरस के प्रकोप के कारण आर्थिक रूप से सबसे अधिक प्रभावित हुई है। नेक्स्ट है दोस्तों डोमिनोज एसेंशियल सेवा। डोमिनोज पिज़्ज़ा ने डोमिनोज एसेंशियल सेवा लॉन्च करने के लिए आईटीसी फूड्स के साथ साझेदारी की है। डोमिनोज एसेंशियल सेवा के जरिए आईटीसी फूड्स द्वारा रोज़मर्रा की आवश्यक वस्तुएँ डोमिनोज के डिलीवरी नेटवर्क के माध्यम से लोगों तक पहुंचाई जाएगी। नेक्स्ट है दोस्तों अपना उबेर। कोविड 19 के उपचार में लगे स्वास्थ्य कर्मियों के आने जाने में मदद करेगा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवा में लगे स्वास्थ्य कर्मियों को आवाजाही की सुविधा प्रदान करने के लिए उबेर के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते के अंतर्गत उबेर कोविड 19 रोगियों के उपचार में लगे स्वास्थ्य सेवा कर्मियों को परिवहन सेवाएँ प्रदान करेगा। कोरोना केयर बीमा पॉलिसी। कोरोना केयर बीमा पॉलिसी फ़ोन पे ने बजाज एलियंस जनरल इंश्योरेंस के साथ मिलकर कोरोना वायरस हॉस्पिटलाइजेशन बीमा पॉलिसी कोरोना केयर शुरू करने की घोषणा की है। PhonePe users phone PhonePe users PhonePe app पर माई मनी सेक्शन पर जाकर अपने लिए कोरोना वायरस पॉलिसी खरीद सकते हैं। फ़ोन पे की दोस्तों बात करें तो फ़ोन पे की स्थापना दिसंबर 2015 में की गई थी और फ़ोन पे के सीईओ है समीर निगम। समीर निगम फ़ोन पे के सीईओ है और फ़ोन पे का जो मुख्यालय है वो कर्नाटक के बेंगलुरु में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट अपना एल एंड टी ने उन्नत आईटी नेटवर्क स्थापित करने के लिए भारतीय सेना के साथ समझौता किया है। Larsen and Toubro L and T ने नेटवर्क ऑफ स्पेक्ट्रम के अंतर्गत सुरक्षा बलों के नेटवर्क को संचालित करने के लिए एक उन्नत आईटी सक्षम प्रणाली स्थापित करने के लिए भारतीय सेना के साथ समझौते पर हस्ताक्षर की है। आईआईएल ने कोविड 19 वैक्सीन तैयार करने के लिए ग्रिफिथ विश्वविद्यालय के साथ साझेदारी की। हैदराबाद स्थित इंडियन इम्यूनोलॉजिकल लिमिटेड आईआईएल ने कोविड 19 के लिए वैक्सीन विकसित करने के लिए ऑस्ट्रेलिया के ग्रिफिथ विश्वविद्यालय के साथ साझेदारी की है। आईआईएल और ग्रिफिथ विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक मिलकर नवीनतम कोडन डी ऑप्टिमाइजेशन तकनीक का उपयोग करके live attenuated SARS S A R S C O V two vaccine या कोविड नाइन्टीन वैक्सीन विकसित करेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों अपना हिंदुस्तान यूनिलीवर ने भारत में कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने के लिए यूनिसेफ के साथ समझौता किया है। हिंदुस्तान यूनिलीवर ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए भारत के प्रयासों में भारत सरकार के प्रयासों में सहयोग करने के लिए संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ के साथ साझेदारी की। इस साझेदारी का उद्देश्य कोविड नाइन्टीन महामारी के खिलाफ नागरिकों को जागरूक करना और उन्हें सशक्त बनाने के लिए जनसंचार अभियान शुरू करना है।
नेक्स्ट है अपना दोस्तों, फ्लिपकार्ट ने हेल्थ इंश्योरेंस शुरू करने के लिए आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के साथ साझेदारी की है। फ्लिपकार्ट प्राइवेट लिमिटेड ने कोरोना वायरस को कवर करने वाली दो नई हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी शुरू की। उन पॉलिसियों का नाम है कोविड नाइन्टीन प्रोटेक्शन कवर और digital illness group insurance. Next है दोस्तों अपना कोरोफ्लू वैक्सीन। कोरोफ्लू वैक्सीन क्या है दोस्तों? भारत बायोटेक ने अमेरिका की कंपनी फ्लूगेन और यूनिवर्सिटी ऑफ विस्कॉन्सिन मेडिसिन के साथ मिलकर कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए कोरोफ्लू नामक वैक्सीन तैयार करने के लिए समझौता किया है। कोरोफ्लू को फ्लूगेन की बैकबोन कही जाने वाली flu vaccine M two S R के जरिए तैयार किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना भोगापुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। भोगापुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा G M R airports limited Andhra Pradesh में भोगापुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का निर्माण और संचालन करेगा। आंध्र प्रदेश सरकार ने भोगापुरम में ग्रीनफील्ड अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के निर्माण के लिए जी एम आर एयरपोर्ट्स लिमिटेड को लेटर ऑफ अवार्ड जारी किया है। वही दोस्तों अगला क्वेश्चन बनता है अपना, येस बैंक ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के साथ अपनी व्यापारिक साझेदारी का विस्तार किया है। येस बैंक ने मैक, मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के साथ अपने व्यापारिक समझौते को बढ़ाने की घोषणा की। इस करार को अगले पाँच साल के लिए इन्होंने बढ़ाया है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है अपना, Tata A I A I A life insurance ने कोविड नाइन्टीन से संबंधित अतिरिक्त लाभ प्रदान करने की घोषणा की। Tata A I A life insurance, Tata A I A life insurance ने अपने पॉलिसी धारकों और एजेंटों को बिना किसी अतिरिक्त लागत के कोविड नाइन्टीन से संबंधित सेवाएं देने की घोषणा की है, जिसके साथ टाटा ए आई ए इस प्रकार की सेवाओं का विस्तार करने वाली भारत की पहली जीवन बीमा कंपनी बन गई है। भारत की पहली जीवन बीमा कंपनी बन गई है ऐसा करने वाली। तो नेक्स्ट है अपना टीवीएस मोटर कंपनी ने स्पोर्ट्स मोटरसाइकिल ब्रांड नॉर्टन का अधिग्रहण किया है। टीवीएस मोटर कंपनी की मोटर कंपनी की विदेशों में स्थिति सहयोगी company TVS motor Singapore PT limited ने ब्रिटेन के सबसे प्रतिष्ठित स्पोर्ट्स मोटरसाइकिलिंग ब्रांड नॉर्टन का अधिग्रहण कर लिया है। प्रतिष्ठित स्पोर्टिंग मोटरसाइकिल ब्रांड का अधिग्रहण 16 मिलियन पाउंड में किया गया। 16 मिलियन पाउंड में इसका अधिग्रहण किया गया है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन अपना, फिच ने भारत की जीडीपी वृद्धि के अनुमान को घटाकर 1.8 परसेंट कर दिया है। रेटिंग एजेंसी फिच सॉल्यूशंस ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत के आर्थिक विकास पूर्वानुमान को घटाकर 1.8 परसेंट कर दिया है। फिच सॉल्यूशन ने कोविड 19 प्रकोप के कारण अर्थव्यवस्था में बड़े पैमाने पर आय में होने वाले नुकसान को ध्यान में रखते हुए अपने पहले के अनुमान 4.6 परसेंट में कटौती की है। इसके अलावा फिच सॉल्यूशन ने चीन की अर्थव्यवस्था पर बिगड़ते वैश्विक आर्थिक दृष्टिकोण के प्रभाव को देखते हुए वित्त वर्ष 2020 के लिए चीन के जीडीपी पूर्वानुमान को 2.6 परसेंट से घटाकर 1.1 परसेंट कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना पेटीएम पेमेंट्स बैंक ने मास्टर कार्ड के साथ समझौता किया है। Paytm payments bank limited PPBL ने वर्चुअल और फिजिकल डेबिट कार्ड जारी करने के लिए मास्टर कार्ड के साथ समझौता किया। इस कार्ड से ग्राहक सुरक्षित ऑनलाइन लेन देन, दुकानों में भुगतान करने सहित एटीएम से नकदी निकालने में भी सक्षम होंगे। पीपीबीएल की इस साझेदारी का मुख्य उद्देश्य वित्त वर्ष 2020-21 इक्कीस में 10 मिलियन से अधिक डिजिटल डेबिट कार्ड जारी करना है। वही दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें तो फेसबुक ने खरीदी रिलायंस जियो की 9.99 परसेंट हिस्सेदारी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि फेसबुक ने रिलायंस जियो की लगभग 10 परसेंट हिस्सेदारी खरीद ली है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और अमेरिका की टेक दिग्गज फेसबुक ने रिलायंस जियो यानी रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की दूरसंचार कंपनी में 9.99 परसेंट हिस्सेदारी खरीदी है। फेसबुक ने यह 9.99 परसेंट हिस्सेदारी 5.7 बिलियन अमेरिकी डॉलर लगभग तैंतालीस हज़ार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ रुपए में खरीदी है। जियो प्लेटफॉर्म्स फोन एवं डेटा इकाई रिलायंस जियो इन्फोकॉम का हिस्सा है, जिसमें जियो मार्ट, जियो सावन, जियो सिनेमा जैसे कई अन्य डिजिटल ऐप शामिल है। पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस ने पिचहत्तर मिलियन डॉलर का निवेश जुटाने के लिए जेआईसीए के साथ साझेदारी की है। Punjab national bank housing finance ने पिचहत्तर मिलियन डॉलर का निवेश जुटाने के लिए जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी के साथ साझेदारी की। इस इस साझेदारी के साथ जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी की भारत के हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर में पहली फंडिंग भी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना रिचार्ज साथी कार्यक्रम। रिचार्ज साथी कार्यक्रम वोडाफोन आइडिया ने पेटीएम के साथ मिलकर रिचार्ज साथी कार्यक्रम की शुरुआत की है। इस कार्यक्रम से निजी और छोटे व्यवसाय को अतिरिक्त आय अर्जित करने में मदद मिलेगी। साथ ही वोडाफोन आइडिया रिचार्ज ज़्यादा रिचार्ज के लिए मर्चेंट पार्टनर्स को एक सुनिश्चित कैशबैक भी देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एयरटेल ने नोकिया के साथ अपनी नेटवर्क क्षमता को बढ़ाने के लिए साझेदारी की है। नोकिया और भारती एयरटेल ने भारती एयरटेल की नेटवर्क क्षमता को बढ़ाने के लिए लगभग एक बिलियन डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए। दोनों कंपनियों द्वारा भारत में नौ सर्किलों में नोकिया के सन सॉल्यूशन सॉल्यूशन को स्थापित करने के लिए बहुवर्षीय समझौते पर हस्ताक्षर हाल ही में किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना Axis bank Max Life insurance में करेगा उनतीस परसेंट हिस्सेदारी का अधिग्रहण। एक्सिस बैंक ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस में उनतीस परसेंट अतिरिक्त हिस्सेदारी खरीदने का फैसला किया है। यह सौदा करीब पंद्रह सौ बानवे करोड़ रुपए की अनुमानित राशि का होगा।
इसके बाद में दोस्तों अपना टॉपिक आता है विज्ञान और तकनीक से संबंधित जो भी करंट है अप्रैल महीने का, उसका अध्ययन अपन यहाँ करेंगे। दोस्तों यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों अप्रैल महीने के पूरे मंथ का CURRENT AFFAIRS यहाँ पे शामिल किया गया है। दोस्तों इस विज्ञान एवं तकनीक संबंधित वाले टॉपिक में पहला क्वेश्चन अपन ने लिया है सनराइज मिशन का। सनराइज मिशन क्या काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। National Aeronautics and Space Administration जो नासा है, National Aeronautics and Space Administration NASA ने इसको शुरू किया है। नासा ने एक नए mission sun radio interferometer space experiment sunrise की घोषणा की। तो सनराइज का फुल फॉर्म है दोस्तों sun radio interferometer space experiment. Sunrise mission में इस अध्ययन पर सनराइज मिशन में इस पर अध्ययन किया जाएगा कि सूर्य कैसे ऊर्जा उत्पन्न और विशाल अंतरिक्ष मौसम तूफानों को अन्य ग्रहों के अंतरिक्ष में छोड़ता है। मिशन का नेतृत्व एन आर्बर के मिशिगन विश्वविद्यालय के जस्टिन केस पर करेंगे तथा जिसका प्रबंधन नासा की जेट प्रोपेल्शन लेबोरेटरी जेपीएल द्वारा किया जाएगा। नासा ने साल 2024 तक चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहला मानव शिविर आर्टेमिस स्थापित करने की योजना की घोषणा की है। नासा वर्तमान में आर्टेमिस कार्यक्रम पर काम कर रहा है, जिसका उद्देश्य 2024 तक चंद्रमा पर मनुष्यों को उतारना है। नासा की NASA plan for sustainable lunar exploration and development शीर्षक रिपोर्ट में इस बात की विस्तृत जानकारी दी गई है कि अंतरिक्ष एजेंसी कैसे 2024 तक मून लैंडिंग मिशन को पूरा करेगी। नेक्स्ट है दोस्तों हाई प्रेशर वेंटिलेटर वीटल, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। हाई प्रेशर वेंटिलेटर वीटल है। National Aeronautics and Space Administration NASA ने कोविड 19 मरीजों का इलाज करने के लिए वीटल नामक एक उच्च दाब वाला वेंटिलेटर विकसित किया है। हाई प्रेशर वेंटिलेटर विकसित किया है नासा ने, जिसको नाम दिया उन्होंने वीटल का। वीटल की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? Ventilator intervention technology accessible local. Ventilator intervention intervention technology accessible local, तो ये वीटल को नासा ने विकसित किया है। नेक्स्ट है अपना हब्बल टेली टेलीस्कोप ने अंतरिक्ष में अपने 30 साल पूरे किए हैं। नासा के हब्बल स्पेस टेलीस्कोप ने 25 अप्रैल 2020 को ऑर्बिट में अपना 30वां साल पूरा कर लिया है। इस टेलीस्कोप को United United States Space Agency NASA द्वारा यूरोपीय स्पेस एजेंसी ईएसए के सहयोग से इसको उस समय बनाया गया था। बात करते हैं दोस्तों नासा की, क्योंकि अपने जो पिछले तीन चार क्वेश्चन पढ़े हैं वो नासा से रिलेटेड पढ़े हैं, तो अपन नासा के बारे में भी अपन को नॉलेज होना चाहिए कि नासा है क्या। नासा दोस्तों National Aeronautics and Space Administration इसकी फुल फॉर्म है। इसका मुख्यालय अमेरिका के वाशिंगटन डीसी शहर में स्थित है और इसकी स्थापना उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना की गई थी और इसके वर्तमान में जो प्रशासक है, एडमिनिस्ट्रेशन है, वो है जिम ब्रिडेनस्टाइन। जिम ब्रिडेनस्टाइन वर्तमान में नासा के प्रशासक है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण जैविक सूट। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण नामक एक जैविक सूट तैयार किया गया है। डीआरडीओ द्वारा कोविड 19 से मुकाबला करने वाले मेडिकल, पैरामेडिकल और अन्य कर्मियों को जानलेवा वायरस से सुरक्षित रखने के लिए एक जैविक सूट को तैयार किया गया। तो दोस्तों ये ध्यान रखना है, जो डीआरडीओ है अपना रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, इसने व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण नामक एक जैविक सूट हाल ही में तैयार की है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट विकसित किया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों कोवसेक कियोस्क। कोवसेक कियोस्क क्या है? रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने कोविड 19 नमूना संग्रह करने के लिए कोवसेक कियोस्क विकसित किया है। विकसित किया यह नया कियोस्क संक्रमण फैलने के खतरे को, खतरे के बिना नमूने नमूनों को इकट्ठा करने में सक्षम होगा, जो देश में कोरोना वायरस से निपटने में मदद करेगा। बात करें दोस्तों डीआरडीओ की, क्योंकि पिछले दो तीन क्वेश्चन अपन डीआरडीओ से रिलेटेड पढ़े हैं, तो डीआरडीओ का अपन अध्ययन कर लेते हैं। डीआरडीओ क्या है दोस्तों? Defence research and development organisation. Defence research and development organisation दोस्तों होता है कि एग्जाम में जो CURRENT AFFAIRS आता है उसके साथ साथ जो CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड पॉइंट होते हैं उसके बारे में भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो अपन CURRENT AFFAIRS पढ़ते हैं इस यूट्यूब इस यूट्यूब चैनल के अंदर, तो उस CURRENT AFFAIRS के रिलेटेड जो टर्म्स बनते हैं उनको भी अपन टच करने की कोशिश करते हैं, ताकि अपन को एग्जाम में करंट जीके की इस वीडियो के साथ जो करंट जीके है, करंट जीके के साथ साथ अपन को और जीके भी अपन को याद होता रहे। तो दोस्तों डीआरडीओ के बारे में बात कर रहे थे अपन, defence research and development organisation, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, इसके अध्यक्ष है जी सतीश रेड्डी जी और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी और इसका मुख्यालय दोस्तों नई दिल्ली में स्थित है। तो अध्यक्ष हो गए जी आर जी सतीश रेड्डी जी। स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई और इसका मुख्यालय कहाँ पे है दोस्तों? इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है दोस्तों मेम्ब्रेन ऑक्सीजनरेटर इक्विपमेंट। जेनरिस मेम्ब्रेन्स ने कोविड 19 के मरीजों के उपचार में काम आने वाले मेम्ब्रेन ऑक्सीजनेटर इक्विपमेंट विकसित किया है। इस डिवाइस को सांस फूलना के इलाज के लिए विकसित किया गया, जो कोविड 19 के प्रमुख प्रमुख लक्षणों में से एक है। Shri Chitra Tirunal institute for medical science and technology Bharat सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के तहत एक स्वायत्तशासी संस्थान है। Virtual braille keyboard, virtual braille braille keyboard क्या है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गूगल ने कम दिखाई देने या अंधेपन से ग्रस्त एंड्रॉयड उपयोगकर्ताओं के लिए एक वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड लॉन्च की लॉन्च करने की घोषणा की है। यह नया कीबोर्ड इन लोगों को बिना किसी अतिरिक्त हार्डवेयर के फ़ोन पर टाइप करने में मदद करेगा। तो वर्चुअल ब्रेल कीबोर्ड जो अंधे लोग हैं या जिनको कम दिखाई देता है उनके लिए लॉन्च करने की तैयारी चल रही है। और लॉन्च कौन करेगा दोस्तों? गूगल ये तैयारी कर रहा है। इस कीबोर्ड में एक स्टैंडर्ड सिक्स की की लेआउट का उपयोग किया गया, जिसमें प्रत्येक की सिक्स ब्रेल डॉट्स का प्रतिनिधित्व करती है, जिससे टैप करने पर कोई भी अक्षर या प्रतीक बनाया जा सकता है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों गूगल की। गूगल जो आपको पता है कि आपको जो कुछ जो कुछ भी प्रॉब्लम होती है या आप जो कुछ भी आपको जानना चाहते हो तो आप नेट ऑन करके डायरेक्ट आप गूगल पर सर्च करते हो, वही गूगल है ये। इसका मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित है और इसकी स्थापना दोस्तों चार सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में की गई थी। चार सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसकी स्थापना की गई थी और इसके जो सीईओ है वो कौन है? सुंदर पिचाई इसके वर्तमान में सीईओ है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना स्टेथोस्कोप आयुशंख। स्टेथोस्कोप आयुशंख है वो क्या है ये देखते हैं।
आईआईटी बॉम्बे ने कोविड 19 संक्रमित मरीजों की जांच के लिए आयुषंग नामक एक नया डिजिटल स्टेथोस्कोप विकसित किया है। सामान्य स्टेथोस्कोप से कोरोना वायरस रोगियों की देखभाल करने वाले स्वास्थ्य पेशेवरों को संक्रमण का खतरा बने रहने के मद्देनजर इसको विकसित किया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना विजार विज्ञान संचार पहल कोविड ज्ञान का शुभारंभ किया गया। Tata Institute of Fundamental Research, Indian Institute of Science और टाटा मेमोरियल सेंटर द्वारा कोविड ज्ञान पहल शुरू की गई है। किस कौन किस किसने मिलकर यह कोविड ज्ञान पहल शुरू की है? Tata Institute of Fundamental Research, Indian Institute of Science और टाटा मेमोरियल सेंटर। यह एक बहुसंस्थागत बहुभाषी विज्ञान संचार पहल है जिसे कोविड 19 महामारी के वैज्ञानिक और तथ्यात्मक पहलुओं को सार्वजनिक डोमेन में लाने के लिए इसको शुरू किया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना बग इस, इस बग इस, इस सॉरी दोस्तों, नेक्स्ट है अपना बग सिनफर। बग सिनफर क्या है दोस्तों? पुणे के अगरकर अनुसंधान संस्थान ए आर आई के शोधकर्ताओं रोग के कारणों का तेजी से पता लगाने के लिए बग स्निफर नामक एक उपकरण विकसित किया है। बग स्निफर संवेदनशील और एक कम लागत वाला सेंसर है जिसे रोगजनकों के तेजी से पता लगाने के उद्देश्य से इसको विकसित किया गया है। इस नए विकसित पोर्टेबल डिवाइस से सिर्फ 30 मिनट में एक मिलीलीटर के नमूने के आकार से 10 गुना कम बैक्टीरिया कोशिकाओं से रोग का पता लगाने की क्षमता है। वार्ड बोट, वार्ड बोट क्या है दोस्तों? पंजाब के रोपड़ में स्थित भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी ने आइसोलेशन वार्ड में रखे कोविड 19 मरीजों को बिना किसी के संपर्क में आए दवाइयाँ और भोजन परोसने के लिए वार्ड बोट विकसित किया है और डिजाइन किया है। तो पंजाब के जो रोपड़ में यूनिवर्सिटी संस्थान स्थित है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी, उसने इसको वार्ड बोट को विकसित किया है। इस High speed magnetic RAM, high speed magnetic RAM क्या है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश के मंडी में स्थित भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने एक high speed magnetic random access memory, RAM क्या होती है दोस्तों? रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है। इस मैग्नेटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी पर मौजूदा डेटा स्टोरेज तकनीकों की तुलना में तेज ऊर्जा बचाने और अधिक मात्रा में अधिक डेटा स्टोरेज करने में मदद मिलेगी। तो ध्यान रखना दोस्तों, हाई स्पीड मैग्नेटिक रैम जो विकसित किया है वो आईआईटी मंडी हिमाचल प्रदेश ने इसको विकसित किया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना mobile B S L three V R D L lab, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कोविड 19 नमूनों को इकट्ठा करने वाली भारत की पहली मोबाइल लैब लॉन्च की है। भारत की पहली कोविड 19 नमूनों को एकत्रित करने वाली मोबाइल लैब का नाम ही है दोस्तों ये mobile B S L three V R D L lab. तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस भारत की पहली मोबाइल लैब को लॉन्च किया जो कोविड 19 के नमूनों को इकट्ठा करती है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना Vilokana search engine. Vilokana search engine क्या है? भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी एवं प्रबंधन संस्थान केरल ने एक ए ए एल ए आई अर्थ संबंधी सर्च इंजन विलोकना विकसित किया, जिसका अर्थ है खोजना। आखिरकार बंद हुआ दोस्तों उत्तरी ध्रुव के ऊपर जो ओजोन परत का सबसे बड़ा छेद था, इस जो लॉकडाउन चल रहा है लगभग पूरे विश्व में ही मान के चलते हैं अपन, तो उसकी वजह से जो प्रदूषण कम हुआ उसकी वजह से जो ओजोन का जो छिद्र है उत्तरी ध्रुव के ऊपर वो काफ़ी हद तक बंद हो चुका है। कोपरनिकन एटमॉस्फेयर ऑब्जर्वेशन सर्विस से ओजोन छेद पर निगरानी कर रहे वैज्ञानिकों ने घोषणा की है कि उत्तरी ध्रुव में बना ओजोन छेद अब पूरी तरह से बंद हो गया है। उनके द्वारा बताया गया कि आर्कटिक के ऊपर एक मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैली ओजोन परत में हुआ सबसे बड़ा छेद असामान्य वायुमंडलीय परिस्थितियों के कारण अब बंद हो गया है। Hospital care accessible robotic device, ये क्या है दोस्तों? Central mechanical engineering research institute के दुर्गापुर स्थित C S I R lab द्वारा एक कम लागत वाला robotic device hospital care assistive robotic device H hard card विकसित किया गया है। इस रोबोटिक डिवाइस का उपयोग कोविड नाइन्टीन के मरीजों से नमूना संग्रहण करने और उपचार के लिए किया जाएगा। इस, इसके कोविड नाइन्टीन रोगियों का इलाज कर रहे फ्रंटलाइन हेल्थ केयर कार्यकर्ताओं के लिए बहुत ही फायदेमंद होने की उम्मीद है, क्योंकि अब वे संक्रमित व्यक्तियों से शारीरिक दूरी बनाए रखकर उनकी देखभाल करने में सक्षम होंगे। नेक्स्ट है दोस्तों अपना बर्बेरिन। बर्बेरिन क्या है? Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research के वैज्ञानिकों ने अल्जाइमर अवरोधक आधारित बर्बेरियन विकसित किया है। तो Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research के वैज्ञानिकों ने प्राकृतिक उत्पाद आधारित अल्जाइमर अवरोधक बनाने के लिए भारत एवं चीन में पाए जाने वाले आक्सिक आइसोक्विनोलिन प्राकृतिक उत्पाद बर्बेलिन का चयन किया है। इसके बाद में दोस्तों जो अध्ययन है अपना, जो टॉपिक है वो रक्षा से, जो डिफेंस है अपनी, उससे संबंधित जो भी करंट अफेयर अप्रैल महीने के अंदर थे उनका अध्ययन अपन यहाँ पे करेंगे। दोस्तों यदि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर कीजिए, और यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने साथियों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों रक्षा के अंदर अपना पहला जो क्वेश्चन है वह है मुंबई में नौसेना डॉकयार्ड ने बनाई कम लागत वाली इंफ्रारेड सेंसर गन। तो नौसेना के मुंबई स्थित डॉकयार्ड ने कोविड नाइन्टीन संक्रमण के फैलाव को नियंत्रित करने के लिए कर्मियों की स्क्रीनिंग के लिए खुद के उपलब्ध संसाधनों से इंफ्रारेड आधारित तापमान सेंसर गन को डिजाइन एवं विकसित किया है। डॉकयार्ड द्वारा खुद के उपलब्ध संसाधनों से विकसित इस गन की कीमत एक हज़ार रुपये से भी कम है, जो कि बाजार में उपलब्ध ऐसे अन्य गनों की कीमत का अंश भर भी नहीं, यानी कि बहुत कम कीमत है इसकी। नेक्स्ट है अपना ऑपरेशन संजीवनी। ऑपरेशन संजीवनी क्या है? भारतीय वायुसेना इंडियन एयरफोर्स ने ऑपरेशन संजीवनी की शुरुआत की है और कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई में सहायता के रूप में परिवहन विमान transport aircraft C one thirty J के माध्यम से मालदीव को छः पॉइंट दो टन आवश्यक चिकित्सा आपूर्ति प्रदान किया। तो दोस्तों ध्यान ये रखना आपको कि ऑपरेशन संजीवनी किसका ऑपरेशन है, ये भारतीय वायुसेना का ऑपरेशन है। नेक्स्ट है अपना अमेरिका ने भारत को एंटी शिप मिसाइल और टारपीडो बेचने की अनुमति प्रदान की है। अमेरिका ने भारत को Harpoon air launch anti ship missile और मार्क 54 लाइटवेट टारपीडो की बिक्री करने की मंजूरी दी है। ट्रंप प्रशासन ने यह मंजूरी क्षेत्रीय खतरों से निपटने में भारत की रक्षा क्षमताओं को बढ़ाने और मातृभूमि की रक्षा में मजबूत बनाने के लिए दी है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना नौसेना ने एयर इवैक्यूएशन पॉड तैयार किया है। भारतीय नौसेना के नेवल एयरक्राफ्ट यार्ड कोची ने दूरदराज के क्षेत्रों से कोविड नाइन्टीन रोगियों की सुरक्षित निकासी के लिए एयर एवैक्यूएशन पॉड AEP तैयार किया है। यह पॉड एल्यूमिनियम, नाइट्रोल रबड़ और फोरेक्स से बनी है। इसका भार केवल 32 किलोग्राम है और इसकी विनिर्माण लागत पचास हज़ार रुपये है, जिसके आयातित समकक्ष लागत उनसठ लाख रुपए का केवल पॉइंट वन परसेंट है। ई कार्यालय ऐप, ई कार्यालय ऐप क्या है दोस्तों? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F ने ई कार्यालय नामक एक ई ऑफिस एप्लीकेशन लॉन्च किया है। यह एप्लीकेशन बिना छुए सी I S F की फाइलों और दस्तावेजों की आवाजाही को सक्षम बनाने में मदद करेगी। सी I S F की बात करेंगे दोस्तों तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल central industrial security force, central industrial security force, इसके महानिदेशक है रा, राजेश रंजन। राजेश रंजन सी I S F के महानिदेशक है और सी I S F की स्थापना साल 1969 के अंदर, उन्नीस सौ उनहत्तर के अंदर सी I S F की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है दोस्तों अपना पिच ब्लैक 2020 युद्ध अभ्यास, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। पिच ब्लैक 2020 युद्ध अभ्यास ऑस्ट्रेलिया ने भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले मुख्य बहुपक्षीय वायु युद्ध अभ्यास पिच ब्लैक 2020 को रद्द करने का फैसला किया है। ऑस्ट्रेलिया ने यह निर्णय कोविड नाइन्टीन के विश्वव्यापी महामारी के वर्तमान प्रभाव के कारण लिया है। तो ध्यान यह रखना दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच यह युद्ध अभ्यास होने वाला था जिसको कोविड नाइन्टीन के चलते रद्द कर दिया गया है, स्थगित कर दिया गया है। तो royal Australian air force R A A P के प्रमुख कौन है दोस्तों? मेग हुपफील्ड। ऑस्ट्रेलियाई एयरफोर्स जिसको रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के नाम से जाना जाता है के प्रमुख कौन है? मेग हुपफील्ड। तो ऑस्ट्रेलिया की बात करें दोस्तों वही तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा और प्रधानमंत्री स्कॉट जॉन मॉरिसन और मुद्रा है वहाँ की ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, ऑस्ट्रेलियाई डॉलर वहाँ की मुद्रा है। अब दोस्तों बात करें अपन सेनाध्यक्ष की, भारतीय सेनाध्यक्ष की, तो जनरल मनोज मुकुंद नरवाने भारतीय सेनाध्यक्ष है और नौसेना स्टाफ के प्रमुख कौन है दोस्तों? एडमिरल करमवीर सिंह नौसेना स्टाफ के प्रमुख है और भारतीय वायुसेना के प्रमुख कौन है? Air chief marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria भारतीय वायुसेना के प्रमुख है।
इसके बाद में दोस्तों अपना टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा खेल, स्पोर्ट्स से संबंधित जो भी CURRENT AFFAIRS अप्रैल महीने से रिलेटेड थे, खेल से संबंधित रिलेटेड थे, उनका अध्ययन अपन यहाँ पे करने वाले हैं। दोस्तों आपसे फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों पहला क्वेश्चन है स्पोर्ट्स के अंदर, कोरोना वायरस के चलते विंबलडन 2020 को कैंसिल कर दिया गया है। Tennis grand slam tournament Wimbledon 2020 को कोरोना वायरस महामारी के कारण इतिहास में पहली बार द्वितीय विश्व युद्ध के बाद रद्द कर दिया गया है। विंबलडन चैंपियनशिप दुनिया का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट है। कोरोना वायरस के चलते अब वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप को भी दोस्तों बहुत सारे टूर्नामेंट है, लगभग सारे ही टूर्नामेंट ऐसे हैं जो इस जो मार्च के बाद में होने वाले थे, तो उनको सबको जो कई कई टूर्नामेंट तो दोस्तों ऐसे दो जो 2021 में होने वाले थे उनको भी दोस्तों कोविड नाइन्टीन के चलते कैंसिल कर दिया गया। क्योंकि 2021 वालों को कैंसिल क्यों किया गया दोस्तों, क्योंकि अभी तक जो कोविड नाइन्टीन है उसका कोई समाधान नहीं निकल पाया है। और दरअसल होता क्या है कि 2021 में जो टूर्नामेंट होने वाले हैं उनकी तैयारी गवर्नमेंट नहीं कर पाती, इस वजह से उनको भी ये कैंसिल कर रहे हैं। तो दोस्तों साल 2021 में होने वाली वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप को 2022 के लिए स्थगित कर दिया गया है। तो इसको 2022 में करवाएंगे। अब कब करवाएंगे? 6 से 15 अगस्त तक, सॉरी इस चैंपियनशिप को 6 से 15 अगस्त तक साल 2021 में यूजीन ओरेगन में इसको आयोजित किया जाना था, लेकिन अब इसको साल 2021 से 2022 तक इसको स्थगित कर दिया गया। विश्व एथलेटिक्स की बात करें तो इसका मुख्यालय मोनाको में स्थित है और इसके अध्यक्ष है सेबेस्टियन कोय। सेबेस्टियन कोय विश्व एथलेटिक्स के अध्यक्ष हैं। The smart trip triplets, the smart triplets क्या है? ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया ने 2022 में हांगझो में आयोजित होने वाले उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए आधिकारिक शुभकरण जारी करने की घोषणा की है। चीन के हांगझोउ में आयोजित एक डिजिटल लॉन्च समारोह में एशिया की ओलंपिक परिषद द्वारा शुभकरण का अनावरण किया गया है। द स्मार्ट ट्रिपल के नाम से फेमस तीन कोंग कोंगजकोन, लिनलिन और चेनचेन रोबोट रोबोटों को उन्नीसवें एशियाई खेलों का शुभकरण चुना गया है। तो द स्मार्ट ट्रिपल के नाम से फेमस ये तीन जो रोबोट है, कोंगजोंग, लिनियन और चेनचेन, ये दोस्तों चाइनीज नाम है, ये ऐसे ही है, मैं क्या करूँ, तो इनको उन्नीसवें एशियाई खेलों का शुभकरण चुना गया है। नेक्स्ट है दोस्तों, दिवंगत कोबे ब्रायंट बनेंगे Naismith Memorial Basketball Hall of Fame के सदस्य। दिवंगत कोबे ब्रायंट को Naismith Memorial Basketball Hall of Fame के सदस्य के रूप में चुना गया है। उन्हें उनकी पात्रता एलिजिबिलिटी के पहले वर्ष में हॉल ऑफ फेम के सदस्य के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना डोपिंग के चलते थाईलैंड और मलेशिया के वेटलिफ्टरों पर टोक्यो ओलंपिक 2020 में बैन लगा दिया गया है। इंटरनेशनल वेटलिफ्टिंग फेडरेशन I के independent member federation sanctionable panel ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में मलेशिया और थाईलैंड के वेटलिफ्टरों के हिस्सा लेने पर प्रतिबंध लगा दिया है। डोपिंग नियमों का उल्लंघन करने के कारण थाई एमेच्योर वेटलिफ्टिंग एसोसिएशन की सदस्यता को तीन साल, जबकि मलेशियाई वेटलिफ्टिंग एसोसिएशन को 12 महीने के लिए सभी आईडब्ल्यूएफ गतिविधियों से निलंबित कर दिया गया है। भाई दोस्तों बात करते हैं अपन थाईलैंड की, तो थाईलैंड की राजधानी है दोस्तों बैंकॉक और थाईलैंड की जो मुद्रा है वह है थाई बहत। थाई बहत थाईलैंड की मुद्रा है और प्रधानमंत्री कौन है वहाँ के? प्रयात चान ओचा वहाँ के प्रधानमंत्री है। भाई दोस्तों बात करें अपन मलेशिया की, तो मलेशिया की राजधानी है दोस्तों कुआलालंपुर और मुद्रा है वहाँ की मलेशियाई रिंगित। मलेशियाई रिंगित वहाँ की मुद्रा है और प्रधानमंत्री कौन है दोस्तों? तान श्री मुहिद्दीन यीसन। तान श्री मुहिद्दीन यीसन वहाँ के मलेशिया के प्रधानमंत्री हैं। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप कोविड 19 के कारण स्थगित कर दिया गया है। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप फुटबॉल की वैश्विक संस्था फीफा ने कोरोना वायरस महामारी के चलते फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप टूर्नामेंट को स्थगित करने की घोषणा की है। फीफा द्वारा जारी न्यूनतम रैंकिंग में भारत अपने 108वें स्थान पर बरकरार है। भारतीय फुटबॉल टीम ने फीफा की न्यूनतम रैंकिंग में अपनी 108वीं रैंकिंग बरकरार रखी है अप्रैल महीने के अंदर। इस रैंकिंग में बेल्जियम जो है वह पहले स्थान पर है और विश्व चैंपियन फ्रांस दूसरे स्थान पर और ब्राजील इसमें तीसरे स्थान में और भारत का स्थान कौन सा है दोस्तों? 108वां स्थान है भारत का। अब बात कर लेते हैं दोस्तों फीफा की। फीफा क्या है? फीफा के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? फीफा के अध्यक्ष है गियानी इन्फेंटिनो। फीफा एक फुटबॉल का अंतर्राष्ट्रीय निकाय है। अध्यक्ष है इसके गियानी इन्फेंटिनो और इसकी स्थापना दोस्तों 21 मई 1904 में की गई थी। 21 मई 1904 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका जो मुख्यालय है वो स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में स्थित है। स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट है अपना विजडन ने बेन स्टोक्स को दिया विश्व में 2020 के लीडिंग क्रिकेटर का खिताब। विजडन द्वारा इंग्लैंड के ऑलराउंडर बेन स्टोक्स को विश्व में 2020 का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का खिताब दिया गया है। महिला खिलाड़ियों में ऑस्ट्रेलिया की एलिसे पेरी को विश्व में विजडन की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर क्रिकेटर का खिताब दिया गया है। विजडन द्वारा क्रिकेटर्स ऑफ ईयर चुने गए अन्य पांच खिलाड़ी कौन से हैं? जोफ्रा आर्चर जो इंग्लैंड के हैं, पेट कमिंग्स जो ऑस्ट्रेलिया के हैं, साइमन हैमर जो दक्षिण अफ्रीका के हैं और माइनस लाबुचंगने ऑस्ट्रेलिया के और एलिस पेरी जो भी ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेटर है। भारत नवंबर में करेगा एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी। National sports federation of India ने इस साल नवंबर दिसंबर में पुरुषों और महिलाओं की एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी करने की घोषणा की है। अभी प्रतियोगिता के लिए शहरों का चयन नहीं किया गया है, लेकिन नवंबर दिसंबर में एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी भारत करने की करेगा, भारत करेगा। बीएफआई क्या है दोस्तों? BFI boxing federation of India, BFI boxing federation of India इसके अध्यक्ष है वर्तमान में अजय सिंह जी और मुख्यालय इसका कहाँ पे है दोस्तों? नई दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट है अपना cycle race tournament Tour de France को स्थगित कर दिया गया है। विश्व का सबसे प्रसिद्ध cycling race tournament Tour de France को कोरोना वायरस महामारी के कारण स्थगित कर दिया गया है। तीन सप्ताह तक चलने वाली इस रेस की शुरुआत 27 जून को फ्रांस के रिवेरा शहर में होने वाली थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते इसको कैंसिल कर दिया गया है। बात करें फ्रांस की तो फ्रांस की राजधानी है दोस्तों पेरिस और मुद्रा वहाँ पे यूरो और सीएफई फ्रैंक मुद्रा प्रचलन में है। राष्ट्रपति है फ्रांस के एमानुएल मैक्रोन और प्रधानमंत्री है फ्रांस के एडवर्ड फिलिप। एडवर्ड फिलिप फ्रांस के प्रधानमंत्री हैं। आईपीएल 2020 अनिश्चित काल के लिए निलंबित कर दिया गया है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई की Indian Premier League IPL governing council ने आईपीएल 2020 सीजन को अगली सूचना तक निलंबित करने का फैसला किया है। यह फैसला कोरोना वायरस महामारी के मद्देनज़र लिया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना team mask force. Team mask force क्या है? भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने सार्वजनिक स्थानों पर मास्क पहनने को प्रोत्साहित करने और देश को कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने में सहयोग करने के लिए एक वीडियो बनाया है। बीसीसीआई ने सार्वजनिक स्थानों पर मास्क बनाने के मास्क सॉरी मास्क पहनने के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए टीम मास्क फोर्स का भी गठन किया है। बीसीसीआई की बात करें दोस्तों, board of control for cricket in India, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड इसके अध्यक्ष है सौरव गांगुली जी और मुख्यालय इसका महाराष्ट्र के मुंबई शहर में इसका मुख्यालय स्थित है और इसकी स्थापना 1928 में की गई थी। वही दोस्तों जो बीसीसीआई है वो भारतीय क्रिकेट बोर्ड है जो, और जो आईसीसीआई है वो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट बोर्ड है। तो दोस्तों अब बात करेंगे अपन आईसीसी की। आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसके अध्यक्ष है शशांक मनोहर और मुख्य कार्यकारी है अधिकारी है इसके मनु साहनी और इसका मुख्यालय दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात के दुबई शहर में स्थित है। संयुक्त अरब अमीरात के दुबई शहर में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना फेई फेई। फेई फेई क्या है? चीन में होने वाले हांगझाऊ 2022 एशियन पैरा खेलों का शुभकरण है फेई फेई। फेई फेई 2022 में एशियन पैरा खेलों का शुभकरण इसको चुना गया है। चौथे एशियाई पैरा खेलों का आयोजन 9 से 15 अक्टूबर तक किया जाना है, जिसमें कुल 22 खेल आयोजित किए जाएंगे। इस बार ताइक्वांडो और पैरा कैनोई को पहली बार इन खेलों में शामिल किया गया है। फार्मूला वन स्पोर्ट्स चीनी virtual grand prix championship Ferrari के चार्ल्स लेक, लेक्लेर ने फार्मूला वन स्पोर्ट्स चीनी वर्चुअल ग्रैंड प्रिक्स चैंपियनशिप जीत ली है। कोरोना वायरस महामारी के कारण वास्तविक एफ वन रेस आयोजित नहीं की गई थी, जिसके स्थान पर कोडेमास्टर्स द्वारा विकसित इस आधिकारिक एफ वन दो हज़ार उन्नीस पी सी वीडियो गेम के माध्यम से वर्चुअल ग्रांड प्रिक्स सीरीज आयोजित की गई है।
I am badminton अभियान, I am badminton अभियान काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से। I am badminton अभियान विश्व बैडमिंटन चैंपियन पीवी संधू को badminton world federation B W F के I am badminton जागरूकता अभियान के एम्बेसडर के रूप में शामिल किया गया है। इस जागरूकता अभियान के अन्य एम्बेसडर चीनी जोड़ी झेंग झेंग शी वेई और हुआन याओंग, कनाडा के मिशेल ली, इंग्लैंड के जैक सेफर्ड, हांगकांग के चेन हो यूएन, जर्मनी के वलेक्सा नोब्लाच और जर्मनी के मार्क जेवलर को जो एथलीट आयोग के अध्यक्ष भी है, ये इस जागरूकता अभियान के अन्य एम्बेसडर है। बी डब्ल्यू एफ की बात करें, badminton world federation, badminton world federation इसका मुख्यालय मलेशिया के कुआलालंपुर में इसका मुख्यालय स्थित है और इसकी स्थापना दोस्तों 5 जुलाई 1934 में की गई थी। 5 जुलाई 1934 में इसकी स्थापना की गई थी और इसके अध्यक्ष है दोस्तों Poul Erik Hoyer Larsen. Poul Erik Hoyer Larsen इसके अध्यक्ष है। वर्ल्ड गेम्स 2022, वर्ल्ड गेम 2022 क्या है? अमेरिका के बर, बर्मिंघम अलाबामा में आयोजित होने वाले वर्ल्ड गेम्स के 11वें संस्करण को कोरोना वायरस महामारी के कारण एक साल के लिए इसको स्थगित करने के बाद इसके नए लोगो और टाइटल का अनावरण किया गया है। वर्ल्ड गेम्स को पहले जुलाई 2021 में आयोजित किया जाना था, लेकिन अब इसे 2022 में आयोजित किया जाएगा। 7 से 17 जुलाई 2022 के अंदर इसको आयोजित किया जाएगा। इंटरनेशनल वर्ल्ड गेम्स एसोसिएशन के मुख्य मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के लॉजेन में। अध्यक्ष है इसके जोस पेरू रेनाले पेरू रेना लोपेज पेरू रेना लोपेज इसके अध्यक्ष है और मुख्य कार्यकारी अधिकारी इसके सीईओ है जोआचिम गोसो। जोआचिम गोसो इसके सीईओ है। Bunter blitz cup, Bunter blitz cup 16 वर्ष के ईरानी शरणार्थी एलिर्जा फिरोजा ने बंटर ब्लिट्स कप 2022 के फाइनल में विश्व शतरंज चैंपियनशिप चैंपियन मैग्नस कार्लस को हराकर चौदह हज़ार डॉलर के पुरस्कार पर कब्जा किया है। पाकिस्तान की पूर्व कप्तान सना मीर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। तो ध्यान रखना है दोस्तों, सना मीर ने हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लिया है। तो सना मीर जो है वो क्रिकेट से संबंधित है और वो पाकिस्तान की पूर्व कप्तान रह चुकी है। बात करें दोस्तों पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री है इमरान खान जी और राष्ट्रपति है आरिफ अलवी जी और राजधानी है दोस्तों इस्लामाबाद। झुमा खातून के डोप टेस्ट में फेल होने पर होने पर लगा चार साल का प्रतिबंध। भारत की मध्यम दूरी की धाविका है दोस्तों झुमा खातून। क्या है? मध्यम दूरी की धाविका है झुमा खातून। झुमा खातून को एथलेटिक्स इंटीग्रिटी यूनिटी द्वारा साल 2018 के डोपिंग मामले में प्रतिबंधित पदार्थों स्टेरॉइड का सेवन करने के कारण चार साल का प्रतिबंध उस पर लगा दिया गया है।
पीसीबी ने उमर अकमल पर भ्रष्टाचार के आरोपों के चलते प्रतिबंध लगाया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तानी बल्लेबाज उमर अकमल पर तीन साल तक क्रिकेट के किसी भी फॉर्मेट में खेलने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यह प्रतिबंध पाकिस्तान भ्रष्टाचार संहिता के दो नियमों का उल्लंघन करने के कारण लगाया है। विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी भारत से छीनकर अब सर्बिया को दे दी गई है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से। जो विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप होने वाली थी 2021 के अंदर, उसकी मेज़बानी भारत करने वाला था, लेकिन उसकी भारत से इसकी मेज़बानी को छीनकर किसको दे दी गई है? अब सर्बिया को दे दी गई है। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ ने 2017 में भारत के साथ किए हस्ताक्षरित समझौते को रद्द कर दिया है। इसके अलावा अब भारत को 500 यूएस डॉलर का रद्दीकरण शुल्क भी देना होगा। ए आई बी ए क्या है दोस्तों? अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ, association international de boxe amateur. तो दोस्तों association international de boxe amateur अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ, स्थापना इसकी दोस्तों 1946 में की गई थी। मुख्यालय इसका स्विट्जरलैंड के लोजेन शहर में स्थित है। अध्यक्ष है इसके गफूर राहिमोव, गफूर राहिमोव इसके अध्यक्ष है। जे अरुण कुमार होंगे यूएसए के नए कोच। कर्नाटक के पूर्व क्रिकेटर जे अरुण कुमार को यूएसए की राष्ट्रीय टीम का मुख्य कोच बनाया गया है। वह अंतरिम कोच जेम्स पेमेंट का स्थान लेंगे। तो ध्यान रखना दोस्तों, कर्नाटक के पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं जे अरुण कुमार, उनको यूएसए का नया कोच नियुक्त किया गया है। दोस्तों इसके बाद में अपना टॉपिक आता है रैंक और रिपोर्ट का। रैंक और रिपोर्ट से संबंधित जो भी CURRENT AFFAIRS थे अप्रैल महीने के अंदर, उनका अध्ययन अपन यहाँ पे करने वाले हैं। दोस्तों यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों एशियन डेवलपमेंट आउटलुक 2020 एक रिपोर्ट है। Asian development outlook 2020 Asian development bank ने अपनी वार्षिक आर्थिक रिपोर्ट एशियन डेवलपमेंट आउटलुक 2020 जारी किया। तो दोस्तों ध्यान ये रखना है कि एशियन डेवलपमेंट आउटलुक 2020 जो है वो एशियन डेवलपमेंट बैंक की वार्षिक आर्थिक रिपोर्ट है। एशियाई विकास बैंक ने अपने वार्षिक फ्लैगशिप आर्थिक प्रकाशन एशियन डेवलपमेंट आउटलुक 2020 में चालू हुए वित्त वर्ष यानी 2020-21 में भारत की वृद्धि दर 4% रहने का अनुमान लगाया है। तो 4% वृद्धि रहने का अनुमान भारत ने इस, इस एशियन डेवलपमेंट बैंक ने लगाया है भारत के लिए। तो दोस्तों बात करेंगे अपन एडीबी की। एशियन डेवलपमेंट बैंक इसके अध्यक्ष है मात्सुगु असकावा और इसका गठन 19 दिसंबर 1966 में किया गया था। 19 दिसंबर 1966 में किया गया था और इसमें जो वर्तमान में सदस्य देश है वो अड़सठ देश वर्तमान में इसके सदस्य देश है और इसका जो मुख्यालय है वो फिलीपींस के मनीला शहर में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना साल 2020 के जो अरबपति हैं उनकी सूची प्रकाशित की गई हाल ही में। तो जेफ बेजोस लगातार तीसरी बार इस सूची में सबसे ऊपर है, तो सबसे अमीर व्यक्ति है जेफ बेजोस। फोर्ब्स ने दुनिया के अरबपतियों की चौंतीसवीं वार्षिक सूची 2020 के सबसे अमीर व्यक्ति द रिचेस्ट मैन इन, ये थोड़ा सा इंग्लिश में गलत है यहाँ पे, तो 2020 के सबसे अमीर व्यक्ति की लॉन्च की। 2020 के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में अमेजन के संस्थापक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी जेफ बेजोस सबसे ऊपर है। जेफ बेजोस 113 करोड़ 113 बिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ सूची में सबसे ऊपर, जिसके बाद बिल गेट्स कुल अट्ठानवे बिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ दूसरे स्थान पर है, जबकि लग्जरी मॉल टाइकून और लग्जरी मैग्नेट एल के अध्यक्ष और सीईओ बर्नार्ड अर्नाल्ट जो है वो छिहत्तर बिलियन डॉलर की कुल संपत्ति के साथ तीसरे स्थान पर है। यह द रिचेस्ट इन 2020 सूची शामिल दुन, शामिल दुनिया के शीर्ष दस अरबपतियों की सूची ये यहाँ पे है। तो दोस्तों ये जो दस अरबपति है उनकी सूची यहाँ पर रखी गई है। जे बेजोस जो 113 बिलियन डॉलर संपत्ति के साथ पहले स्थान पर है, अमेजन कंपनी के ये सीईओ है, संस्थापक है। दो नंबर पे दोस्तों बिल गेट्स है जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है इनकी। तीन नंबर पे बर्नार्ड अर्नोल्ट है, चार नंबर पे वारेन बफेट है, पाँच नंबर पे लेरी एलिसन, छः नंबर पे अमानसियो ओर्टेगो, सात नंबर पे दोस्तों मार्क जुकरबर्ग है जो फेसबुक के सीईओ है, और जिम वाल्टन आठ नंबर पे, एलिस वाल्टन नौ नंबर पे और दस नंबर पे रॉब वाल्टन, आठ नंबर, नौ नंबर और दस number Jim Walton, Alice Walton, Rob Walton, ये वॉलमार्ट से संबंधित है, वॉलमार्ट इनकी कंपनी है। कोविड नाइन्टीन से लड़ने में भारत के प्रयास दुनिया में सबसे बेहतर ये किसने कहा है दोस्तों? ऑक्सफोर्ड ट्रैकर ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन से लड़ने में भारत के प्रयास सबसे ज़्यादा है। दुनिया भर की सरकारें सरकारों द्वारा कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए किए जा रहे प्रयासों को ट्रैक करने वाले Oxford COVID nineteen government response tracker ने भारत की प्रतिक्रिया की दुनिया में कोरोना वायरस से लड़ने में सबसे मजबूत प्रतिक्रिया के रूप में पहचान की है। यह डेटा तिहत्तर देशों की ट्रैकिंग पर आधारित है। नेक्स्ट है अपना South Asia economic focus report. South Asia economic focus report, विश्व बैंक ने South Asia economic focus report शीर्षक एक रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट के अनुसार मालदीव के सबसे ज़्यादा प्रभावित होने का अनुमान है, जिसके बाद श्रीलंका, पाकिस्तान और अफगानिस्तान है। वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की अर्थव्यवस्था 1.5 से 2.8 परसेंट की दर से बढ़ने की संभावना जताई गई है। तो विश्व बैंक की बात करें दोस्तों, विश्व बैंक के अध्यक्ष वर्तमान में डेविड रॉबर्ट मालपास और मुख्यालय इसका वाशिंगटन डीसी में स्थित है और प्रबंध निर्देशक और मुख्य वित्तीय अधिकारी है इसके अंशुला कांत। अंशुला कांत प्रबंध निर्देशक एवं मुख्य वित्तीय अधिकारी है विश्व बैंक के अध्यक्ष है डेविड रॉबर्ट मालपास और मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित है। नेक्स्ट है अपना trends in world military expenditure 2019। Sweden के विचारक समूह या थिंक टैंक कहे जाने वाले Stockholm International Peace Research Institute SIPRI ने अपनी report trends in world military expenditure 2019 जारी की है। Trends in world military expenditure 2019।
सिप्री द्वारा जारी इस रिपोर्ट में 2019 में वैश्विक सैन्य खर्च का ब्यौरा दिया गया है। रिपोर्ट में बताया गया कि 2019 में वैश्विक सैन्य खर्च वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का 2.2 परसेंट हिस्सा है, जो 2010 की तुलना में बहुत अधिक है। इसके बाद में दोस्तों जो CURRENT AFFAIRS है, अपना पुरस्कार से संबंधित CURRENT AFFAIRS है। अप्रैल महीने के अंदर जो पुरस्कार किसी को प्रदान किए गए उनका अध्ययन अपन यहाँ पे करने वाले हैं। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका बेनिफिट हो सके। अप्रैल महीने के पूरे मंथ का CURRENT AFFAIRS यहाँ पे शामिल किया गया है। सबसे पहले दोस्तों hero to animals award. Hero to animals award Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को पशु अधिकारियों के लिए लड़ने वाली संस्था पेटा इंडिया द्वारा हीरो टू एनिमल्स अवार्ड प्रदान किया गया। तो पहली बात तो ये दोस्तों, जो हीरो टू एनिमल्स अवार्ड है वो ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी को दिया गया है। किसने दिया है दोस्तों? पशु अधिकारियों पशु अधिकारों के लिए लड़ने वाली, सॉरी शायद मैंने अधिकारियों पढ़ दिया, पशु पशु अधिकारों के लिए लड़ने वाली संस्था पेटा इंडिया द्वारा उनको यह अवार्ड प्रदान किया गया है। क्यों प्रदान किया गया है? क्योंकि मुख्यमंत्री जी नवीन पटनायक जी ने पशुओं की भुखमरी समस्या को देखते हुए राज्य के पशुओं का भरण पोषण करने के लिए राहत कोष से चौवन लाख रुपए उन्होंने पशुओं के लिए भी मंजूर किए थे। ओडिशा की बात करें तो राज्य राज्यपाल है ओडिशा के गणेशी लाल जी और मुख्यमंत्री दोस्तों नवीन पटनायक जी और ओडिशा की राजधानी है दोस्तों भुवनेश्वर। नेक्स्ट है अपना international Arab fiction award 2020। International Arab fiction award 2020 अल्जीरियाई लेखक अब्देल लोहाब असाउ असाउई को तेरहवां इंटरनेशनल अरब फिक्शन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। उन्होंने यह पुरस्कार डार्विन द्वारा 2018 में प्रकाशित उनके उपन्यास द स्पार्टन कोर्ट के लिए मिला है। इंटरनेशनल अरब अरब फिक्शन अवार्ड क्या है दोस्तों? इंटरनेशनल अरब फिक्शन अवार्ड अरब जगत में दिया जाने वाला सबसे प्रतिष्ठित और महत्वपूर्ण साहित्यिक पुरस्कार है। यह पुरस्कार लंदन के द बुकर प्राइज फाउंडेशन के सहयोग से दिया जाता है, जिसे संस्कृति और पर्यटन विभाग अबू धाबी द्वारा वित्त पोषित किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना एडिसन पुरस्कार। एडिसन पुरस्कार टाटा पावर ने सामाजिक नवाचार के लिए एडिसन अवार्ड जीता है। किसको मिला है? टाटा पावर को यह पुरस्कार मिला है सामाजिक नवाचार के लिए। कंपनी ने यह पुरस्कार अपने club energy switch off switch off to switch on अभियान के लिए जीता। एडिसन अवार्ड्स दुनिया भर के सर्वश्रेष्ठ नवाचारों और इनोवेटर्स को सम्मानित करता है। इस पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तासी में थॉमस एल्वा एडिसन की स्मृति में की गई थी। टाटा पावर के सीईओ कौन है दोस्तों? टाटा पावर के सीईओ है प्रवीर सिन्हा और टाटा पावर का मुख्यालय दोस्तों महाराष्ट्र के मुंबई शहर में स्थित है। नेक्स्ट है दोस्तों विलियम ई कोल्बी पुरस्कार। विलियम ई कोल्बी पुरस्कार एडम हिगनबोटम की पुस्तक midnight in Chernobyl the untold story of the world's greatest nuclear disaster ने विलियम ई कोल्बी पुरस्कार जीता है। उनकी यह उनकी पुस्तक ने यह पुरस्कार सैन्य या खुफिया इतिहास पर लिखी अब तक की उत्कृष्ट पुस्तक के लिए यह पुरस्कार हासिल किया है।
इसके बाद में दोस्तों अपना है महत्वपूर्ण दिवस, जो दिवस मनाए गए थे अप्रैल महीने के अंदर, उनका अध्ययन अपन यहाँ पे करने वाले हैं। दोस्तों यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। सबसे पहले दोस्तों अपना उत्कल या ओडिशा दिवस जो एक अप्रैल को मनाया जाता है, उत्कल या ओडिशा दिवस, ओडिशा का स्थापना दिवस है ये ओडिशा दिवस। ओडिशा के राज्यपाल है दोस्तों वर्तमान में गणेशी लाल जी और मुख्यमंत्री है वर्तमान में नवीन पटनायक जी और ओडिशा की राजधानी है दोस्तों भुवनेश्वर। तो ध्यान रखना दोस्तों, ओडिशा दिवस हर साल एक अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट अपना वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे दो अप्रैल को मनाया जाता है। इस वर्ष तेरहवां वार्षिक वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे मनाया गया। यह इसकी जो थीम थी वह है द ट्रांजिशन टू एडल्टहुड। यह विषय ऑटिज्म से ग्रस्त लोगों के वयस्कता की ओर ध्यान आकर्षित करता है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना अंतर्राष्ट्रीय खाद्यान्न जागरूकता दिवस चार अप्रैल को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय खाद्यान्न जागरूकता दिवस संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 8 दिसंबर 2005 को हर साल 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खाद्यान्न जागरूकता और खाद्यान्न कार्य सहायता दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। इस दिवस को पहली बार 4 अप्रैल 2006 को मनाया गया था। 4 अप्रैल 2006 को इसको पहली बार मनाया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों अपना अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस। यह दिन लोगों को आत्मचिंतन करने और अपनी अंतरात्मा की सुनकर सही रास्ते पर चलने के लिए चिन्हित किया गया है। पाँच अप्रैल 2020 को पहला संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस मनाया गया। तो दोस्तों इसी साल से इसकी शुरुआत की गई है। पाँच अप्रैल को यह पहल पाँच अप्रैल 2020 को यह पहला ही अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस मनाया गया, यानी कि साल 2020 से इसकी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट अपना खेल में प्रगति और शांति बनाए रखने का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 6 अप्रैल को मनाया जाता है। International day of sports for development and peace. संयुक्त राष्ट्र वर्ष 2020 में कोविड 19 महामारी से संबंधित वैश्विक घटनाक्रमों का जवाब देने के लिए खेल और शारीरिक गतिविधियों में भाग लेने के स्वास्थ्य लाभ, विशेष रूप से वर्तमान समय में अनिश्चितता और सामाजिक दूरी बनाए रखने पर जोर दे रहा है। इसके बाद में नेक्स्ट है दोस्तों अपना राष्ट्रीय समुद्री दिवस पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। सत्तावनवां वर्ष राष्ट्रीय समुद्री दिवस का ये है। पहली बार इसको थोड़ा सा मिसप्रिंट है दोस्तों यहाँ पे, पहली बार पाँच अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस के दिन Scindia steam navigation company limited का पहला steam ship S S Loyalty Mumbai से लंदन की पहली समुद्री यात्रा के लिए अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में उतारा गया था, जिसकी स्मृति में 5 अप्रैल उन्नीस से प्रतिवर्ष यह दिन मनाया जाता है। तो दोस्तों उन्नीस से इसको मनाना शुरू किया गया था। जो साल 2020 के अंदर 5 अप्रैल 2020 को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया गया, वो सत्तावनवां राष्ट्रीय समुद्री दिवस है।
विश्व समुद्री दिवस हर साल सितंबर के अंतिम सप्ताह में गुरुवार को मनाया जाता है। दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कि अपन ने यहाँ पे देखा कि जो राष्ट्रीय समुद्री दिवस है वो पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। राष्ट्रीय समुद्री दिवस दोस्तों पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। वही विश्व समुद्री दिवस सितंबर के अंतिम सप्ताह में गुरुवार को मनाया जाता है। इस वर्ष जो ये सितंबर के अंतिम सप्ताह का गुरुवार आएगा वो चौबीस सितंबर 2020 को आएगा। चौबीस सितंबर 2020 को विश्व समुद्री दिवस मनाया जाएगा और राष्ट्रीय समुद्री दिवस पाँच अप्रैल को मनाया गया है। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में रवांडा में तुत्सी समुदाय के विरुद्ध हुए जनसंहार पर विचार का अंतर्राष्ट्रीय दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। संयुक्त महासभा द्वारा साल उन्नीस सौ चौरानवे में रवांडा में तुत्सी समुदाय के विरुद्ध हुए जनसंहार पर अंतर्राष्ट्रीय दिवस की घोषणा 2003 में की गई थी। इस जनसंहार में लगभग 100 दिनों के भीतर ही तुत्सी समुदाय के 8 लाख से अधिक लोगों की हत्या कर दी गई थी। बात करें दोस्तों यूनेस्को की, क्योंकि यूनेस्को की पहल पर यह दिवस मनाया गया था, तो यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, इसका गठन दोस्तों 4 नवंबर 1946 में इसका गठन किया गया। इसके मुख-, इसका मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में इसका मुख्यालय है और इसके निर्देशक वर्तमान में आंड्रे एजोलो और एक सौ तिरानवे देश इसके सदस्य देश है, 11 देश इसके सहयोगी सदस्य देश है और 2 इसके पर्यवेक्षक सदस्य देश है। नेक्स्ट है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, विश्व स्वास्थ्य दिवस। विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को मनाया जाता है। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। स्वास्थ्य के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इसको मनाया जाता है। डब्ल्यू एच ओ जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है ने इस वर्ष को international year of the nurse and the midwife घोषित किया है। साल 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने international year of the nurse and the midwife घोषित किया है। विश्व स्वास्थ्य दिवस की जो थीम है वह सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ। विश्व स्वास्थ्य दिवस जो 7 अप्रैल 2020 को मनाया गया उसकी थीम क्या है दोस्तों? सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स। दोस्तों बात कर लेते हैं अपन डब्ल्यू एच ओ की। आपको ये भी मैं बता दूं, जो हाल ही में जो कोविड नाइन्टीन का प्रकोप फैला हुआ है, कोरोना वायरस जो बीमारी फैली हुई है, उसको डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन ने ही दोस्तों उसको महामारी घोषित किया है। तो डब्ल्यू एच ओ दोस्तों वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व स्वास्थ्य संगठन, मुख्यालय इसका स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में स्थित है। इसके महानिदेशक है टेड्रोस एडोनोम और इसकी स्थापना दोस्तों 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। 7 अप्रैल 1948 में विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है दोस्तों अपना विश्व होम्योपैथी दिवस 10 अप्रैल को मनाया जाता है। होम्योपैथी के जनक डॉक्टर सैमुअल हैनीमैन की जयंती को चिन्हित करने के लिए विश्व स्तर पर विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2020 का इसका जो विषय है वह है linking research with education and clinic practice advancing scientific collaborations. Next है दोस्तों अपना राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस 11 अप्रैल को मनाया जाता है। National safe motherhood day. Bharat सरकार ने 1800 संगठनों के गठबंधन W R के अनुरोध पर साल 2003 में कस्तूरबा गांधी की जन्म वर्षगांठ 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस के रूप में घोषित किया है। नेक्स्ट अपना मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो 12 अप्रैल को मनाया जाता है, International Day of Human Space Flight 12 April. संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 7 अप्रैल 2011 को पारित एक प्रस्ताव के बाद से हर साल 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना संयुक्त राष्ट्र। इसमें दोस्तों संयुक्त राष्ट्र की बात करेंगे क्योंकि संयुक्त राष्ट्र के कहने पर ये दिवस मनाया जाता है। तो संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। स्थापना इसकी चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में की गई थी और महासचिव है इसके अंटोनिया गुटरेस जो पुर्तगाल के है। और संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है दोस्तों चौबीस अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाने की शुरुआत साल उन्नीस सौ अड़तालीस से की गई थी। नेक्स्ट है दोस्तों अपना विश्व चगास रोग दिवस 14 अप्रैल को यह मनाया जाता है। वर्ल्ड चगास डिजीज डे विश्व में पहली बार 14 अप्रैल 2020 को पहला विश्व चगास रोग दिवस मनाया जाना है। मनाया गया पहली बार ये दोस्तों ये मनाया गया साल 2020 के अंदर। इस दिन को मनाया जाने का जो मुख्य उद्देश्य है वो जो चोगा रोग या चगास रोग है, जो कीड़ों द्वारा होने वाले रोग है, और साइलेंट एंड साइलेंस डिजीज़ के बारे में जागरूकता फैलाना है। इस बीमारी का नाम डॉक्टर कार्लोस जस्टियानो रिबेरो चगास के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना विश्व कला दिवस। विश्व कला दिवस 15 अप्रैल को मनाया जाता है। कला के विकास, प्रचार प्रसार और कला को बढ़ावा देने के लिए विश्व कला दिवस मनाया जाता है। विश्व कला दिवस ललित कलाओं का एक अंतर्राष्ट्रीय उत्सव है जिसे अंतर्राष्ट्रीय संस्था ऑफ आर्ट द्वारा दुनिया भर में रचनात्मक गतिविधि के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए हर साल मनाया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना वर्ल्ड हीमोफीलिया डे 17 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड हीमोफीलिया डे 17 अप्रैल, यह दिन हीमोफीलिया और अन्य रक्तस्राव डिसऑर्डर, आनुवंशिक ब्लीडिंग डिसऑर्डर के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। विषय है इसका जो साल 2020 के अंदर 17 अप्रैल 2020 को जो वर्ल्ड हीमोफीलिया डे मनाया गया उसको गेट इन्वॉल्व विषय के तहत मनाया गया। नेक्स्ट है दोस्तों अपना विश्व धरोहर दिवस 18 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड हेरिटेज डे, यह दिन मानव विरासत को संरक्षित करने और इससे संबंधित संगठनों के प्रयासों को चिन्हित करने के लिए हर साल मनाया जाता है। विषय इसका shared culture, shared heritage and shared responsibility, साझा संस्कृति, साझा विरासत और साझा जिम्मेदारी। साझा संस्कृति, साझा विरासत और साझा जिम्मेदारी विषय के तहत 18 अप्रैल 2020 को वर्ल्ड हेरिटेज डे यानी कि विश्व धरोहर दिवस मनाया गया। इसके बाद में दोस्तों अपना संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस 20 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिन कंगीजी को श्रद्धांजलि देने के लिए मनाया जाता है, जिन्हें एक पौराणिक कथा के अनुसार लगभग 5000 साल पहले चीनी अक्षरों का आविष्कारक माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना वर्ल्ड लीवर डे जो 19 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड लीवर डे या लीवर से संबंधित बीमारी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना विश्व रचनात्मकता और नवाचार दिवस 21 अप्रैल को मनाया जाता है। World creativity and innovation day. यह दिन संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों, जिसे वैश्विक लक्ष्यों के रूप में जाना जाता है, को आगे बढ़ाने के संबंध में समस्याओं का समाधान करने में और रचनात्मकता और नवाचार के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। सिविल सेवा दिवस दोस्तों 21 अप्रैल को मनाया जाता है। सिविल सेवा दिवस 21 अप्रैल को भारत सरकार द्वारा हर साल 21 अप्रैल को सिविल सेवकों द्वारा स्वयं को नागरिकों के लिए पुनर्समर्पित करने तथा संघ लोक सेवा और कार्यों में उत्कृष्टता हेतु अपनी वचनबद्धता को नवीनीकृत करने के एक अवसर के रूप में मनाने के लिए सिविल सेवा दिवस, जिसको आप UPSC दिवस बोल सकते हो, तो सिविल सेवा दिवस 21 अप्रैल को मनाया जाता है। पहली बार इसको साल 2006 के अंदर बनाया गया, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पहली बार इसको साल 2006 के अंदर मनाया गया था। नेक्स्ट है अपना पृथ्वी दिवस। पृथ्वी दिवस दोस्तों अर्थ डे जिसको अपन बोलते हैं, या अंतर्राष्ट्रीय मातृ पृथ्वी दिवस भी इसको अपन बोलते हैं। 22 अप्रैल को यह मनाया जाता है। पूरे विश्व में पृथ्वी को बेहतर बनाने के बारे में जागरूकता फैलाने और लोगों को पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रोत्साहित करने के लिए विश्व पृथ्वी दिवस मना, पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। इसका जो विषय था इस बार का वह है क्लाइमेट एक्शन। क्लाइमेट एक्शन विषय के तहत साल 2020 के अंदर 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया गया। नेक्स्ट आता है दोस्तों अंग्रेजी भाषा दिवस जो 23 अप्रैल को मनाया गया। यह दिवस प्रसिद्ध लेखक विलियम शेक्सपियर के जन्मदिन और पुण्यतिथि के स्मृति में इसको मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को द्वारा अंग्रेजी भाषा और बहुभाषावाद को मनाने के लिए की गई है। विश्व पुस्तक दिवस, विश्व पुस्तक या फिर पुस्तक और कॉपीराइट दिवस 23 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस को विश्व पुस्तक दिवस के रूप में भी जाना जाता है। विश्व पुस्तक दिवस के रूप में भी इसको जाना जाता है। इस दिन को मनाए जाने का उद्देश्य मानवता, सामाजिक और सांस्कृतिक प्रगति में उत्कृष्ट योगदान देने वाले सभी लेखकों को श्रद्धांजलि देना है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। पंचायती राज मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस अर्थात अथवा राष्ट्रीय स्थानीय स्वशासन दिवस, राष्ट्रीय स्थानीय स्वशासन दिवस के नाम से भी इसको जाना जाता है। देश में पहली बार अप्रैल 2010 में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस या राष्ट्रीय स्थानीय सरकार दिवस मनाया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों अपना शांति के लिए बहुपक्षीयता एवं कूटनीति हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस 24 अप्रैल को मनाया गया। पहली बार शांति के लिए बहुपक्षीयता एवं कूटनीति हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा 24 अप्रैल 2019 को मनाया गया था। इसके बाद में आता है दोस्तों अपना विश्व मलेरिया दिवस जो 25 अप्रैल को मनाया गया। विश्व मलेरिया दिवस, यह दिन दुनिया भर में मलेरिया के खिलाफ लड़ने के लिए लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए इसको मनाया जाता है और इसका जो विषय है वह है zero malaria starts with me, zero malaria starts with me. तो दोस्तों याद ये रखना आपको कि 25 मई 2020 को जो विश्व मलेरिया दिवस मनाया गया वो zero malaria starts with me subject के तहत मनाया गया। नेक्स्ट है दोस्तों अपना अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस 25 अप्रैल को मनाया जाता है। इंटरनेशनल डेलीगेट्स डे प्रतिनिधि दिवस। यह दिवस संयुक्त राष्ट्र में सदस्य राष्ट्रों के प्रतिनिधियों की भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट है अपना विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 26 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2020 का जो विषय था वह है innovate for a green future. इसकी शुरुआत विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा साल 2000 में दुनिया भर में नवाचार और रचनात्मकता को बढ़ावा देने में बौद्धिक संपदा अधिकारों, पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क और डिजाइन की भूमिका के बारे में जागरूकता फैलाने और रोजमर्रा के जीवन पर रचनाओं द्वारा समाज के विकास में किए गए योगदान को बढ़ावा देने के लिए की गई थी। इसके बाद में दोस्तों है अपना 24 से 30 अप्रैल के बीच में 24 अप्रैल से 30 अप्रैल तक विश्व टीकाकरण सप्ताह मनाया गया। विश्व टीकाकरण सप्ताह 24 अप्रैल से 30 अप्रैल। हर साल अप्रैल महीने के अंतिम सप्ताह में सभी उम्र के लोगों की बीमारियों से सुरक्षा के लिए टीकों के उपयोग को बढ़ावा देने और प्रोत्साहित करने के लिए विश्व टीकाकरण सप्ताह मना विश्व टीकाकरण सप्ताह मनाया जाता है। इसकी जो थीम थी दोस्तों वह थी vaccines work for all. Vaccines works for all theme के तहत ये विश्व टीकाकरण सप्ताह मनाया गया। कार्यस्थल पर सुरक्षित एवं स्वस्थ रहने का विश्व दिवस 28 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिन विश्व भर में व्यावसायिक दुर्घटनाओं और बीमारियों की रोकथाम को बढ़ावा देने और कार्यस्थल पर स्वास्थ्य और सुरक्षा को सुनिश्चित करने के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस उनतीस अप्रैल को मनाया जाता है। इंटरनेशनल डांस डे, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस उनतीस अप्रैल। इस दिन की शुरुआत यूनेस्को की कला प्रदर्शन के प्रमुख भागीदार अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संस्थान इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट आईटीआई की नृत्य समिति द्वारा की गई। इंटरनेशनल जैज डे जो 30 अप्रैल को मनाया जाता है, इस दिन को मनाए जाने का उद्देश्य शांति, कला एवं लोगों के बीच संवाद और सहयोग बढ़ाने और एक शैक्षिक साधन के रूप में जैज की भूमिकाओं के बारे में दुनिया भर में जागरूकता पैदा करना है। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस का नौवां संस्करण था। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट है अपना आयुष्मान भारत दिवस जो 30 अप्रैल को मनाया जाता है। आयुष्मान भारत दिवस इस दिन का उद्देश्य सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना डेटाबेस के आधार पर देश के दूरदराज के क्षेत्रों में किफ़ायती चिकित्सा सुविधाओं को बढ़ावा देना है। साथ ही इसका लक्ष्य गरीबों के स्वास्थ्य और कल्याण के लिए कार्य करना और बीमा लाभ प्रदान करे करना है। यह दिन राष्ट्र के महत्व का इसलिए भी है क्योंकि आयुष्मान भारत योजना का शुभारंभ इस दिन इस दिन आयुष्मान भारत योजना का शुभारंभ किया गया था, जिसे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से भी जाना जाता है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से भी इसको जाना जाता है।
इसके बाद में दोस्तों निधन से संबंधित करंट अफेयर जो अप्रैल महीने से में निधन हुए थे उनसे संबंधित जो भी करंट अफेयर है अपना उनका अध्ययन अपन यहाँ पे करेंगे। एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है जो हाल ही में निधन हुए हैं जो क्योंकि वो काफ़ी चर्चा में रह जाते हैं, तो दोस्तों इनका अध्ययन अपन यहाँ पे करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों स्पेन की प्रिंसेस मारिया टेरेसा कोविड 19 से मरने वाली शाही परिवार की पहली सदस्य बनी है। स्पेन की प्रिंसेस मारिया टेरेसा का कोविड 19 के कारण निधन हुआ है, जिसके साथ वह कोरोना वायरस से मरने वाली किसी भी शाही परिवार की पहली सदस्य है। महान इतिहासकार और शिक्षाविद प्रोफेसर अर्जुन देव का हाल ही में निधन हुआ। उनका जन्म 12 नवंबर 1938 को पश्चिम बंगाल जो अब पाकिस्तान में है के लिया में हुआ था, जिन्होंने राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान और परीक्षण परिषद एन सी आर टी में इतिहासकार के रूप में उन्होंने कार्य किया था। नेक्स्ट है अपना नोबेल पुरस्कार विजेता भौतिक विज्ञानी फिलिप फॉरेन एंडरसन का हाल ही में निधन हुआ। उन्हें 1977 में ब्रिटेन के नोवेल फ्रांसिस मोट और अमेरिकी जॉन हसबुर्ग वेन विलेक के साथ चुंबकीय और विकार प्रणालियों की इलेक्ट्रॉनिक संरचना की मूलभूत सैद्धांतिक जांच में उनके योगदान के लिए भौतिकी के नोबेल पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है अपना पद्मश्री से सम्मानित और स्वर्ण मंदिर के पूर्व हजूरी रागी भाई निर्मल सिंह का कोविड नाइन्टीन टेस्ट पॉजिटिव होने के बाद उनका निधन हो गया। भाई निर्मल सिंह पंजाब के अमृतसर में स्वर्ण मंदिर में गुरबानी व्याख्याता थे। उन्हें 2009 में पद्म पद्मश्री पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया था। कोविड नाइन्टीन के कारण एमी पुरस्कार विजेता गायक गीतकार एडम स्लेसिंगर का निधन हो गया। इसके अलावा एडम 2020 के, ये थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पे, एडम 2020 के pop rock band Fountain of Wayne के सह संस्थापक भी थे। एडम स्लेसिंगर को उनके करियर में ऑस्कर, टोनस, ग्रामीज और एमीज के लिए भी नॉमिनेट किया जा चुका था। नेक्स्ट है दोस्तों अपना टोनी लुइस का निधन। टोनी लुइस वर्षा से प्रभावित सीमित ओवरों के क्रिकेट मैचों के नतीजे के लिए जो इस्तेमाल होने वाला डकवर्थ लुइस नियम है दोस्तों, डीएलएस डकवर्थ लुइस स्टर्न्स देने वालों में शामिल टोनी लुइस का हाल ही में निधन हो गया। टोनी लुइस एक गणितज्ञ थे जिन्होंने अपने गणितज्ञ साथी फ्रैंक डकवर्थ के साथ मिलकर वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्होंने डकवर्थ लुइस नियम दिया था। नेक्स्ट अपना विश्व प्रसिद्ध वायरोलॉजिस्ट गीता रामजी का हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया। दक्षिण अफ्रीकी वैक्सीन वैज्ञानिक और एचआईवी रोकथाम अनुसंधान के प्रमुख रामजी ओरम संस्थान में मुख्य वैज्ञानिक अधिकारी के रूप में कार्यरत थी। नेक्स्ट है अपना तीन बार के ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाले बिल गेदर का हाल ही में निधन। अमेरिकी गीतकार, गायक, गिटार वादक और तीन बार के ग्रैमी पुरस्कार के विजेता बिल गेदर का हाल ही में निधन। उन्होंने नौ एल्बम बनाए थे जिसमें उनका पहला album just as I am उन्नीस सौ इकहत्तर और आखिरी album watching you watching me शामिल है। वाचिंग यू वाचिंग मी शामिल है। नेक्स्ट है दोस्तों न्यूजीलैंड के पूर्व विकेटकीपर बल्लेबाज जॉक एडवर्ड्स का निधन। उन्होंने टेस्ट बल्लेबाज के रूप में उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपना घरेलू टेस्ट श्रृंखला में पदार्पण किया था।
नेक्स्ट दोस्तों अपना है कि लीबिया के पूर्व प्रधानमंत्री महमूद जिब्रिल का निधन कोविड 19 के कारण हुआ है। तो महमूद जिब्रिल लीबिया के उदारवादी दलों के गठबंधन के पूर्व प्रमुख थे, जिन्होंने 2011 में लंबे समय तक सत्ता में रहे मुअम्मर अल गद्दाफी को हटाने के बाद सरकार का गठन उन्होंने किया था। नेक्स्ट है प्रख्यात मलयालम मलयालम संगीतकार एम के अर्जुनन का निधन। उन्हें मलयालम सिनेमा में सदाबहार धुनें बनाने के लिए अर्जुन मास्टर के नाम से भी उनको जाना जाता था। सिनेमा में उनका पाँच दशकों से अधिक का लंबा करियर आया, यानी पचास साल से ज़्यादा तक उन्होंने सिनेमा जगत को अपने दिए थे। प्रसिद्ध अमेरिकी अभिनेता फॉरेस्ट कॉम्पटन का कोविड 19 संक्रमित होने के कारण निधन हो गया। कॉम्पटन लंबे समय से चल रहे opera the edge of night में जिला वकील माइक कर्रर की भूमिका निभाने के लिए काफ़ी वो लोकप्रिय थे। कन्नड़ के लोकप्रिय हास्य अभिनेता बुलेट प्रकाश का निधन। उन्हें एथल कड्डी और आर्यन जैसी फिल्मों में निभाई अपनी कॉमिक भूमिकाओं के लिए जाना जाता था। रॉयल एनफील्ड बुलेट मोटरसाइकिल के प्रति उनके लगाव के कारण उन्हें बुलेट नाम दिया गया था। उन्होंने करीब 300 से अधिक फिल्मों में उन्होंने काम किया था। नेक्स्ट है दोस्तों अपना लोकप्रिय मलयालम फिल्म और थिएटर अभिनेता कलिंग सासी का निधन। उनका मूल नाम वी चंद्र कुमार था। उन्होंने 500 से अधिक नाटकों और 100 से अधिक फिल्मों में उन्होंने काम किया था। नेक्स्ट है दोस्तों अपना जेम्स बॉन्ड फिल्म में अभिनय करने वाली अभिनेत्री ऑनर ब्लैकमैन का निधन। उन्होंने उन्नीस की जेम्स बॉन्ड फिल्म गोल्ड फिंगर में सीन कॉनरी के साथ दिग्गज बॉन्ड गर्ल पुसी गलोर की भूमिका निभाने के लिए जाना जाता था। इसके अलावा उन्होंने 1960 के दशक की लोकप्रिय टीवी जासूस सीरीज द एवेंजर्स में कैथी गेल का किरदार भी उन्होंने निभाया था। नेक्स्ट है अपना दोस्तों भारतीय अमेरिकी पत्रकार ब्रह्म कंची बोतला का कोरोना वायरस के कारण निधन। वे United News of India news agency में काम कर चुके हैं और वे यूनाइटेड न्यूज़ ऑफ इंडिया के न्यूयॉर्क और संयुक्त राष्ट्र संवाददाता के रूप में कार्यरत थे। नेक्स्ट है अपना रियल मैड्रिड, बार्सिलोना और एटलेटिको मैड्रिड के पूर्व कोच रेडोमिर एंटिक का निधन। उन्होंने मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे से जनवरी उन्नीस सौ बानवे तक रियल मैड्रिड को कोचिंग सेवाएं दी और 2003 में बार्सिलोना के कोच का प्रभार संभालने सहित Real Zaragoza, Real Oviedo, Celta Vigo के कोच भी वो रहे थे और 2010 विश्व कप में सर्बिया की राष्ट्रीय टीम का प्रबंधन भी उन्होंने किया था। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री हजारीलाल रघुवंशी का निधन। वह होशंगाबाद की सिवनी मालवा विधानसभा से छह बार विधायक चुने गए और राज्य में कांग्रेस की अगुवाई वाली विभिन्न सरकारों में वो मंत्री भी रहे थे। नेक्स्ट है अपना अमेरिकी लोक गायक जॉन प्राइन का कोविड 19 के कारण निधन। अपने लंबे करियर के दौरान उन्होंने सर्वश्रेष्ठ folk album the missing years उन्नीस सौ इक्यानवे और फेयर एंड स्क्वायर 2005 के लिए दो ग्रैमी पुरस्कार उन्होंने जीते थे। नेक्स्ट है अपना दक्षिण अफ्रीका के पूर्व क्रिकेटर और जिम्बाब्वे के पूर्व चयनकर्ता जैकी डू फ्रीज का निधन। लेग स्पिनर डू फ्रीज जिम्बाब्वे के उन खिलाड़ियों में से थे जो स्वतंत्रता से पहले दक्षिण अफ्रीका के लिए वो खेले थे।
नेक्स्ट है अपना प्रख्यात हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत गायिका और पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित शांति हीरानंद चावला का निधन। उन्होंने बेगम अख्तर से ठुमरी, दादरा और गजल गायन शिक्षा ग्रहण की थी। इसके अलावा उन्होंने Begum Akhtar the story of my Ammi नामक एक पुस्तक भी लिखी थी। उन्हें 2007 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना British comedian Tim Brooke Taylor का नोवेल कोरोना वायरस के कारण निधन। कॉमेडियन 1970 के प्रसिद्ध शो द गोडीज और I am sorry I have not a clue के लिए बहुत लोकप्रिय थे। प्रसिद्ध motor racing driver sir Stirling Moss का निधन। मास को फार्मूला वन ड्राइवरों की विश्व चैंपियनशिप में कभी जीत नहीं पाने वाले सबसे महान ड्राइवर के रूप में माना जाता है। सर स्टर्लिंग मास को वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में बीबीसी की sports personality of the year भी दिया गया था। इंग्लैंड और चेल्सी के पूर्व विकेट सॉरी पूर्व गोलकीपर पीटर बोनेटी का निधन। इंग्लैंड और चेल्सी के पूर्व गोलकीपर पीटर बोनेटी का निधन हो गया। वह इंग्लैंड की उन्नीस सौ छियासठ की विश्व कप विजेता टीम का हिस्सा थे, लेकिन पूरे टूर्नामेंट में वो अप्रयुक्त रहे थे। उनकी सुरक्षित हैंडलिंग, तीव्र सजगता और उनकी सुंदर शैली के कारण उन्हें द कैट नाम से भी उनको जाना जाता था। इसके बाद में दोस्तों भारत के पूर्व अटॉर्नी जनरल और वरिष्ठ अधिवक्ता अशोक देसाई का निधन। वह जुलाई उन्नीस सौ छियानवे से मई उन्नीस सौ अट्ठानवे तक भारत के अटॉर्नी जनरल रहे थे। उन्होंने दिसंबर 1989 से दिसंबर 1990 तक भारत के सॉलिसिटर जनरल के रूप में कार्य किया था। उन्होंने 2001 में पद्म भूषण और कानूनन पुरस्कार से भी उनको सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है अपना पूर्व केंद्रीय मंत्री और दिग्गज कांग्रेस नेता एम वी राजशेखरन का निधन। उन्होंने मनमोहन सिंह सरकार में योजना आयोग में केंद्रीय राज्य मंत्री के रूप में उन्होंने कार्य किया था। वे लोकसभा में कर्नाटक निर्वाचन क्षेत्र की कनकपुरा सीट का वो प्रतिनिधित्व करते हैं। नेक्स्ट है अपना आधुनिक इराक की वास्तुकला के जनक रिफत अदीर्ची का कोविड नाइन्टीन के कारण निधन। उन्हें इराक की सबसे महत्वपूर्ण संरचनाओं और प्रतिष्ठित स्वतंत्रता स्मारक फ्रीडम मोमेंट अब बगदाद का विरोध हब ताहिर स्क्वायर डिजाइन करने का श्रेय उनको दिया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों पूर्व पेशेवर गोल्फर डग सैंडर्स का निधन। उन्हें अपने स्टाइलिश और चमकीले कपड़ों के लिए पीकॉक ऑफ द फेयरवेज के नाम से भी जाना जाता था। उन्होंने अपने पीजीए टूर के कुल 20 खिताब अपने नाम किए थे, जिनमें 1956 के कनाडाई ओपन और 1970 के ओपन चैंपियनशिप के प्रमुख खिताब सहित चार रनर अप फिनिश शामिल है। स्विट्जरलैंड के पूर्व आइस हॉकी खिलाड़ी रोजर चेपोट का कोरोना वायरस के कारण निधन। उन्होंने स्विट्जरलैंड की राष्ट्रीय टीम के लिए 100 से अधिक खेलों में उन्होंने हिस्सा लिया था। इसके अलावा उन्होंने उन्नीस सौ चौंसठ में विंटर ओलंपिक में स्विट्जरलैंड की राष्ट्रीय टीम का प्रतिनिधित्व भी किया था। वे उन्नीस सौ चौंसठ की स्पर्धा में स्विस लीग के सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाले वो खिलाड़ी थे।
नेक्स्ट है फिल्म, टेलीविजन और थिएटर अभिनेता रंजीत चौधरी का निधन। रंजीत को बातों बातों में मिसिसिपी मसाला, खूबसूरत और बॉलीवुड हॉलीवुड में निभाई भूमिका के लिए उनको जाना जाता था। नेक्स्ट है दोस्तों अपना भारत छोड़ो आंदोलन का हिस्सा रहे स्वतंत्रता सेनानी आर वी भुस्कुटे का निधन। भुस्कुटे ने भूमि कानून पर कई किताबें लिखी और राज्य के आदिवासी इलाकों में बंधुआ मजदूरी की रिहाई और पुनर्वास के लिए उन्होंने निरंतर काम किया था। नेक्स्ट है पूर्व अमेरिकी फुटबॉल खिलाड़ी विली डेविस का निधन। उन्हें उन्नीस सौ इक्यासी में National Football League NFL Pro Football Hall of Fame में शामिल किया गया। वह उन्नीस सौ पैंसठ में ग्रीन बे ग्रीन बे पैकर्स के इतिहास में पहले अमेरिकी अफ्रीकी अमेरिकी अफ्रीकी अमेरिकी कप्तान वो बने थे। नेक्स्ट है अपना वयोवृद्ध आदिवासी नेता और ओडिसी सरकार में मंत्री रहे सहारे ओरम का निधन। वह पहली बार उन्नीस सौ इकहत्तर में उत्कल कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में चंपुआ निर्वाचन क्षेत्र से ओडिशा विधानसभा के लिए वो चुने गए थे। नेक्स्ट है अपना ऑस्कर जीतने वाले एनिमेटर, फिल्म निर्देशक और निर्माता जिन डिच का निधन। उनकी फिल्म मुनरो ने 1960 में एनिमेटेड शॉर्ट फिल्म की श्रेणी में ऑस्कर पुरस्कार जीता था। इसके अलावा उन्होंने टॉम एंड जेरी और पापे द सेलर श्रृंखला के कुछ एपिसोड में भी उन्होंने निर्देशित किए थे। बीएमडब्ल्यू ग्रुप के अध्यक्ष और सीईओ रुद्र तेज सिंह का निधन। रुद्र तेज बीएमडब्ल्यू इंडिया के संचालन का नेतृत्व करने वाले पहले भारतीय थे। उन्होंने उन्हें 1 अगस्त 2019 को भारत में डब्ल्यू बीएमडब्ल्यू प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया था। उन्होंने मोटर उद्योग के साथ साथ गैर मोटर वाहन उद्योग में कई नेतृत्व पदों पर काम किया था। नेक्स्ट अपना फिजी के पूर्व प्रधानमंत्री लाइसेनिया करसे का निधन। उन्होंने साल 2000 से 2006 तक फिजी के छठे प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया था। इसके अलावा वे सोको सुको दुआता नी लेवनी वानुना पार्टी के संस्थापक की भी वो थे। नेक्स्ट है दोस्तों अपना जाने मानी रंगमंच निर्देशक, अभिनेता और सामाजिक कार्यकर्ता उषा गांगुली का निधन। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में निर्देशन के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया था। इसके अलावा उन्हें पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा गुड़िया घर नाटक के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के रूप में उनको चुना गया था। उन्हें 1970 और 1980 के दशक में पश्चिम बंगाल में थी, हिंदी थिएटर का जनक उनको माना जाता था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हिंदी थिएटर का जनक उषा गांगुली को माना जाता था। नेक्स्ट है ओडिशा के पूर्व राज्यसभा सदस्य बसंत दास का निधन। वह 1990 से उन्नीस सौ छियासठ तक जनता दल के उम्मीदवार के रूप में राज्यसभा के लिए वो चुने गए थे। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर ग्रीम वाटसन का निधन। वह मध्यम क्रम के बल्लेबाज और मीडियम पेसर थे। उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ से उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ से उन्नीस सौ बहत्तर तक उन्होंने ऑस्ट्रेलियाई टीम के लिए क्रिकेट खेला था। जाने माने स्पोर्ट्स फोटो जर्नलिस्ट रोनो जोय रोनी रॉय का निधन। उन्हें खेल जगत में रोनी के नाम से जाना जाता था, जो 1990 के दशक से बंगाली दैनिक आजकल से जुड़े हुए थे और उन्होंने ही पिछले साल इंग्लैंड में हुए आईसी आईसीसी विश्व कप को उन्होंने कवर किया था। तो दोस्तों एग्जाम में पूछा जा सकता है कि पिछले साल इंग्लैंड में हुए आईसीसी विश्व कप को कवर करने वाले जाने माने स्पोर्ट्स फोटो जर्नलिस्ट जिनका हाल ही में निधन हुआ है, क्या नाम है उनका? उनको रोनी रॉय रोनो जॉय रोनी रॉय का नाम है उनका, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। अनुभवी राजनीतिज्ञ एवं बिहार, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल देवानंद कोवर का निधन। वह 24 जुलाई 2009 से 8 मार्च 2013 तक वो बिहार के राज्यपाल रहे। 2013 से 2014 तक वो त्रिपुरा के राज्यपाल रहे। इसके अलावा उन्होंने 2009 से 2010 तक पश्चिम बंगाल का राज्यपाल अतिरिक्त प्रभार के रूप में भी उन्होंने कार्य किया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना प्रख्यात ओडिया नाटककार और पटकथा लेखक विजय मिश्रा का निधन। उन्होंने लगभग 60 नाटकों, 55 फिल्मों और 7 टीवी धारावाहिकों की पटकथाओं का लेखन किया था। उन्हें ओडिशा साहित्य अकादमी से सम्मानित किया जा चुका था। वह 2013 में उनकी पुस्तक बानप्रस्थ के लिए केंद्र संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। पूर्व नासा प्रमुख जेम्स एम बेग्स का निधन। वह National Aeronautics and Space Administration NASA के छठे प्रशासक थे। उन्होंने जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी से दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी तक नासा के शीर्ष पदों पर काम किया था। नासा ने बेग्स के कार्यकाल के दौरान 20 अंतरिक्ष यान मिशन, मिशन सफलतापूर्वक उन्होंने पूरे किए थे। नेक्स्ट अपना पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित मशहूर बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान का निधन। न्यूरो एंडोक्राइन कैंसर से वो ग्रसित थे। उन्होंने अपने लगभग 3 दशक से अधिक लंबे करियर में 50 से अधिक भारतीय फिल्मों और कई अंतर्राष्ट्रीय फिल्मों में उन्होंने अभिनय किया था। 2011 में पद्मश्री पुरस्कार से भी वो सम्मानित किए गए थे। ग्रैमी पुरस्कार के लिए नॉमिनेट, नॉमिनेट होने वाले सिंगर ट्रॉय स्नेड का कोरोना वायरस के कारण निधन। ट्रॉय स्नेड को यूथ फॉर क्राइस्ट के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे के, के एल्बम हायर के लिए ग्रैमी पुरस्कार से उनको नामांकित किया गया था। लिवरपूल, लिवरपूल के पूर्व स्ट्राइकर माइकल रॉबिन्सन का निधन। उन्होंने इंग्लैंड में 5 क्लबों के लिए लगभग 300 से अधिक आधिकारिक मैच खेले, जिसमें लिवरपूल भी शामिल है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना बॉलीवुड के स्टार अभिनेता ऋषि कपूर का निधन। लगभग 40 वर्षों से भी अधिक का उनका शानदार करियर रहा। उनकी, उन्हें, उनके फिल्मी करियर की शुरुआत 1970 की उनकी फिल्म मेरा नाम जोकर से एक बाल कलाकार के रूप में हुई थी, जिसके लिए उन्हें राष्ट्रीय राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी दिया गया। इसके अलावा पहली बार मुख्य अभिनेता के तौर पर उन्नीस सौ तिहत्तर की फिल्म बॉबी में नजर आए थे, जिसके लिए उन्हें फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया था। इसके बाद मैं दोस्तों जो पुस्तकें एवं लेखक है उनसे संबंधित जो भी CURRENT AFFAIRS अप्रैल महीने के अंदर था उनका अध्ययन अपन यहाँ पे करने वाले हैं। तो सबसे पहले है दोस्तों the art of her deal the untold story of Melania Trump. Washington Post के लिए पुलित्जर पुरस्कार जीतने वाले अमेरिकी रिपोर्टर मेरी जॉर्डन ने the art of her deal the untold story of Melania Trump नामक एक पुस्तक का लेखन किया है। इस पुस्तक को साइमन एंड शूटर्स द्वारा इसको प्रकाशित किया गया है। नेक्स्ट दोस्तों है अपना shooting to the top the story of PV Sindhu. काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये एग्जाम की दृष्टि से। हाल ही में खेल पत्रकार वी कृष्ण स्वामी द्वारा लिखी गई Shuttling the top the story of PV Sindhu का विमोचन किया गया। इस किताब में बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु के शुरुआती जीवन से लेकर विश्व चैंपियन बनने तक की यात्रा के बारे में बताया गया। सिंधु ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली भारत की पहली और एकमात्र महिला खिलाड़ी होने के साथ साथ फोर्ब्स की विश्व की शीर्ष 10 सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीट की सूची में भी वो शामिल एकमात्र भारतीय है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना एनबीटी और फिक्की ने कोविड के बाद के प्रकाशन परिदृश्य पर वेबिनार का आयोजन किया। राष्ट्रीय पुस्तक न्यास भारत और भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ फिक्की ने नई दिल्ली में कोविड के बाद के प्रकाशन परिदृश्य पर एक वेबिनार का आयोजन किया है। यह वेबिनार विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस के अवसर पर आयोजित किया गया था, जिसमें मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने भी इसमें हिस्सा लिया था। नेक्स्ट है दोस्तों अपना माई बुक माय फ्रेंड अभियान, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। माई बुक माय फ्रेंड अभियान केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश सिंह पोखरियाल निशंक ने माई बुक माय फ्रेंड नामक एक नया अभियान शुरू किया है। इसके बाद में दोस्तों जो अभी मैं आपको बता देता हूं कि जो अपना वीडियो चल रहा है उसके अंदर अप्रैल महीने के पूरे मंथ का करंट अफेयर अपने शामिल किया था। अलग अलग टॉपिक्स के अंदर अपने इसका अध्ययन किया, चाहे वो अंतर्राष्ट्रीय से संबंधित हो, राष्ट्रीय से संबंधित हो, चाहे किसी राज्य से संबंधित हो, चाहे वो महत्वपूर्ण दिवस हो, चाहे खेल से संबंधित हो, चाहे विज्ञान से संबंधित हो, चाहे वो रक्षा से संबंधित हो, चाहे वो किसी समझौता हो, अर्थव्यवस्था हो, बैंकिंग से संबंधित हो, कोई रैंक हो या कोई रिपोर्ट हो, पुस्तक हो, तो निधन हो किसी का, तो इस प्रकार से दोस्तों अलग अलग टॉपिक्स के अंदर अपने इसका अध्ययन किया। लास्ट में दोस्तों जो पाँच सात क्वेश्चन बच चुके हैं उनको मैं विविध टॉपिक के अंदर शामिल करता हूं। तो आइए देखते हैं दोस्तों क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों बॉब बेटन बने दुनिया के सबसे बुजुर्ग जीवित व्यक्ति। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स ने ब्रिटेन के बॉब बेटन के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति के रूप में 30 मार्च 2020 तक 112 साल एक दिन तक जीवित रहने वाले व्यक्ति का खिताब दिया है। तो दोस्तों इनकी उम्र है 112 साल एक दिन। बॉब बेटन को यह रिकॉर्ड खिताब जापान के चितेत्सु वातानाबे का 23 फरवरी 2020 को 112 साल और 355 दिन पर निधन होने के बाद दिया गया। तो दोस्तों हुआ क्या, तो जो जापान के चितेसु वातानाबे थे उनका 23 फरवरी 2020 को निधन हो गया। पहले वो दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे। इनके निधन होने के बाद दोस्तों अब सबसे बुजुर्ग व्यक्ति किस किसको चुना गया है, ब्रिटेन के वो बेटन है वो सबसे बुजुर्ग व्यक्ति है। उनकी उम्र है दोस्तों 112 साल एक दिन। नेक्स्ट है दोस्तों ट्विटर के सीईओ कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए देंगे एक बिलियन डॉलर। ट्विटर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी जैक डोर्सी ने विश्व में फैली कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए काम करने वाली संस्थाओं को एक बिलियन डॉलर, जो कि लगभग 6,500 करोड़ रुपए होते हैं, की राशि देने का ऐलान किया है। नेक्स्ट है दोस्तों टाइगर नाडिया के कोरोना पॉजिटिव। दोस्तों अमेरिका में एक ऐसा केस सामने आया आइए देखते हैं इसको क्या है। नाडिया के ब्रोंक्स चिड़ियाघर में चार वर्षीय मादा मलयान टाइगर नाडिया को कोरोना वायरस रोग कोविड नाइन्टीन टेस्ट उसका पॉजिटिव पाया गया। संक्रमण की पुष्टि अमेरिका के आयोवा में स्थित राष्ट्रीय पशु चिकित्सा सेवा प्रयोगशाला द्वारा की गई थी। पिछले महीने इस चिड़ियाघर का एक कर्मचारी कोरोना वायरस पॉजिटिव पाया गया था, जिसके बाद तीन बाघों में सूखी खांसी होने के लक्षण दिखना शुरू हो गए थे। यह पहला मौका है जब दुनिया भर में कहीं भी किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने के बाद कोई जानवर कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना डीडी रेट्रो चैनल। देश के सार्वजनिक ब्रॉडकास्ट प्रसार भारती ने डीडी रेट्रो नाम से एक नया चैनल आरंभ किया है। इस नए चैनल डीडी रेट्रो को विशेष रूप से दूरदर्शन के पुराने मशहूर टीवी प्रोग्राम के लिए इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों अपना one stop digital directory, one stop digital directory Covid F I I launch. Covid fi एक वन स्टॉप डिजिटल डायरेक्टरी है जिसमें सभी कोविड नाइन्टीन संबंधित सेवाओं और आधिकारिक स्रोतों से जारी हेल्पलाइन की जानकारी है। यह मंच भारतीय प्रबंधन संस्थान कोझिकोड के छात्र सिमरन सोनी के नेतृत्व में 16 सदस्यों की एक अंतर्राष्ट्रीय टीम द्वारा इसको बनाया गया है। इसी के साथ दोस्तों अपना ये सेशन खत्म होता है। दोस्तों ये जो सेशन था अपना, इसके अंदर पूरे अप्रैल महीने का CURRENT AFFAIRS, APRIL 2020 अप्रैल पूरे महीने का CURRENT AFFAIRS का अपन यहाँ पे अध्ययन किया था। दोस्तों इससे पहले अपन ने जो अपनी जो प्लेलिस्ट है उसमें जाइए आप, वहाँ पे जनवरी महीने के पूरे मंथ का CURRENT AFFAIRS, फरवरी महीने के पूरे मंथ का CURRENT AFFAIRS और मार्च महीने के पूरे महीने का CURRENT AFFAIRS भी वहाँ पे आपको मिलेगा। तो यदि आपने मिस किया है, नहीं देखा है और आपसे आपको दोस्तों जनवरी महीने से यदि CURRENT AFFAIRS चाहिए तो आप प्ले लिस्ट में जाकर जनवरी, फरवरी, मार्च और ये जो कुछ चल रहा है अपना अप्रैल महीने का, तो ये चारों वीडियो आप देखिए ताकि आपको इन चारों महीनों का CURRENT AFFAIRS अच्छे से आपको तैयार हो सके। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों को भी इसको अपने साथियों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि जो ये CURRENT AFFAIRS की अपनी सीरीज़ है ये सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और दोस्तों टॉप टेन CURRENT AFFAIRS की सीरीज़ अपनी चलती है जिसके अंदर डेली आपको टॉप टेन CURRENT AFFAIRS का वीडियो प्रोवाइड करवाया जाता है, उसकी PDF प्रोवाइड करवाई जाती है। उसी प्रकार दोस्तों ये जो अपनी मंथली सीरीज़ चल रही है जिसके अंदर पूरे मंथ का अपन CURRENT AFFAIRS शामिल करते हैं। दोस्तों दोस्तों ये था अपने अप्रैल महीने का CURRENT AFFAIRS जिसको पूरा यहाँ पर कवर किया गया है। दोस्तों यदि आपको PDF इसकी डाउनलोड करनी है तो PDF डाउनलोड करने के लिए आप इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इस वीडियो की PDF भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks to watching video, all the best. Please यदि अभी, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks to watching video, all the best.